बॉन इल्ड में उच्छाल से अमेरिकी बाजार गिरावट पर बंद डाउ में 231 अंकों की कमजोरी नाजडाक और सन्पी में 24-5% का दबाव गिफ्ट निफ्टी से कमजोर संकेद करीब 190 अंक गिरकर 22,000 के नीचे जापान को छोड़ सभी इशाई बाजारों में गिरावट कच्छे तेर की कीमतों में हलकी गिरावट ब्रेंट के दाम 78 डॉलर के नीचे यूएस हील्ड और डॉलर में मजबूती से सोना 1% फिसल कर 2030 डॉलर के पास अनुवान से कमजोर व्यास से आए और लिक्विजिटी कवरेज रेशियो के चलते HDFC बैंक का ADR करीब 7% तूटा नुवामा का रेटिंग डाउन ग्रेड 22 से रेटिंग घटा कर गोल्ड की दी लक्षय में भी कटा दी दिसम्बर तिमाही में L&T Tech का मुनाफ़ा 6% बढ़ा लेकिं मार्जिन सपार्ट वहीं ICICI Lombard की प्रीमियम से आए सारे 13% बढ़ी ICICI Securities के रहे अच्छे नतीजें दिसम्बर तिमाही में आए 50% बढ़ी वहीं लिस्टिंग के बाद प्रेडो ब्रांड मार्केटिंग ने पहली बार जादी किये नतीजें मुनाफ़े में 7% की बढ़त LTI Mind Tree Auration Paints के नतीजें आएंगे आज Happiest Mind, ICICI Prudential और Oracle Software के नतीजें पर भी रहेगी नज़र बजाज Finance पर UBS का रेटिंग डाउंग्रेड विखवाली की राय के साथ 6,800 रुपए का दिया लक्ष जियो फिनांशल्स की Consumer Loan में विस्तार से बजाज Finance को लुगसान की आशंका Medi Assist Healthcare के IPO में पैसा रगाने का आज आखरी मौका दूसरे दिन करीब डेड़ गुना भरा 1171 करोड रुपए जुटानी की उजना और देश में बिजली की कमी नहीं उर्जा मंतरी आरके सिंग ने खास बाचीत में कहा पावर एक्स्चेंजों की कपलिंग के प्रावधानों पर विचार जारी नमस्कार स्वागत है आपका एटी नाउ स्वदेश पर मैं हूँ आपके साथ पूजात्र पाथी और आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग स्वदेश और इस दिश्यों में आगे हम आपको बताएंगे आप सुबह सुबह संकेत कैसे मिल रहे हैं ग्लोबल बाजारों से साथ ही खबरों वाले शेर्स और कमोडिटी मार्केट का पूरा एक्शन भी करके आपके सामने रखेंगे और इसके साथी साथ ब्रोक्रेज हाउस के रिपोर्ट पर भी एक बार नज़र डालेंगे तो अगले आदे घंटे आप बने रहे हैं हमारे साथ क्योंगी काफी सारी खबर नतीजे हैं जिस पर की फोकस आज रहेगा लेकिन सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं एशियन मार्केट से और जो शुरुआती संकेत हैं वो कमजोरी महाँ पर देखने को मिल रही है हमने देखा है था कि निकई के बाजार जो जापान के बाजार है वहाँ पर अच् गिफ्ट निफ्टी दिखा रहा है चीन के बाजार भी नीचे हैं करीब 1,5% से ज़्यादा खोल्या के बाजार में करीब 2% की गिरावट इस परक्त है और होंग कोंग के बाजारों में भी 2% की कमजोरी देखने को मिल रही है तो निकई को छोड़ दे तो बाकी सभी इंडा गुर्माणी पूजा आज संकेत तो बहुत अच्छे नहीं है गिफ्ट निप्टी भी आप जासा कह वी रही थी कापी तेज गिरावट दिख रही है यह श्याई की बाजारों में सिर्फ निक्के को चोड़ दे तो ज्यादा तर बाजार कमजोरी है अमेरिकी बाजारों की चा कहा बाजार जो अनुमान लगा कर चल रहा है दरों में कटोती को लेकर उतनी तेज़ी से दरे नहीं घटेंगी यह बाजार को सतरक रहने की जरूर था उसी बयान के बाज से दबाब बना डॉलर इंडेक्स में कल एक परसंट की तेज़ी दिखी एक सो तीन के ऊपर चला गय इसके अलाबा अगर बोईंग के डाउंग्रेट के बाद होँआ पर काफी गिराबर देखी थी आज होँआ पर रिटेल सेल्स के नंबर आने वाले हैं दिसंबर के महीने में जहां पर 0.2 परसंट बढ़ोतरी का अनुमान है दिसंबर में 0.3 परसंट भी बढ़ोतरी हुई और करेंट इस सिती क्या है एकॉनमी की उससे इस बुक के जरिये पता चलता है तो ये भी काफी आहम है और साथे कुछ कंपनियों के नतीजे भी आएंगे उस पर भी बाजार की नजर रहेगी आने संक्यतों की बात करें तो कच्छा तेल क्योंकि डॉलर बढ़ गए थे तो तो कच्छे तेल पर दबाब बना था तो इसलिए जो चिंता थी रेड सी से सप्लाई को लेकर वो चिंता पीछे चूट गई और दबाब बना 78 के नीचे ब्रेंट क्रूट का भाव है लेकिन डॉलर और बॉंड इल में तेजी से सोने पर कल काफी गिराबर दिखी कल एक पर रहे हैं ग्लोबल मार्केट से बहुत बहुत अशुक्रिया विश्मोनाब का ये पूरा अपडेट देने के लिए तो हम देख रहे हैं कि एशाई बाजार भी कमजोर हैं और दुनिया भर के बाजारों में भी कमजोरी देखने को मिली वाजा थी कि कल फेड ओफिशिल्स क्र रहयान आ है और उनका कहना है ऑफ ही जल्द ही ब्यास दरों में कट ओती की संभावना बहुत कम नजर आ यह मार्च में काफी लोग हुम्मीद कर रहे थे लेकिन करीब करीश पैसेट परसेंट चापार्यंट कार ये मान के चल रहे हैं कि ब्यासदरों में मार्च में कटोटी देखने को मिल सकती है, संभावना बहुत ही कम अब दिख रही है, इसका असर हमने बॉर्ण यूर्ज में देखा, डॉलर में देखा, और उसकी वज़े से कल अमेरिकी बाजारों में भी कमजोरी देखने को मिली है, आगे हाला कि बहुत सारी इवेंट्स है जिस पर की नज़र रहे गया, फेड ओफिशल्स के कुछ बयान भी आने वाले हैं, जिस पर की फोकस रहेगा और अर्निंग का इंपैक्ट हम देखेंगे की मार्केट में, तो फिलहां संकीत कमजोर ग्लोबल मार्केट से, एक बार F.I.S. और D.I.S. के आंक्टे भी देख ल की बिक्वाली की है, इंडेक्स फ्यूचर में 134 करोड की बिक्वाली का आंक्टा है, और इंडेक्स ऑप्शन में 2461 करोड की बिक्वाली का आंक्टा नज़र आ रहा है, आंक्रे छोटे हैं, कल US मार्केट में भी हमने देखा था, वो बन थे, इस बज़े से भी जादा यह कुछ आंक्रे इस वक्त, FI.D.I.S की तरफ से देखने को मिल रहे हैं, लेकिन आज के लिए भारती बाजारों में कौन से लेवल्स इंपोर्टन होंगे, आज बैंक निफ्टी की भी एक्सपाइरी है, और कल निफ्टी की एकसपाइरी होगी, उसके पहले मार्केट में क क्या करें, कौन से लेवल्स इंपोर्टन होंगे आज? इंपोर्टन लेवल्स बाजार में, निफ्टी और बैंक निफ्टी में, यह मने आपको बता है, लेकिन दिवांग, अगर स्टॉक स्पेसिफिक रहना हो, तो कौन से शेर में ट्रेड करने की सला देंगे? अगर स्टॉक्ट तो यह हैं कुछ ट्रेडिंग आइडियास दिवां के तरफ से आगे कुछ और भी ट्रेडिंग आइडियास आप से डिसकस करेंगे? लेकिन आइटीसी में आप खैदारी करेके चल सकते हैं, यह है दिवांग की सला 487 के, टारगेट के लिए स्टॉप लॉस होगा 464 का, और पेट्रोनेट LNG में भी तेजी करने की सला 245 के, लक्षे के लिए स्टॉप लॉस हुझा रहे हैं 230 का, इस बीच आपके स्क्रीन पर देखिए चाइना के तरफ से जो डेटा आ रहे हैं, उसमें दिसेंबर में रीटेल बिक्री 7.4% पर 8% का अनुमान था, थोड़े कमजोर नंबर यहां पर देखने को मिल रहे हैं, अनुमान से, और एशाई बाजार में भी उसका रियाक्शन देखने को मिल सकता है, इस वज खबरों वाले शेर्स जानने का हमारे साथ शर्द जुड़ चुके हैं, शर्द काफी सारे नतीजे आये, कल बाजार बंद होने के बाद और खबरे भी काफी सारे थी, तो सबसे पहले तो नतीजों से शुरूबात कीजिए, कल मार्केट बंद होने के बाद कौन कौन से सब्सक्राइब करने वाला है, लाजली वीक सेट अफ नंबर से देखने मिले, जो डॉलर रेविनी ग्रोथ है, वो सिर्फ एक परसंट सिक्वेंचली बढ़ा है, लेकिन याद रखे जो गाइडेंस दिया गया है, उन्होंने रियाफर्म कर दिया, यह जो कॉंस्ट करेंची ग्रोथ रखा है, वो लगबग 17.5 तो 18.5 परसंट येरोनियो बेसिस पे रखा है, अब बात करते हैं, गोवा कार्बन की तो लाजली अबाव एस्टिमेट्स नंबर्स देखने मिले हैं, और यहाँ पर ओवरॉल मार्जिंस में भी जो है, थोड़ी सी गिरावट ज़रूर आई है, लेकिन अनुमान से जो है बहतर नतीजे देखने मिले हैं, टॉप लाइन में लगबग, आप कह सकते हैं, सिक्वेंशली 20% से ज़्यादा की ग्रोथ देखने मिली है, गोवा कार्बन के बाद जो है, ऐसे से सिक्यरिटीज के लाजली इन लाइन सेट अफ नंबर्स पचास परसंट यरो नियो बेसिस पे ग्रोथ आया और अपकॉर जो ब्रोकिंग सेग्मेंट है, वहाँ पर आउट परफॉर्मेंस किया और यह लाजली नोन था, तो लाजली इन लाइन सेट अफ नंबर्स देखते मिले हैं, आईसे चे लंबार जेनरल इंशुरंस की आकड नंबर्स देखने मिले है, टॉप लाइन 16 परसंट ग्रोथ के है, और पैट में सिफ 7 परसंट का ग्रोथ आया है, तो थोड़े मिले जुले से ले के इन लाइन सेट अप नंबर्स आपको देखने मिले हैं, तो यह तो आपके ओवराल Q3 नंबर्स हुए है, तो इस पी जो है तर हम नतीजे देख रहे हैं कि अनुमा के मुताबिक से थोड़े कम जो सेट अफ नंबर्स देखने को मिले है, इस जैसी बैंक के नतीजों पर भ्याज निजर रहेगी, लेकिन इसके अलावा शरत यह भी बताईए, आज खबरोवाले शेर्स कौन कौन से हैं, जी बिलकुल पूजा अगर खबरोवाले शेर्स पर फोकस करें तो यहां पर अबकॉस देखेंगे कि DCV बैंक जो है फोकस में रहने वाला है, यहां पर RBI की अप्रूवल आ गई है, जहां पर प्रवीन अचुतन को MDCO जो है अपॉइंट किया जाएगा, इंडिको पेंट्स में मौगन स् स्टेक की अकॉजिशन की है, वही PNC Infra और GR Infra यह दोनों कंपनी को जो है बड़े ओडर मिले है, PR Infra को हैं प्रोजेक्ट मिला है, 1100 क्रोड के ऊपर का ओडर है, वही GR Infra को भी 1000 क्रोड के ऊपर NHI से ओडर देखने मिला, और हमने यह पिक अप किया रोड इंफ्रा स्टॉक में जो है, orders की जो trend है, अभी फिर वापस से pick-up की है, सांधार टेक को बड़ी important patent मिली है, smart lock, knob के लिए, अब यह जो है, of course, two wheelers के लिए रहने वाला है, तो एक patent win भी जो हता है, significant होता है, company के और company में जो है, अच्छी तेजी भी देखने मिली है, GMR airports की जो बात करें December के आक में जो हम दोग expect कर सकते हैं, और वो announcement आ गई है, और तो GMR airports भी आपके radar में होनी चाहिए, ठीक है, तो यह कुछ खबरे हैं, और infra stocks आज भी focus में रहेगा, उसमें PNC Infra में आज भी एक खबर आई है, order मिलने की, तो यह stock पर आप नज़र रखे, और तमाम stocks जहांपर की खब लेने का, लेकिन आप बने दिया मारे साब, ब्रेक के बाद बात करेंगे commodity markets और brokerage reports के radar पर कौन-कौन से stocks हैं, इस पर भी आगे चर्चा करेंगे आप आदमी के हितों का खयाल, पेरिश में अमरित कान, बजट से economy को तेज रफ्तार, विकास की guarantee अपकी बाद प्रतार, प्रतार, बजट से economy के खया है, के रफ्तार, प्रतार इस पर भी आड़िकास की guarantee presented by federal bank your perfect banking partner in association झाल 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 में झाल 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 FI 25 में अगर यह absent है तो stock underperform कर सकता है overall LTTS पर Morgan Stanley की तरफ से underweight की राया आ रही है आखिर में हम focus करेंगे cement sector पर Morgan Stanley का कहना है कि India की cement industry एक multi-year demand cycle में है capacity addition काफी मस्पूत है मगर utilization levels भी high रह सकते है overall उनकी तरफ से ultra tech, डाल्मिया भारत, ग्रासिम पर overweight की राया रही है तो इसी के चलते cement sector पर भी हमारी नज़र रहेगी alright हमारे साथ पार्थे भी जोड़ चुके हैं बातशीत करने के लिए पार्थे एक बड़ी interesting ख़बर है in fact दो back-to-back ख़बर DCB में आई है पहली बात तो रेक्टर साब जितना लंबा चार्ट ला सकते हैं DCB में इनके जो प्रमोटर है आगा खान ट्रस्ट उन्हों ने अभी प्रमोटर स्टेक बढ़ाने की बात किये RBI से और वो इसमें participate करना चाहते हैं और कल एक ख़बर यह आई है कि यहां पर new MD प्रमोटर स्टेक बढ़ाना चाहता है आप कैसे अनलाइज कर रहे हैं आपको इसमें वैल्यू दिखती है काफी undervalued private sector banking stock रहा है और काफी time से इसमें हमेशा बज रहता है कि एक अच्छी turnaround story होगी और जिस तरह कि इसकी book है in terms of loan book I think NIMS तो अच्छे रहते हैं लेकिन कभी-कभी जिस तरह से NPS बढ़ते हैं और credit cost रिक्तम से elevated हो जाती है तो हमेशा market पर चिंता रहती है कि यह bank को कही ना कहीं फंडिंग की जरुवत रहेगी पर जो TER ratio है वो इतना ज्यादा नहीं है तो उस लिहां से I think यह जो दो आता है जो transformation nature होता है तो काफी बड़ा turnaround possible है case in point being हमें यादेगा कि South Indian bank 6-8 रुपे का stop बन गया था bank एक loss post पर रहा था quarter on quarter और उसके बाद नए management ने काफी turnaround की operations को काफी loans के write-off किया capital raise किया और उसके बाद I think अच्छा streamlined business model बनाया है तो उसलिए अगर DCB में अगर ऐसी को strategy दोराते है तो मुझे लगता है कि value definitely create हो सकते है क्योंकि under one price to book multiple पे जो आज के तारीक में rare है in terms of private sector banking लेकिन it's better to wait and watch let's hear the new management के उनकी क्या strategy रहते है क्या turnaround plan रहते है उसके बाद I think नहीं call लेसे ओके ओल राइए ठीक है तो यह तो बात हुई DCB bank पर लेकिन आप ऑटो सेक्टर को भी डिसकस करते हैं वहाँ पर इंफाइक आइशर मोटर पर कल एक डाउंग्रेड था आज CLSA का भी डाउंग्रेड है और इंफाइक बजाज ऑटो पर भी डाउंग्रेड है उन्होंने सेल किया है फ्रम अंडर परफॉर्म टागट प्राइस को भी कट किया लेकिन अगर दे सेम ताम हीरो मोटर कॉप को आउट परफॉर्म करने की रायती है एक बार पार्थिप से समय लेते हैं ओटो सेक्टर में इन सबी स्टॉक्स में अच्छी चाल आ भी चुकी है अब यहा उनके पीर्स के साथ कंपएर करें और में आइशर को भी प्या नहीं नहीं करता क्योंकि हएर और मीथ्प को थेमार्केट कोमेशर रहती है उनका जो छो फटोल है नौत अब बजाज और TBS Motors ने काफी अच्छे फोरे किये, उनके मार्जिन्स काफी इंप्रूव हुए, Hero Motor Cop में ऐसा कोई शांदार बाइक नहीं आया है, जहां पे प्रीमेवाइजेशन की स्टोडी बन पाए, तो यह थोड़ा मार्केट को फियर है, लेकिन I think valuations are definitely getting caught up, और आगे जाते हैं रूरल में जो green shoots दिख रहे हैं, उसलिया से I think Hero Motor Cop पे थोड़ा police stance है, लेकिन overall यह sector पर मुझे लग रहा है कि अभी जिस तरह की recent rally आई है, I think it is price to perfection, it is better to wait out and see कैसे volumes के नंबर आते हैं month और month, और बात में इसकी चाल पकड़ सथी. ठीक है, बिल्कुर price to perfection आप इस space को कह रहे हैं, और इसी month Hero का एक launch भी है, इस ख़बर पर stock actually react कर भी चुका है, तो इस space पर थोड़ा watch रहने की सला रहेगी. लेकिन दूसरे कुछ stocks बात करते हैं, एक पर paint stocks में Indigo paints को discuss करते हैं, कलिन फाकेशन paints में भी move थी, लेकिन Indigo paints में जो यहां खबर है, वो यह हैं कि यहां पर बड़े funds की buying देखने को मिली है. Morgan Stal ने, युशा Singapore उन्होंने लगबग पौने 3 लाग share खरीदे हैं, और क्या stock आज react कर सकता है, कल आदा पसंट ही सर्फ वीग था, लेकिन Indigo paints movement में तो है संतोश, आप एक बार इसका chart check करके बताएंगे, क्या further आज follow buying आ सकती है? Yes, Priyanka, यह listing के बाद काफी underperformer रहा stock, लेकिन आप bottoming out process से यह हम clear दी दिख रहा है, कि stock में risk reward काफी favorable है, यहांपन मुझे लगता है, यह चौदा सो बीस, चौदा सो चाली से कच, चौदा सो के आसपास का जो area बहुत अच्छा base बन चुका, इस टोप चलने के लिए तयार है, इमिजेटली थोड़ा से resistance जरूर रहेगा, 16-16-15 के बीच में, लेकिन जैसे 16-15 cost करता है stock में, बड़ी तेजी देखने को मिल सकती है, तो आज market sentiments खराब है, उसके बावज़द भी stock में शायद मुझा थोड़ा बहुत बाउंस बेक देखने को मिल सकता है, इसको इस ट्रेडिंग perspective से ना ले, फ़ड़ा से जो aggressive investor से थोड़ा risk ले सकते हैं, तो positional perspective से stock में करिदारी कर सकते हैं, stock में जैसे 1600 का लेवल निकलेगा, बड़ी तेजी बन सकती है. ठीक है, इस पीचे एक ब्रोकिंग कंपनी है, ICSA Securities, उसके भी numbers आए और numbers काफी अच्छे बताया जा रहे हैं, एक पर ज़रा Sony से चेक करवा लेते हैं, Sony ज़रा ICSA Securities चेक करना, कल की closing अच्छी है, back-to-back number भी अच्छी आए है, आज कैसे चलेगा ये? यहां पर अगर हम देखेंगे कि कल की closing पर एक अच्छा support उसने लिया है, around 760, आज की दे में भी काफ़ important रहेगा, अगर 760 का support आज hold करता है, तो यहां से around 800 to 810 के range में भी एक बार टेस्ट कर सकता है, तो थोड़ा सा अगर आपको gap down के through, अगर थोड़ा सा dip मिलता है towards 775, 770 के range में, तो भाँपे आप accumulate कर सकते हैं, एक छोटा stop loss place कीज़े around 760, और बहां से अगर bounce करता है, तो जो towards 800 to 810 पे जा सकता है, जहां पर आप profit बोड़ कर सकता हैं, ठीक है, एक share और है, जो पता करना है मेरे को संतोस्तर से, संतोस्तर एक पर ज़रा आप यह share, गेल ज़रा यह चेक करेंगे, शयाद कल भी आपने इसी share के बारे में जिकर किया था, हमने भी एक बार पहले आपको बताया हुआ है गेल के बारे में कि बहुत बहुत बहतरी शेयर है एक सो सत्रावत हम नहीं आपको नोटिस करुआया था आज एक सो सठ सठ का बंद है इस पे ने यूबियस की रिपोर्ट आई है वो गहाएए एक सो नभे तक जाएगा सर जिनके पास पड़ा हुआ है या जिनको लेना है वो क्या एक सो नभे के टारगेट लगा की ले भी सकते हैं नहां थोड़ा लेट तो नहीं हो गए है नहीं आजे जी स्टॉक का चार्ट स्ट्रॉक्चर बहुत अच्छा है और मौने अभी सोनी का भी ये कॉल था आज का और चार्ट से कर हम देखे तो इसने अभी बहुत इच्छे स्ट्रॉंग काफी ज्यादा संभावना है कि स्टॉक में आपको 200 रुपे के उपर के लेवल भी देखने को बेल सकते हैं जिसके पासर इसको बने रहना चाहिए स्टॉक में अभी भी काफी अपसाइड बची हुई है स्टॉप लॉस भी आपके लिए वेल डिफाइंड है आराउं 155 का उपर में आपके लिए 200 रुपे तक की जगे खुली हुई है पार्थेव मैं आपसे दो स्टॉक्स डिसकस करना चाहूँगा एक फेडरिल बैंक क्योंकि लास्ट आरा ट्रेड में इस स्टॉक के अंदर रिजल्ट के जस्ट बाट दबाव आतावा नजर आया लेकिन स्टॉक नीचे से थोड़ा सा रिबाउंड करके बंद हुआ और उस पर्टिक्लर क्वाटर है इसके अंदर जो दबाव है वो वन उफ है एक पर्टिक्लर क्लाइंट इनका बड़ा दिक्कत में आया है जिसके से एसिट क्वालिटी में टेंप्रेरी इशु दिख रहा है उनको यह यकीन है कि आगे आने वाले क्वाटर में इशु रिवाइब ह के लिए यह आप अवाइट करेंगे मुझे लग रहा है वैलिएशन के लिए से बहुत ही ज्यादा कमफर्ट है नो डाउट इंग डिस्पाइट यह कॉर्ट में मैनेजमेंट में बताया कि वन आफ एक अकॉंट का इशु है जिसके बज़े से एंपिल्स हाई है लेकिन यह हमने देखा है कि federal bank में एक quarter reasonably अच्छा आता है जहां पर credit cost improve होता है और all of a sudden subsequent quarter में कोई ना कोई issue आता है तो यह चीज़ I think market को हमेशा खटकती है that is the key reason कि despite the fact कि काफी private sector banks में जिस तरह की एक रिडिटिंग होई है federal bank kind of language ना है लेकिन मुझे लग रहा है कि यहां पर जिससरा के companies की assets से आगे जाते जिससरा से pan out होगी और management की pedigree है काफी digitalization पे भी focus किया है successful उनका जो IPO भी हुआ था फेट फिना का I think that also goes to show कि management के पास शर्मता है कि value unlocking भी कर सकते है मुझे लगता है कि 1.2 के forward price to book multiple पर यह बैंक अभिलेबल है geographical presence काफी अच्छी है इसा नहीं बोल सकते कि इस सिर्फ एक regional centric bank है तो मुझे लगता है कि long term investors आने में ने 2-3 quarter के लिए पी I think federal bank positional bet लिए सकते पूजिशनल bet आप यहां से लिजे फेडरल बैंक में valuation comfort बन रहा है सुमित मुल्चंदानी cement stocks में हमने काफी अच्छी तेजी देखी उसके बाद हो sideways जाके correct हो गए लेकिए रेटर साहब आप ACC को लेकिए एक मेने तीन मेने का चार्ट दिखाईए ACC का इस बार जो है Morgan Stanley ने आके ACC के target 2400 रुपे के ऊपर कर दी है एक मेने में यह करीब करीब 2400 गया था वहांसे घटा है 100 रुपे इस भाव पर आप लेंगे लेकिए अगर चार्ट structure की बात की जाए तो मुझे यहां पर थोड़ इसी weakness देख रही है stock ने अपना एक target जो levels 2400 वहां से एक pullback दिया है 100 रुपे अब downside चल रहा है लेकिन चार्ट structure अगर आप lower time frame पे देखेंगे तो inverted cup and handle का breakdown आ रहा है तो levels जो कलका है वो बहुत important है अगर यह कलका breakdown हो रहा है तो फिर मुझे लग रहा है कि यहां पे तीन से 5% का downside और आ सकता है till the levels of 2150 तो यहां पे एक trailing stop loss के साथ बने रहे हैं अगर किसी के पार long position है के ठीक है बढ़ते हैं आगे पार्तिफ सोंवार को जब जियो फिनेंचल के नंबर जाय था उसके बाद जो important concludes से उसमें दो तीन बाते बहुत important थी क्योंकि supply chain financing को वो launch करने वाले हैं debit card का soft lawn start किया बजाज finance के लिए पहले जब जियो फिनेंचल की announcement हुई थी तब यह बात किया थी कि उसके लिए दबाब हो सकता है लेकिन अब नंबर यह presentation में और ब्रोकिंग हाउस भी बात कर रहे हैं कि कई नकई जियो फिनेंचल के expansion से बजाज फिनेंच पर प्रेशर आ सकता है UBS ने भी downgrade किया और in fact target price घटाया 6800 करती है हला कि यह rational भी हैं कि 10,000 भी target है और दूसरी broking firms का आप किस side of the view पे है देखें बजाज फिनेंच और जियो फिनेंच का case is very much similar to that of Grasim for in the paint industry और Asian paints आज के तारीफ में बजाज फिनेंच hands-down market leader है डीसेंट इन्होंने 10,000 करोड के उपर के funds भी जुटा है to ensure के उनका जो market share है growth momentum है बरकरार है जीओ फिनाइस नोडाउट आगे जाता है एक disruptive competitor है लेकिन यह रातो रात कुछ नहीं होने वाला है because very frankly speaking यह एक business model है जो उनको long term के लिया से बोलोग evolve कर रहे and it will take minimum 3-5 years for a significant presence, significant presence बाने कि अगर बजाद finance की book अगर 3.5 लाग करोड की है तो जीओ फिनाइस की book एक लाग करोड पहुंचने के लिए मुझे लग रहा है कि आने वाले तीन साल easy नहीं लग सकते है तो तब तक हम जानते है कि बजाद finance भी उसकी book at least 25% के एक अगर से ग्रोग करेंगे because उनके disbursement strong है, उनके underwriting strong है तो मुझे लग रहा है कि यह दोनों company के लिए काफी ज्यादा business लेगा अपने country के लिए because we are heading towards a 5 trillion dollar plus economy तो credit तो star nation ही तो उसलिया से consumer finance में, merchant finance में Jio का business model है काफी unique हो सकता है तो दोनों के लिए I think जगा है मुझे लगता है कि बजाद finance भी valuations थोड़े price to perfection है last जो update आया था उनके काफी positively surprise किया था in terms of his numbers लेकिन यहां पे कोई भी correction आता है कि तुन of 5 to 10% हमें लग रहे है कि बजाद finance भी long term के लिए असे investors के portfolio में रहना चाहिए बजाद finance एक बैतरीन stock fundamentally और portfolio में रहना चाहिए competition intensity बढ़ती है तो उसे किस view में street देखता है आज इस report पर किस तरह से reaction होता है उसे देखना होगा क्योंकि थोड़ा कल pressure में था बजाद finance अला कि ज्यादा बड़ा नहीं लेकिन आप देखे तो बजाद finance पर सो better move कर रहा था लेकिन कल थोड़ा सा banks, finance सारी थोड़े week हो रहे थे देखना होगा कि आज इस report का कोई impact पढ़ता है stock pay नहीं लेकिन जहां numbers अच्छे हैं एक बड़ सोनी से वो समझ लेते हैं सोनी इंफाक्ट पेंसी इंफ्रा को एक बड़ डिसकस करते हैं बड़ा order जो मिला था एंपी से भी एक और बड़े order road project के लिए ने एक order मिला दो-तिन दिन से लगातार यह खबरों में है PNC Infra चल भी रहा है क्या follow up buying अब भी देखने को मिल सकती है चार्ट पे कितनी strength दिख रही है जी प्रियांका जी यहाँ पे हम देखेंगे तो जो PNC Infra के चार्ट पे दिख रहा है जो हाँ पे एक breakout आया था वो है around 390 जब तक 390, 385 भी एक band को काफी अच्छे से सपोर्ट कर रहा है on closing basis वहां से bounce back करने के chances काफी हाई है so closing basis पे आप 385 का एक stop loss place कर सकते हैं अगर वहां से bounce करते हैं तो दुबारा under towards 424, 30 के range में भी bounce कर सकता है so अच्छा है चार्ट buy on dips की सला है last 4-5 days से बहुत strong volume action इसमें को देखने को मिल रहा है plus जहां पे breakout है था वहां भी volumes काफी हाई है so एक overall जरिया जो इसमें बन रहा है वो buy on dips का बन रहा है strategy मेरे दो दशक से ज़्यादा नुबफ से समझेए और जानिये इस budget की हर बात प्तिनाव स्वदेश पर बेखे बजट दोजार क्योबीस विकास की क्यारी presented by federal bank your perfect banking partner India is becoming a hot spot for a lot of businesses and now as we say make in India or be it a G20 summit we are getting more and more more investments and I think we are shining bright there should be more and more work regarding the cleanliness more parks because now we are all health conscious only government cannot change or bring the because if you want to bring a change be the change the way stock market has boomed real estate has come up and other sectors are also going to see the brighter days everybody is taking you don't have to have cash you can pay by other means few sectors have really improved it's a promising government transport development is happening in our country for example metro we are very sure that development work will continue and grow in many folds from here now everything is done in our country आज जो सुमित पुलिचंदानी ने आपको दो शेर बता है, एक था है PDS, दूसरा है BSC, इनी से ज़रा दो कैश के स्टॉक्स में आपता करता हूँ, जहापर टिपिकली ब्रेक आउट जैसा कुछ बन रहा है, पहला शेर है स्मार्ट लिंक, एक बार शेर को दिखा सकते हैं, क करीब चार लाक शेरों का, क्या ये शेर और चलेगा? ठीक है, एक शेर में को आपसे और पता करना है, वह है Clean Science के नाम से एक शेर है, Clean Science, एक बड़ा वापिस लेके आईए, कुछ दिन पहले कोई मेमान भी हमारे शेर के बारे में जिक्र कर रहे थे, Clean Science, इबास उमिच जिसको भी जड़ा चेक करके बताईए, मैं थोड़ा लेके होल्ड भी करूंगा पोजिशन इसको? पर्मा एक सो पैतालिस का भाव आ गया है, पिशली बार पार्थे जब थे तो एक सो बीस के आसपस था, 138 पे बंदुआ कल, मैंना अभी हिट किया है एक सो पैतालिस का हाई एक दो दिन में, 138 पे आपको कैसा दिखता है ये पार्थे वाभी खबर याए कि युएस में जि पिशली बार के रिजल्ट थीक था? कॉर्टर वन में हमने कंप्री को एक काईड आफ लॉस पोस्ट करते हुए देखा था, उसके बाद कॉर्टर टू वास अ टॉर्टर चाहां पे काफी ट्रैक्शन मिला, राइट्स इस्यू से उन्होंने एक अजार करोड से डेट कम किया है, और जिस तरह के नए प्रोड़क लॉस आफ़ी ट्रैक्शन मिलें और उसकी ऑ्डर की पाइट्वेन भी काफी स्ट्रॉंग है, तो वह बिजनस से भी मानेजमेंट इस एक्स्पेक्टिंग बूर्ट नंबर्स, और जो बिजनस से वहां पे भी आइधिंग डीसन ग्रोथ है, वहां पे भी नए रेलिटिवी चीप है उसके पीर्स के, तो यहां पे भी हम लॉंग जाने की सला दे सेंगे, यह तो गया पिरामल फार्मा के उपर वीक, इन फैक्ट कल ना SBI की उपर भी एक डाउंग्रेड आया था, लास्ट सिटी ने सिर्फ उस पर अपना फेड पे नहीं, मैंट SBI को भी डाउंग्रेड किया है, राइट आहेड और रिजल्ट डाउंग्रेड किया है, मुझा हिरानीगी हो रही है, हाला कि संतोष छेसो साट पे चला भी हुआ है, शायद इसले भी थोड़ा पुल बैक का केस बनता है, इन फैक्ट एक महीने का चार्ट लेकिया है, तो टॉप से थोड़ा सा सरक के नीचे आया है, आप शॉट करेंगे क्या, SBI को इससे में अगर बजार रीक होता है, या आप रहा देखेंगे लेने की नीचे में, संतोष? बने में अतिजों के बाद आएगी, पट फिर में टेकनेकल के वैससे पर वेसे प्रवेसिशन के कंपर्ट के वैससे पर बृलिश यू की रखना चाहंगा, जिस दिन ये 660 का लेवल निखालेगा, बढ़ रहरे तेजी है, और इस साल मुझे लगता है, मेरा मेरा जो इस साल संदोश भी बता रहे हैं इस साल की मूफ रहनी कैसे चाहिए यह यह बात तो है काफी उम्मीदे मंधी हुए लोगों को एक सेक्षिन मार्किट का यह मानता है कि इनके एनाइम्स प्रेशर में सकते हैं इसलिए यह वन सब्सक्राइब कॉनसें कॉल अभी नहीं बना है तो लेक के पड़ोस ही कंपनी है पारते हुए एक CNC कंस्ट्रक्शन यह जोती CNC करके कंपनी कल लिस्ट हुई आपके पड़ोस की है राजखोट की कंपनी है आपने नजर डाली है कैस पर वह यह सब्सक्राइब जी चांस भी मिला था प्लांट विजिट का और प्रमटर को मिलने का उसको second tier या third tier गिना जाता था लेकिन उनका विजन यही था कि उनका जो manufacturing है in terms of the CNC machines उसको tier 1 करते प्लस उनकी जो foreign acquisition वाली कंपनी वहां से भी काफी technology transfers मिले है और product approvals काफी strong है so whether we talk of EMS segment, whether we talk of electronic manufacturing segment, mobile manufacturing, automotive segment, बहाँ पे order books काफी तगड़ी है और it is not only in the entry level CNC machines जो volume sales होता है और margins कम होता है लेकिन जो high end जो है 15 करोड या 20 करोड के CNC machines है वहां पे उनकी order book काफी strong है concern यह है कि after the listing almost 30% stock rally किया है 10,000 करोड का market cap बन चुका है तो आने में दो साल के जो forward projected numbers है वो अल्री यहां पे मुझे pencil in लग रहे तो we will take interest only in this stock if there is some Hindi correction लेकिन यहां पर I think that position बना आप valuation के लिए से फोर डिफिकर जग रहे है और राइट जूती CNC कल की listing को और कल क्या दमदार listing हाला कि थोड़ी से average थी लेकिन उसके बाद अच्छी follow buying 30% उपर बढ़के बंद हुआ paper stocks में JK paper को एक बार discuss कर लेता है क्योंकि वहां अच्छे volumes भी कल दिखे दो दिन पहले शरत भी हमें खबर हरम हमारे खास segment में बताके गए थे कि paper prices across board units कंपनिया बढ़ा सकती है और यह second successive price hike होगा और JK paper में कल अच्छे volumes भी थे क्या कोई और paper counter भी रडार पर आ रहा है संतोष या फिर इनी को जिन्होंने नीचे level से लिया हुआ अभी hold करके चले momentum sustain करेगा यह सारे paper stock का चार्ट structure कापी अच्छा हो सकता market की weakness की विच्छे थोड़ा बद pressure आए क्योंकि जैंपर की बार करें तो बहुत अच्छा breakout आया है अलाकि यह जो एरिया है चार्सो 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 पीस का वहां पर तो अच्छा ब्रेकाउट के पर बहुत अच्छे सस्टेंड कर रहा है यह candidate जो शायद यहां से और अच्छी तेजी दिखा सकता है तो अगर वेस्ट कोस पेपर में आप अपिले सासु रुपे का पोजिशनल बेसिस पे स्टॉप लोस रहेगा उपर का जो टागेट बन रहा है साड़े आठ सु रुपे का बन रहा है हमारे market panelists को आप लेके आईए एक बहुती interesting चीज हमारे producer साब में शेयर किये तो मैं इसको दिखाना चाहूंगा संतोष सुनी सुमित पार्थिव आपको याद हुआ कि अभी हाली में जो हाई लगाए जो न्यू हाई लगाए वहां से थोड़ा सा बाजार सरका है तो व्यू यह आरा बाजार के एक section मानता है कि कंकं में राम बाजार ने भी किया प्रणाम यह coincidence पार्थिव आपको कैसा दिखाई दे रहा है और इसी रहा में लोग यह भी बोल रहे हैं कि 2024 का मतलब है कि 2024 हजार का निफ्टी होएगा इस साल सी दिस इस आप एंटास्टिक कोइंजिदेंस और क्या जाधा एक्सपेक कर सकते हैं सेंटिमेंटल मुमेंट है यह पूरा माथ हमारे लिए इतना फैंटास्टिक शांदा टेंपल का इन्नागरेशन है एक वीडियो सर्फेस हो रहे थी कि कैसे L&T और Tata प्रोजेक्स ने यह पूरा प्रोजेक्स फ्रॉम ग्राउंड अप इस्टाबिश किया है इन रेकॉर्ड टाइम इस फैंटास्टिक सी बजार हम जानते है कि इन टरम्स ऑफ वाल्यूएशन अभी करीबन 20 के पी पे है और ये मिरको निलेश्या जी हमेशा बताते हैं हम जब भी मिलते है कि इंद्या का मार्केट का अगर कोई व्यू पुछता है तो हमेशा एक्सपैंस करण से नहीं इसलिए तीन साल के लिए इसलिए अधि अगर यही वैलिशन पकड़ के चले तो हमारा मार्केट बहुत चीप लगेगा तो लेट उन ट्राइट कॉलिटी स्टॉक पॉटफोलियो हां मिटकेश मॉलकेप से थोड़ा वेटेश कम करके लाज के फोकस रख सकते हैं काफी इसे लाज केप स्टॉक से जो चले नहीं करेक्शन इसेल्फ यही फिनोमेना इंडिया के लिए पर्फेक्ट ली वाग करते हैं हम ठीक है मैं दो शेर आपके सामने रखना चाहता हूं दोनों के साथ कॉमन प्रॉब्लम से कॉमन प्रॉब्लम सेंस जैसे दोनों शेर एफ और बैन के अंदर है एक है जी एंटरटेन्मेंट और दूसरा है और दूसरा है पॉली कैप दोनों के साथ न्यूज है एक का 21 तरह तक फैसला होना एक का इंक्रम टेक्सका फैसला भी बाकी होना है तो दोनों बैन में भी है और रिकवरि वाले भी हैं और दोनों के पास न्यूज भी हैं सुमित मुल्चन्दानी किसमे आपको ज्यादा ट्रस्ट आ रहा है जी के पुल बैक में जो कल चला पॉली कैप के पुल बैक में जो कल चला दोनों एफेंडो बैन में हैं नई पॉजिशन्स ले नी सकते हैं कैसे करें और दोनों के स अन्म्यूट कीज़े सर तभी आवाज आएगी तो पॉलिकेप का मुझे चार्ट स्ट्रक्चर ज्यादा वीक लग रहा है अगर मैं कंपेर कर रहा हूँ जी से तो यहां पर अभी भी आप देखिए तीनों मुविंग एवरिजिस के नीचे है और जो gap down हुआ तो वो काफी बड़ा हुआ तो मुझे लग रहा है कि अभी भी यहां पर 4500 जो लेवल है वो बहुत एक important resistance का काम करेगा तो जब तक वहां वो level cross होके closing basis पे नहीं आता यह still sell on rice का candidate रहेगा वहीं पर आप Zee को देखिए continue एक 240 का जो level है वो bounce कर रहा है तो मैं अभी भी यहां पर अगर किसी के पर long position है भी तो 240 के नीचे का stop loss maintain कीजिए और यह stock 260 के उपर जो है फिरसे यह 290 और 300 के move के लिए जा सकता है तो बिलकुल आप यहां पर opportunity देखिए rather than polycap ओके ठीक है तो आप यह कहरें कि polycap से भी रुकना चाहिए अगर opportunity इन दोनों की common problems है news है, ban है, दोनों pullback के share है तो आपको Zee Entertainment का pullback जादा strong नज़रा रहा है ठीक है, इस दोनों share इसलिए मैंने पता किया कि दोनों trending stocks है और लोग इसके बारे में सुनना और जानना चाहते हैं, आपने अच्छे से हमको guide कर दिया एक दो share और जड़ा पता कर लेते हैं, market के अंदर जिसके बारे में चर्चा थोड़ी ज़्यादा हो रही है एक बार जड़ा एक share लिक आएंगे जिसका नाम है Reliance Industries उसका नमबर आ रहा है Friday को, क्या उससे पहले इसमें भी position मनाने का दिन है, हो सकता है HDFC से गया हुआ पैसा Reliance से वापिस आ जाए जिनके पास HDFC से आज loss कट रहा होगा, वो हो सकता है Reliance से पैसा वापिस कमा लें, क्योंकि ये भी तो gap down कर रहा है, इसकी क्या गलती है ये तो शुकरवार को नमबर दिखाएगा, 36 रुपर ये नीचे मिल रहा है, सोनी पटना एक जरह help कीजिए आप हमारे Reliance माफ कीजिए, किसी का HDFC से गया है आज पैसा, तो क्या पैसा है Reliance इंडस्ट्रिस में डाल के अपने एक recovery कर सकता है जी डेफिनिटी जिनपी जी, यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो Reliance में कल जो थोगी से profit booking आई है, वो बहुत जादा भी नहीं है In fact, बहुत अच्छे support और breakout के अबब अभी भी है So, आज gap down के through, अगर कोई भी opportunity मिलता है, थोड़ा सा decline towards 2720, 2700 के range में तो वहाँ से definitely accumulate करना चाहिए इसका जो last week में हमने breakout देखा था, वो 2650 के ऊपर देखा था, तो जब तक वो breakout का level protected है Declines में, gap down में, market की choppiness में, तब तक Reliance काफी अच्छे से वहाँ से bounce भी कर सकता है And ultimately इसका overall positional structure अगर हम देखेंगे तो अभी भी काफी strong है on charts एक positional chart के ऊपर 2800 के ऊपर भी जाने के काफी chances high है, options data भी positive है for Reliance So, on dips इसको accumulate कीजे and buy कीजे, hold कीजे 2650 stoppers के साथ ठीक है, शुरुआत का एक बर मैं आपको सिर्फ HDFC के numbers विखा देता हूँ, किसे trade कर रहा है, उस settle नहीं हुआ लेकिन फिर भी आप थोड़ा उसको देख लीजिए, screen पर आपके पास आ जाएगा 5% की आसपास की गिरावट है ADR में 7% तक की गिरावट चली गई थी तो एक बार देखते हैं कि इस गिरावट भी कितनी करता है, हमारे हिसाब से 1600 के उपर ही HDFC बैंक को बंद करना चाहिए, दिखा सकते हैं अब एक बार HDFC बैंक, फिर हम शर्ट को अपने साथ जोड़ लेंगे वाल से, यह ऐसी है, 1583 है, 96 रपे नीचे, 5% अब यह सेटल नही जे बिलकुल सबसे पहला स्टॉक रहेगा HDFC बैंक, लाजली मुटेड सेट अफ नंबर्स देखने मिले हैं, जो ADR भी जो था, वो क्रैक कर गया था, ओवरनाइट 6-7%, नेट इंटरेस्ट इंकम जो बिलो एस्टिमेट साय है, हाला कि PAT, जो है, स्टीट के अबव एस्टिमे 25% का CC, उसको अभी भी रिटेन किया है, तो अफकॉस दोनों कंपनीज जो है Q3 नंबर्स पे वीक सैट अफ नंबर्स देखने मिले हैं, DCB बैंक की बात करें, तो RBI की अप्रूवल आई है, जहां पे प्रवीन अच्छुतन को MDCO के तोर पे अपॉइंट करने का अप्रूव इंडिको पेंस, इंपॉटन ब्लॉग टील हुई है, जहां पे मॉगन स्टैनली ने लगभग 0.6% स्टेक की जो है अकॉसिशन किये है, पेंसे इंफरा हाली में न्यूज में भी आया था, क्योंके में मोनेटाइजेशन होरे, रोड आसेट्स के और स्टॉक में तेजी और देखने मिला है, और यही ओडर इंफ्लो जी आर इंफ्रा में भी हमने देखा है, एनेचे आई से जो हजार करोर के ऊपर का जो है, हैम प्रोजेक्ट का इन्हें ओडर मिला है, सांधार टेक, एक स्मॉल काप कंपनी है, आपके आपके आटो एंसरी स्पेस में, यहां पे कंपनी को जो है, एक पेटेंट मिला है, और वहाँ पे स्मार्ट ब्लॉग जो एंटी थेफ्ट टेकनोलोजी होती है, यह टू वीलस के लिए मिला है, एक टाइप से पॉजिटिव रियक्शन स्टॉक में देखने मिल सकता है, हमारा सात्वा स्टॉक रहेगा, पिरामल फार् जिंक नूट्रिशन प्रोड़क्ट जो है, वो यूएस मार्केट में लाँच किये हैं, और इस तरफ से जो है, वो अपने जो जेनरिक इंजेक्टेबल्स पोटफोली है, अब वो एक्स्पैंड करना शुरू कर रहे है, इस्पेशली यूएस के मार्केट में, तो यह इंप हो गया है, 3716 रुपीज का हो गया है, और ओवर ओल और कह रहे है कि जो डाउंग्रेड आई आई शेर मोटर्स में, इसका रीजन यही है, क्योंकि नए प्रीमिय मोटर साइकल जो है, अक्रॉस सेग्मेंट्स लाँच हो रहे हैं, तो उसके कारण जो उनके मारकेट शेर पे जो है, थोड़े सवाल उठ सकते हैं, हमारा आखरी स्टॉक जो फोकस में रहेगा, और वो खबर पे जो फोकस है, वो रहने वाला है हमारा ITD सेमेंटेशन, यहां पर एक बड़ी इंफरा ओर आ सकती है, अगले एक महीने में, और याद रखिए कंपनी जो है, और याद रख कर चुके हैं, शांदर, ITD सेमेंटेशन को एक बार ले कि आईए, यह ठेकेदारों के कमी वाली जो हमने एक थीम निकाला था कुछ दिन, जो क्वालिटी ठेकेदार है न, कंट्री में, चाहिए वो कंस्ट्रक्शन इंफरा प्रोजेट वाले ठेकेदार हो, या हाई-राइस वहां कहीं न कहीं बजार का इंट्रेस्ट काफी आ रहा है, पार्थे, वह कैपैसिटे या ITD स्रेमेंटेशन आपको दोनों में किसी में इंट्रेस्ट है? मुझे याद है, जब उसका IPO आए था, तब बनो तर एर कंपनी थी, मॉंबे में कि बहुत ही हाई-रे स्ट्रक्शर्स एट रेकॉर्ट टाइम में करने की शंता थी, वो कंपनी में, और इन-बिट्वीन, I think, बिकोज काफी स्लोरा हो था, रियल एस्टेट में, और उनके ज् स्टेट बूम देखा है, रेकॉर्ड रेजिस्टेशन देखा है, इन दी बॉब में मार्केट, तो उसलिया से कैपसिटे इस वेरी गुट टरन आरांग स्टोरी, मुझे लग रहा है, बाइस सो करोड के मार्केट कैप पर पुरी कंपनी अविलेबल है, और उनके पास प्रोजेक्ट एक्जिएशन करती है, लेकिन हमारा थोड़ा वैलिएशन कंसर्न ही आप है, स्टॉक काफी हद तक रैली कर चुका है, निजे के स्टर से, सो ये वैलिएशन पर हम लोग से जस्ट नहीं करें हैं, अग्य, ठीक है, चले, कुछ और स्टॉक्स की बात भी करते ह हैं, बड़ा कट दिखा रहा है, तीन सो साड़े, तीन सो पॉइंट की आपको निफ्टी पर तैयारी हो रही है, गैप डाउन कुलने की, और बैंक निफ्टी पर भी, थोड़ा सा सेटल होने की वेट करनी होगी, कुछ ज्यादा दिखा रहा है तो, इन फाइक बैंक निफ् संतोष, आप आप बिताईए जितना बड़ा डर अपको नीचे मेले अगा उतना ज्यादा कमफट आएगा अग डर संतोष छिपट आएगा, कमफट आब इंग्डा तो, इसके बाद वो डाइवर्ट करने के कोशिश करेगा तो स्टॉक्स कौन से उपर आ सकते हैं क्या मैटल्स अच्छी स्टॉंग चाहल दिखा सकते हैं सेल जैसे काउंटर्स आप देखें और यह मैटल्स के लिए तो क्या ट्रिगर बिदा चाइना का जो स्टिमुलस उसकी बाती कल भी रिया स्टॉंग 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 30, EK range पर काफी अच्छा, एक अच्छा support है, तो जब तक वो closing basis पर break ने करता है, bounce back definitely करेगा, कोई भी gap down मिलता है, उपर का 1 residence है 140, 140 के उपर एक अच्छा breakout आएगा, तो अभी थोड़ा consolidate कर सकता है, because of overall market conditions, but positionally, अच्छा. आपको metal stocks भी, कुछ ब्रेक आउट वाल है, जो कल stock थे, क्योंकि insurance, in fact, LIC कल 3-3% चला, और यह बात हम Monday morning से कह रहे थे, उनके पास एक tax refund की news थी, वो कल confirm भी होई, और राक्षाने भी बताई, और in fact, holding norms को लेके extension, यह सारा combination LIC के लिए इस वक काफी favorable दिख भी रहा है, कल 3-3% देज था, LIC को इस वक्त, कैसे आप देखेंगे, in fact, LIC तो अपने IPO के भाफ पर भी आ गया है, पार्थ हम? I think, काफे एक टाम से ही बास चला था, कि जो बड़ा tax refund है, that will percolate into a very big dividend, because यह dividend का बहुत ही बड़ा beneficiary government of India है, and before the year end close, I think definitely यह possibility हमें लग रही है, not only that, valuation के लिए, in terms of price to immediate value, one of the cheapest life insurers है, और LIC काफी नए innovative products launch कर रहा है, जिससे वो लोग चाह रहा है, कि उनके जो market share है, वो वापिस regain हो, from the private players, और value of new business margins भी है, उसमें हमने एक अच्छी improvement देखी है, तो I think purely based on valuations, और जो trend अभी market में चल रहा है, कि जो under on PSU's है, chapter evaluation बहुत ही depressed है, वाप हम देख रहे हैं कि 20 to 30% का re-rating definitely हो रहा है, तो मुझे लग रहा है कि LIC उसलिया से हमें लग रहा है, कि आनम ले 6 से 12 महीने में एक अच्छा returns दे सकता है, ठीक है, वैसे तो आज HDFC की ही ही वज़े से सारा नुक्सान आपको दिख रहा होगा, लेकिन कई बार ना यह opportunity के तोर पर भी आता है, मैं आपको बताता हूं किस तरह से देखिए, आप HDFC बैंक आपका खुल रहा है, साड़े 6%, एकसेस बैंक भी खुल रहा है, साड़े 3%, आइसेसे बैंक भी खुल रहा है, करीब 2%, क्या इस बैंक को replace नहीं किया जा सकता, कल भी हमने डैवरजन देखा था, आइसेसे बैंक बाजार की help कर रहा था, और HDFC नुकसान पहुचा रहा था, तो HDFC बैंक को छोड़ देते हैं, क्यों experiment ही करें है, HDFC के साथ ही, तो हमारे पर दूसरे बैंक भी हो सकते हैं, जैसे आज हमको सुबह संतोस सर भी यह कह रहते हैं, इसका डैमेज कंट्रोल करने के लिए दूसरे लोग आ सकते हैं मारकेट के अंदर, तो इसलिए दूसरे बैंकों पर भी आप ज़्यादा फोकस कीजिएगा, और मैं अपनी लिस्ट में से अगर आप में से कोई शियर पूचेंगे, तो मैं SBA और आइ कि इसके पास चेंज करवानी के लिए हैंड काफी है, आई टी आ सकता है, एलन टी आ सकता है, कोई भी आ सकता है, इसलिए निफ्टी जो आपको 370 पॉइंट मिल रहे हैं एक गोल्डन ऑपरचुनिटी है, मैं यह नहीं बॉल रहा कि भर भर के कूद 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 की आओ, ले पिर आपको मदरसन सुमी, डी माट, कैनरा बैंक, यह कुछ एक और शियर्स हैं, जो आज थोड़ा कमजोर खुल रहे हैं, अगर आप मिट केप कैडिगरी में चले जाएंगे, तो जहां पर आज प्लस और माइनस खुल रहा है, प्लस खुल रहा है, फिर से ICIC, GI, और जिंद खुल रहा है, करीब 3%, तो सेलेक्शन रखे आज अपना, आज एकदम से बिल्कुल बढ़ी है, तरीके से आपको ऑपरचुरिटी मिलेगी, आज सेकंड बार निफ्टी खुलेगा, आप उसका फायदा एक बार लेना चाहें, तो ले सकते हैं, मोटा मोटी मेंने कमपैरिजन भी करके बता दिया आपके सामने, और इस समय बजार खुला है, और निफ्टी के अंदर जो पहला टिक आया है, वो करीब 330 पॉइंट का है, और आप यहाँ पे इस समय ट्रेट देखना चाहें, तो एक बार देख सकते हैं, 200 शेर, हाला कि आज हम को इस समय अद्वांसिस के अदर दिख रहे हैं, एक चीज़ में आपको बता दूँ, ऐसा नहीं है कि हम ज्यादा समझदार हैं, मार्केट के पास भी है, कोई ना कोई ऐसी वज़े जरूर होगी, जिसकी वज़े इतना बड़ा गैप मिला, लेकिन मैं फिर से बोलूँगा, दस में से दो लोट का इस् जबता है, ज्यादा नहीं, मैं थोड़ा सुधार जरूर होगा, 1582 शेर हैं, आज आते हैं फटावर्स हैं, आपनिंग पे कि आज की गेनर्स और लूजर्स कौन कोल से बन रहे हैं, पहले मैं आज आपको गेनर्स भी बता रहेता हूँ, HDFC तो कोई बात नहीं, HDFC का एक और गेनर्स की लिस्ट में अवल नमबर पर रहे हैं, उसका नाम है HDFC Life एक परसंट उपर, भारती एटेल एक परसंट उपर, अल्टरडेक सिमेंट आदा परसंट उपर, ITC आज दोने एक्सपर्ट की कौल थी आदा परसंट उपर, Infosys आगया उपर, Reliance आगया उपर, तो यह क् आपने देखे 230 पॉइंट खुला था, आपको मैंने नोटिस करवाया, अब 254 पॉइंट निफ्टी आ चुका है, खुलने के बाद कम से कम 70 पॉइंट की रिकवरी है, एक लॉट, 50 का है, 70 से मल्टिप्लाइंगे, 3,500 रुपया एक लॉट की कल्कुलेशन है, सिर्फ एक पॉइंट के रिकवरी हम निफ्टी पर देख चुके हैं, 200 पॉइंट ही अभी एडवांसिस के अंदर हैं, कुछ ज़्यादा बड़ा चेंज नहीं हुआ, लेकिन स्ट्रॉंग हैंड्स ने तस्वीर बदलना शुरू कर दिया, उसमें से सबसे बड़ा रोल प्ले कर रहा है रिलाइस इंडस्टी और दूसरा आईटी सी, यही बात हमने सोनी से पता की थी, कि अगर मेरा घाटा किसी विए से HDFC में हो गया है, तो रिलाइस में को पैसे देख सकता है, यह स्क्रीन समय जो आप देख पा रहे हैं, उसमें आपको कुछ और बैंक भी लिखेंगे, लेकि करके रिकवर कर रहा है, आप इस पे जरूर ध्यान दिजेगा, उपर लिस्ट में सबसे उपर आपको वही दिखेगा, और सबसे नीची HDFC बैंक है, तो यह मोटा मोटी मार्किट की आज की ऑपनिंग है, उपर्चोनिटी गेंग जो मिलता है ना निफ्टी का, वो आपको ज चले, यह तो बात हो, एक स्मार्ट, जो खुलने के बाद ही आपको लगबख 805 पॉइंट की रिकवरी, निफ्टी पर दिखिया है, बैंक निफ्टी लगबख 400 पॉइंट्स रिकवर हो गया, जो गाप डाउन आपको प्री ओपन में दिखाए देरा है, मिटकेप में कहां क जिसे स्टॉक्स लगबख 3% की तीजी इस वक्त पॉलिकाप में दिख रही है, यहां पर आपको 2% की मूँव दिख रही है, बहल तेज है, गुजराद गस में मूँव दिख रही है, वी काउंटर से हैं, वी काउंटर में आपको सेल नीचे दिखाए देरा है, नाल को जादा आर्बिया बैंक्स तो दिखी रहे हैं मीडिया काउंटर कुछ वीक हैं तो बैंक्स आज पीस यू बैंक्स प्राइविट बैंक्स चल भी रहे थे वहां पर भी अच्छी खासी अभी फिला दबाव दिखाई देरहें रहें रिकावरी में एंजिल वन लगब तीन परस में भी आपको आज मूफ दिखाई दे रहे हैं तो बाजार बड़ा सेलेक्टिवली पिकन चूस कर रहे हैं जहां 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 दबाव बड़ा था ना वहां थोड़े रिकावरी ट्वीट से लिए हैं रिलाइंस तो किया ही है एश्डीस बैंक्स आज के लिए लोग लेने क कवरी चलिए आगे बरते हैं अपने पैनलिस्स के पास जान लेते हैं कि क्या मूड बना रहे हैं ट्रेडिंग का वो संतोश मीना आप बताईए कैसे ट्रेड करेंगे आज के बजार को क्या है आपका ओपनिंग ट्रेड यस मेरे दो स्टॉक से दोनों भी बाइंक साइट के पहले दोनों एक एफेंटो साइट से टाइटन इस स्टॉक बहुत अच्छा मोमेंटम बना हुआ है मज़े लगता है यह स्टॉक आज भी तेजी दिखा सकता है डिफेंसिव भी रहेगा तो यहां पर खरिदारी करना चाहिए 3800 रूपीज का स्टॉप रूपर में 3880 का टा बढ़ेगी आज के लिए टागेट 130-130 रूपे करेगा स्टॉप रूपे का इंट्रेस्टिंग स्टॉक आइडियाज संतोष की तरफ से आते हुए सुमित मूलचिंदानी आपका ओपनिंग ट्रेड क्या रहेगा दो ट्रेड्स डिसकस करना चाहूंगा देखे पहले F&O में HCL टेक का है काफी अच्छा चार्श ट्रक्चर है जो पितला इसका रिजिस्टंस था वहीं पर या जो ओपन लो का केंडिडेट है तो अभी भी मुझे लग रहा है कि आप यहाँ पर बाइंग ऑपर चुटिंट पहले लेकिन तीन दिन से वही लो को पकड़के अपना एक बेस बना रहा है और आज देखे अपना गैब जो था वो भी फिल हो गया है तो मुझे लग रहा है कि यहाँ पर एक फ्रेज बाइंग ऑपर जूनिटी बन सकती है 3-1-5-0 करन मार्केट प्राइज है टार्गेट फिल भी 3400 यह अगले 10-15 दिन के लिए भी आप पोजीशन बना सकते है और इंटाडे में मुझे लग रहा है कि यहाँ पर 2-3% का गेंड मोमेंटम बन सकता है इंट्रेस्टिंग सोनी पटनाइक आपका क्या ओपनिंग ट्रेड रहेगा अगर बैंक निफ्टी में थोड़ा सा ऐसे गाप डाउन के थू एंटार मार्केट वाल्टे लोड रहे तो आई-टी डेफिनिटली थोड़ा बैलेंस करने के लाएगा तो बिल्ला सॉफ में ओप ठीक है यह बताईए पार्थिव आप कौन से स्टॉक क्यों पर इसे में नजर बनाए हुए क्या रिसरच कर रहे हैं जो आप शेर कर सकते हैं मुझे एंग्सो नोबल इंडिया अच्छा लग रहा है बेसिकली अगर आप देखेंगे तो लास्ट कॉर्टर में कंप्ली ने बहुत अच्छा बॉलिम ग्रोथ का ट्रैक्शन दिखाया था और स्लाइट मार्केट शेर गेंस का भी ट्रैक्शन दिखाया था अलॉंग इंडिया में भी काफी इनोबेटिव प्रोड़क्स हैं अभी उन्होंने मार्केटिंग कैंपेंस काफी बढ़ा है काफी आउगरेशन दिखा रहा है और जो नॉन कोर स्पेशारिटी केमिकल निविजन है वो उन्होंने अल्री हाइव उफ कर चुके है कंपनी कैश रिच है और आगे जाते जिस तरह के उनके वालीं प्रोड और एक्स्पैंशन के प्लाइन से मुझे लग रहा है कि आने वाले कॉर्टर में भी पॉजिटिव सप्राइज मिल सकते हैं और वहां से मुझे लग रहा है कि स्टॉप रीडेट हो सकता है तो एक या दो साल के अवदी के आगे हमें एक जो नोमल लेटिंग प्रेस्टिंग बैडिया है यह दिखिए आपके टिकर पर बहुत ही इंटरस्टिंग डेटा पॉइंट हमारे टीम ने चलाया है साले 600 पॉइंट की निफ्टी बैंक में रिकवरी आई है लो से और निफ्टी में भी अच्छी खासी रिक रिकवरी आई है रिलाइंस लेकि आई है इंटरे आप लेकिया है है HDFC बैंक इंटरे देखना होगा कि कि क्या काम हो रहा है रिलाइंस हरे निफान में खुला इंटरे अभी भी फ्लाट है गिरा नहीं है AGFC बैंक लेकिया आई है, 100 रुपे नीचे है, 6%, बहुत ज़्यादा रिकवरी नहीं आई है, SBI, ICACI बैंक उनको लेकिया आई है, और IT के कुछ स्टॉक लेकिया आई है, मालूम चलेगा कि आहा, ये देखिए, SBI, कल के डाउन गर्ड के बावजूद, आज संतोश मीना ने बो बनाना हो, SONI, तो आपके सबसे, Wipro कैसी, कैसा स्टॉक रहेगा, इसकी ज़रा चार्ट चेक करके बताएं, जी, डेफिनितली अज़े जी, यहाँ पे अगर हम देखेंगे, तो Wipro का एक अभी भी, ओवराल चार्ट स्टॉक्चर पोजिशनली देखेंगे, तो अच्छा है, बहुत स्ट्रॉंग सपोर्ट है, 450 पे, 470 से लेके, 460 के रेंज में, एक अच्छा अक्युमिलेशन जोन बनेगा, 450 स्टॉपलर्स मेंटेंड कीजिए, और इसको पुजिशनली खोल्ड कीजिए, यहां से बांस बैक कर सकता है, 12500 के उपर अगर निकाता है, तो आप उसको अगें 530 प्लस लेवल्स भी देख सकता है, जो शुरुवात का गें मिलता है वो मिल चुका है, देखे जिनको स्क्रीन रीडिंग करनी आते हैं, जो मार्केट के अंदर बैठते समझते हैं, उनको इस बास साफ समझ में आरे होगी, कि एक जटका लगा उस जटके का जिन्होंने बेनिफिट उठाना था उठा लिया, अब बाजार ना हर चीज को नोटिस करेगा, अब वो एक तरफ ऐसा नहीं होगा, अब हो सकता है, वापिस उसी लेवल पे आ जाए, तीन सो पॉइंट पे गिरावट पे भी, लेकिन एक राउंड का जो इससे कहते हैं, प्ले वो खतम कर चुका है, यह बहुत क्लियर है, मारकेट को देख के ऐसा लग रहा है और डाटा के हिसाब से भी ऐसा लग रहा है, लेकिन फिर भी मैं बोलूगा कि आप आज उम्मीद ना कोई, आज का सेशन स्विंग ट्रेडर्स के लिए वन ओव दा फाइनस सेशन होगा, मैं यह भी कह सकता हूं कि इस महीने का वन ओव बेस सेशन होगा, आज का सेशन, जिनको स्विंग ट्रेड करना आता है, या जिनको पता है स्क्रीन पकड़के काम करना आता है, अधरवाइस इन्वेस्टर्स के लिए अच्छा हो सकता है, बहुत साथ शेर आप लेना चाहते हों, आपको किसी वह से नाम मिल रहे हों, वो आ ग्यारा सो एकतर, अरतालीज़ार दोसो बैंग निफ्टी की जो पुट है, वो कल कितनी की थी, वो थी मातर दोसो रुपे की, आज उसकी कीमत कितनी है, ग्यारा सो रुपे कीमत है, आप इसी से अंदाज लगा, यह कितना बड़ा जैक पॉट लगा है, आप्शन्स वालों क आप को नोटिस करा दू, पांच परसंट उपर है, जोती लैप चार परसंट उपर आज आ चुका है, कि आई इंडस्टी इस दो परसंट उपर है, मैं को यह तो नहीं पता, पोली कैब और के साथ में कैसे मैं इसका रिलेशन जोड़ू, लेकिन इतना मैं को पता है कि एक भ यह शेयर ठीक है क्या, मैं को पॉली कैब नी लेना, बट कि यह ले सकता हूँ, जी बिलकुल यहां पे डिम्पी जी चार्ज स्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, देखिए चार दिन पहले का एक डाउनफॉल आया था, गैब डाउन हुआ था, वो आज गैब भी फिलफ हो एक शेयर और स्पीड से उपर आ रहा है, शेयर थोड़ा चोटा है, लेकिन मैं उसको जरूर नोटिस करवाता है, एक दो दिन मैं आपको पहले भी नोटिस कर रहा है था, मैं वाल्यूम वाल्यूम सारे राइडर के साथ बता रहा हूँ शेयर का नाम, वो है इन्फी बीम, इन्फी बीम के अंदर आज आज आपको 26-26 का रेट है, दो परसंट ये शेयर भी उपर है, अगर आपको लग रहा है क्वालिटी बगरा खराब है, तो बिलकुल कृपा अगर के मत लीजिएगा, लेकिन वाल्यूम एक करोड़ से ज़ादा शेयर हो का आ गया, खुलने की व आज पास मैं रिस्क नहीं लोगा, आप बेटरिल्स का अवोइड करें, क्योंकि इंपोर्टन रेजिस्सेंस के आज पास स्टॉक ट्रेट कर रहा है, जो शुरुवाती जिस गेन की मैं आपसे बात करा था, वो मार्केट के अंदर फिर से गुम हुआ है, अप और ने तीन सो पॉइंट आपके गेन में आए, दो सो पॉइंट इनफेक्ट मैं बोलूँगा, उसके बाद अब फिर से धीरे, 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 धीरे करके बजार उसी जगे पे पहुँच रहा है, जहां से वो एक्चुली रिकवर करने की कोशिश कर रहा था, दो सो साथ पॉइंट हो चुका है, निफ्टी की गिरावट, पहले दो सो पॉइंट तक की रिकवर, उससे भी नीचे चला गया था, बड़े निहाओ, छोड़ देते हैं इसको पॉइंट को, अब आप थोड़ा शांती से देख के अराम से, कोई जल्द बाजी न उठाएगा, पहले मार्केट को बेज बनाने दीजे, फिर आपको अच्छे अच्छे शेयर्स मिलते जाएंगे, हम भी आपकी कोशिश कर रहे हैं, बहतर शेयर्स को ढूंड के लेके आने की, एक और शेयर है, जो है एच डिएफसी के साथ आथ सजा पा रहा है, उस शेयर का नाम है, आई एक्स, इसने भी मेहनत की थी, लेकिन एक ही जटके में, आज इसने पांच परसेंट अपने पैसे खो दी है, या फिर कौशिश का साइन है, सोनी, इस से दूर रहना चाहिए, कि ऐसा क्या हो गया, कि आपको पांच ही परसेंट आपकी तो कोई ख़बर नहीं आई, लेकिन आपको क्यों आज का लो भी 152 पे बनाया है, अगर उसको ब्रेक कर देता है, तो यहां से और आपको तुछा सा वीकनेस नजर आ सकता है, तूवर्द 145, 140, तो थोड़ा वेट अन वाच कीजिए, आज के दिन पे इसमें अग्रेसिवली एंटर मत कीजिए, अगर आज यह होल करता है 151 ल यह तो बात IEX पे हुई, इन फाक्त आज GMR Infra में भी एक न्यूस थी और आप देखे यहां पर भी लॉंग बिल्ट अप हुए है, GMR Infra क्या यहां एक स्विंग ट्रेट पॉसिबल है, इन एक निया कॉंट्राक भी मिला, NHAI से, संतुष? यह GMR Infra तो मैं काफे जादा bullish हूँ, कोई भी छोटा मोटा dip भी आता है, तो मैं खरीदारी के मौभी टूंट रहा हूँ, तो इस स्टॉक में बने रहना चाहिए, आप अज ए ट्रेडर हो, तो भी मैंने साब से खरीदारी कीजिए, नीचे 80 का एक अच्छा सपोर्ट है, प इने के फैर पर कंपित कीजिए तो निल्मयिया कोट two से म्ह jobs सर्हां बने रहना चाहिए, आप यंवेस्टर्स को भी राय देधी है और अध्रेडर्स को भी सला देगी है, सूमिताज, ज़िए भी सिमेंट कांटरम में रे Chloe मूब हैं, कुछ अपग्रेड भी हैं, कुछ ँप प्रप्पिक होगी सिमन स्पेस से ट्रेडिंग के लिए? जी देखिए यहां पर अल्टर टेक में मुझे लग रहा है कि काफी एच्छा एक बेस फॉर्मेशन हुआ है स्लोली स्लोली देखिए डेली एक हायर लोग का फॉर्मेशन सहुरा है तो यहां पर आप वेट कीजिए और करन मार्केट प्राइज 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 कर सकते हैं आज का ही लो जो है 9920 का आप एक स्टॉप लोग मिंटेन कीजिए तो यू बॉटम रीकवरी आ सकती है पहला टारगेट जो रहेगा करीबन 10,250 के लिए आप यहां पर बाइंट रसकते हैं ठीक है ओल राइट अगे अल्राटेक सिमेंट पर एक व्यू रहा लेकिन अधे सेम टाइम आइटी कांटर्स के भी सोनी थोड़ देर पहले बात कर रहे थे कि वहां पर एक मूव आ सकती है इंफाक निफ्टी की इंडेक्स मैनेश्मेंट के आईटी से हो सकती है जो पहले इनिशल गेंस थोड़े से फ्रिजल आउट हुए और उसमें स्टील भी वीक हुआ है, मेटल्स भीक हुआ है, बैंक्स तो अफकॉस ड्रागर है ही बड़े अधे सेम टाइम आइटी कांटर से भी कोई बड़ा सपॉट अभी फिलाल नहीं दिख रहे है कैसे प्ले करेंगी कोई जहां पर एकमहिंदरा जैसे कांटर्स के थोड़े सेफ कांटर्स दिखेंगे यहां सोनी या फिर रिलाइंस को भी आप देके तो एक रिजिस्टंस तो दिखा रहा है उपर की तरफ लेकिन कई न कई बुल्स भी नीचे से आपको आते हुए दिखाई दे रहे हैं कैसे देखेंगे रिलाइंस को या फिर आइटी कांटर कहां सा सपॉट मिल सकता है जी डेपनितली प्रियांका जी अगर आइटी की बात करें तो बिकस बैंग निफ्टी जादा बॉलटाइल आज हुए तो जादा फोकस मोमेंट टरम आइटी पे रहेगा थोड़ा सा एक्सपेक्टेशन्स रहेगे कि आज आज आईटी सेव करने आएगा निफ्टी को सो मोस्ट लिए आज बाड़े स्टॉक्स जैसे की इंफोसिस हो गया या फिर टेक्माहिंद्र हो गया बीसॉक्त हो गया थोड़े साज बचाने की फेस सेविंग करने की कोशिश कर रहा है टेक्माहिंद्र में अगर हम देखेंगे पोजिशनली तो अभी भी 1300 के ऊपर ही है यानि कि वो अपने रेजिस्टेंस को जब क्रॉस किया था 1300 अभी भी उसके ऊपर कंतीन्यू कर रहा है तो 1300 का अभी उसका इमेडिट बहुत अच्छा सपोर्ट है तो 1300 को जब तक ब्रेक नहीं करता है यहां से बाउंस कर सकता है तूवर्ड थोर्ट फोर्ट फोर्ट फेवरेबल है 1300 के स्टॉप्लोस के साथ आप इसमें बोल कर सकते हैं 1360 और ही बात रिलाइंस की रिलाइंस में आज इन फैक्ट ओड पोजिशनल स्ट्रक्चर काफी अच्छा है हम थोड़े डिप का इंतिजार कर रहे थे आज ऐसे मौनिंग में मैंने का था कि 2720-2700 के रेंज में बाइ करने के लिए सो आज का अगर हम लो देखेंगे 2716 तो वहां से बाउंस करते हुए 2760 को टेस्ट किया है सो काफी अच्छा है रिलाइंस में भी आज जादर मोमेंटम और फोकस्ट रहेगा और पोजिशनल ये आप देखेंगे तो ये 2800 को क्रॉस करके 2850-2860 के लेवल्स पे भी जा सकते है सो काफी फोकस्ट रिलाइंस पे रहेगा बेरी स्ट्रॉंग सपोर्ट 2700-2650 पे अभी भी बना हुआ है ठीक है रिलाइंस इंडस्ट्रिस देखें ओपर आ रहा है और यही बात हमने सोनी से सुबहें जिकर किया था एक्चली मैं हम प्रॉब्लम बता क्या होती है आपको न एक चीज़ को तो अच्छे से समझें मैं अपने एक्सपिरियंस से बता रहा हूँ हाँ मैंने कही पड़ा बड़ा नहीं है यह मैं सिर्फ अपने एक्सपिरियंस के बिसिस में बता रहा हूँ और मैंने कई साल में ऐसे जटके देखे हूँ है जब भी कभी ऐसा जटका लगे ना तो आप सेफ हैवन के तरफ जरूर जा के चेक करो और इसके साथ को ट्रिगर भी हो रिलाइंस के साथ ट्रिगर है फ्राइडे को इसके रिजल्ट्स का इसलिए मैंने को रिलाइंस सुभे से ही ठीक लग रहा था मैंने एच्टी एफसी को आप मेरे से ट्रस्ट मानेंगे मैंने एक बार भी HDFC बैंक को नहीं देखा अब तक क्या हो रहा है हो सकता है recovery आई हो सकता है ना भी आई हो मैं को मालूम तक नहीं है लेकिन मैंने सुबह से आज reliance को देख रहा हूँ क्योंकि मेरे को पता है कि मैं को पैसा जो बनना है आप क्यों ऐसी चीज में जा रही हो जहां पर litigation है ऐसी चीज में जाओ जो साफ सुतरी है अभी साफ पता लग रही है और किसी वज़े से नीची आई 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 आप सुबह भी प्लस करके बैठे हो ते दिन में प्लस किया अभी प्लस किया, सोनी जी के कहने पर पिलके अपनी अकल लगाई, जो भी किया, गेन में ही हो बॉस आप, अच्छा एक ये नहीं है, आपको मैं और शेयर पर बताता हूँ, एक बार आप ज़रा दिखाओ, आई एफसी है, हमने कई बार आपको नोटिस करवाया, आप जी लिटीकेशन को छोड़के जो क्लीन चीज मिल रही है, वहाँ पर उठाओ, ठीक है, दूसरा, अभी आई टी के जब जिकर हो रहा था ना, मैं आपको बता हूँ, एक ट्रस्ट वर्दी शेयर में को लगता है, टीसी एस, मेरे को इन्फोसिस थोड़ा वालटाईल लगता है, और नंबर से पहले टीसी एस की कॉल दिलवा के अमने आपको इस बात प्रूफ भी करवाई थी, टीसी एस फिर से उपर आ रहा है, और में को रिलाइंस से ज़्यादा अगर आप मिर से पूछें के ट्रस्ट किस पर, तो मैं बोलूँ का टीसी एस पर में को ज़ना ट्रस्ट है, इसलिए मैं अपने वित्यसलागारों से पता कर लेता हूं, सोनी आपसे ही मैं हल्प ले रहा हूं इसके बारे में भी, मैं को जरा टीसी एस की स्टेंथ चेक करके बताईए, टीसी एस में कितना दम है, यह बात मैं समझता हूं कि IT हल्प करेगा, लेकि मैं सिर्फ टीसी पर राइड करना चाहता हूं? इसको स्टॉपलोस के तौर से मान सकते हैं, डिप मिलता है तो अक्यूमिलेट कर सकते हैं, और उसका एक अल्टिमेट टागेट 38-90 के तरफ आप उसको बुख कर सकते हैं, तो टीसी एस लीड कर सकता है, तो इसमें होल्ड जरूर कीज़ेए, ठीक है, और अल्मॉस्ट यह ए आई बार में ने आपको नोटिस करवाया ना कि बैंक और आई टी आग और पानी के तरह हैं, एक साथ एक साथ नहीं चल सकते हैं, बहुत दिनों तक आप इनको एक साथ नहीं चला होगे, तो जो टूटेगा उसका अपने रेसिप्रोकल आ जाएगा, आज जिसको ऐसा लग बैंकिंग काउंटर्स तूटेंगे, बैंक निफ्टी तूटेंगे, उसका पहला मूल मंतर होना चाहिए कि आई टी चेक करो के आई टी के अंदर क्या हो रहा है, और आई टी के आप जारत तर शेयर्च, मिट के हो जाब बड़ा शेयर्स हो, आपको हरे निशान में दिखें बड़ा जाएगा, बड़ मैं इतना कहना चाहता हो कि HDFC के जटके को मार्केट ने काफी हद तक आज ही आज में कैप्चर करने की त्यारी बना दी है, नहीं तो ये इंडिया विक्स बढ़के आपको 6% दिख रहा होता है इस समय, और ब्रेक आउट के इंडेट है वायद पीचे खोलते हो, आप रिकवरी नहीं करते हो, फिर भी आपका एंडेविस 2% बढ़ेगा बस, 2% तो आम दिनों में बढ़ जाता है, तो ये क्लियर कर रहा है कि आपको HDFC बैंक वाली जो प्रॉब्लम है ना उसको आज याज में सेटल करना चाहता है, ये पहला साइन है इस रेशो तो नहीं है, ये तो 80 और 90 है, तो आपके पास एक और रीजन है, ये समझाने के लिए, अपना माइंड को प्रिपेर करने के लिए, कि क्या HDFC बैंक का लॉस आज याज में मार्केट सेटल कर देगा, ये इस अडवांस डिक्लाइं की रेशो से भी में को समझ में आ र कितना रिकावर करता है, अभी तो आपको उतना ही दिखाई दे रहे हैं, लेकिन आप बैंक्स ड्राइगर हैं, अफकॉस मेटल्स भी आज राइगर हैं, लेकिन आप IT काउंटर्स कहीं उपर आए हैं, इन फाक्ट रिलाइंस भी आप देखें, तो पॉन एक पसंद की तेज के साथ आज भी देखेंगे तो 230 के ब्रेक नहीं किया है, सो इमिडेट बेसे स्पे स्टॉपलोस ट्रेल कर दीजे 230 पे इसको होल कीजे, यह काफी स्ट्रॉंग है, और यहां से 240 को क्रॉस करते हुए 244, 246 के तरव भी जा सकता है, सो 240 का पहला टागट उसके उपर 244, 246 उस आपको दिखाई दे रही है, तो थोड़ी बहुत यह इंडेक्स मैनेशमेंट है, क्या इन काउंटर से आ सकती है, लेंटी को एक बार चेक करेंगे आप, संतोष, इसका स्टॉक्टर भी काफे बुलिश है, इसको कल भी एक और मिला लगा दार, फंडामेंटली भी अच्छे हैं, और बजट के परे नॉर्मली ये स्टॉक रेडर पर रहता है, तो यहां पर खरिदारी कीजिए, शायद आपको 70-80 पॉइंट की मूँ देखने को मिल सकती है, तो यहां पर खरिदारी कीजिए, शायद आपका 3560 का, उपर में 3660 के उपर निकलता है, तो 3660-3760 रुपे प्लस करने के तो यह मौके होंगे, लेकिन जो लोग शॉट करके पैसे कवाना चाहते हैं, उनके लिए क्या मौके और हो सकते हैं, क्या फुर्दर स्लिप कर सकते हैं, कांटर स्लाइक, आई एक्स में आप देखें, 4-4% की वहां गिरावट है, क्या यहां से भी शॉटिंग क फिर से अगर ब्रेक हो रहा है, तो मैं एक शॉट शॉटिंग ऑपरजनरी देख रहा हूं, लेकिन देल्टा ताइम, आई विल जस्ट वेट और वाच, ठीक है, दोस्तों सब्दों पॉइंट का अभी तो नुकसान है, निफ्टी के अंदर और बैंक निफ्टी पे जो नु पा रहे हैं ना, हमने जो टिकर पर कमिंग अप चला रखा है, इसमें आई एक्स के बारे में होगी शकर, क्योंकि इसमें ना एक आप मार्केट कपलिंग का नाम सुन रहे होंगे, नीचे जो भी टिकर चला रहे थी, जहां पर भी मार्केट नौ लिखा हुआ हूआ है, चला जर्चा बाद में करेंगे, हाला कि इसकी कोई अर्निंग वर्निंग ऐसाच नहीं थी, एक और चीज है, अभी तो किसी तरह का कुछ खास में को ऐसा कुछ बढ़ा दिखनी था, अल्ट्रडेक सिमेंट, आज ये भी हरे निशान में है, बट मेरा कन्विक्शन उतना नहीं ज चोड़ दिया जाए आज, अल्ट्रडेक सिमेंट को, ये जिए भी मेरे साब से करना चाहिए, आज किसी ब्रोकिंग हाउस की रिपोर्ट भी आई थी, फायर ब्रोकिंग हाउस की, और स्टॉक भी बहुत अच्छे सपोर्ट जोन के आसपास से, यहां पर रिस्क रिवर्ट क और ट्वंटीडे मुईंग इरे जिसका आरहा आपका, दस अजार एक सो के आसपास, दस अजार पचास के आसपास उसके उपर निकलता है, तो मैं जो लगता है, यहां पर टेजी बन सकती है, तो यहां पर खरिदारी कीजिए, इस्टॉपलोस बहुत छोटा है, 9920 का उपर म सजा के इजो का, ठीक है, डैन सर, अब मैं जर आपको कुछ एक और शेक करवाएता हूं कि जहां पर आज वापिस है, अचा कोचिन शिप्याड इन बिट्विन 9% उपर आ गया, रिल वे काउंटर्स की थीम थम नहीं रही है, आज भी आर वी एनल चल रहा है, एक और चीज, ऐस जेविन कल किसी महमान ने दिया था, मैं उन्हों का नام भूलकि मेरे डारी में जरूर लciónडारा हुगा, उन्हों ने दिया था कि ऐस जेविन आप ले लो, कल भी मैंने का, कि सर, बड़ा बढ़ीयापने शेयर दिया, चल रहा है, उसके बाद आज आपने शेयर दे दिया तो उन्होंने कल SJVN दिया था उनका नम है रतनेश गोहिल रतनेश गोहिल ने कल SJVN दिया था रतनेश जी आप जहां कहीं भी हो अगर आप मेरी आवास सुन रहे हो तो मैं आपको बढ़ाई देना चाहता हूं चले वे शेयर पे भी कॉल देना बड़ी हिम्मत की बात होती है आपने दिया SJVN आज 4% उपर है कल भी ज्यादा तूटा नहीं इसके लिए आपको बहुत बढ़ाई अब एक काम और करते हैं एक और शेयर है बी एचियल यह ज़रा सुमित जी से पता करवा लेते हैं सुमित बी एचियल को एक बर ज़रा चेक कीजे तो यह ठीक लग रहा ह क्या आपको जी देखिए काफी दिन के कंसोलिडेशन के बाद एक फ्रेश ब्रेक आउट है काफी अच्छा कैंडल फॉर्मेशन है बिलकुल आप यहां पे जिनके पास बना हुआ है वो भी खड़े रही है जैकि स्टॉक कभी भी आपका एक 20-day moving average को बार-बार सपोर्ट कर ठीक है डन आगे बड़े एक options के लिए भी आपके लिए स्वदा है हमार पास और अधित्य अरोना हमार सा जुड़ रहे है options का champion बताने के लिए अरित्य जी आज तो आपके आज मोके हैं भरमार है आप कोच भी चुन सकते index stocks और में को लग रहा है जो आप दोगेनों आज ही आज में हुट हो जाएगा उसको रखना नहीं पड़ेगा ज्यादा क्योंकि वॉलिटिटी है जरा बताईए सर अरित्य जी बिलकुल वॉलिटिलिटी है और बिलकुल जो इतने लोग को fall expected that finally आई गये की जटके में आ गया तो काफी तारा cool down भी हो गया stocks एकदम जो बहुत भाग चुके थे बट उसमें एक शांदार पिक है Amboja cement, cement sector में अच्छा outlook बन रहा है और Amboja में अच्छे pattern बन रहा है तो उसका 5.30 का call खरीच सकते है जब भी 15.4 चल रहा है और 5.60 का call बेच सकते है जब भी 4.75 चल रहा है इसे maximum loss potential है 19,170 और maximum profit potential है 34,830 ठीक है सर आपके आने से जस्ट पहले ही मैंने ना ultra deck पूछा और आप यकीन ने माने के मेरे को ना conviction नहीं आ रहा है हलाकि में को यह था कि cement के दराज buying आ रही क्योंकि में पास एक sheet है जिससे में को पता लाग रहा है सीमें में buying हो रही है लेकि मेरा conviction नहीं बैठ रहा था फिर मेंने क्या किया कि संतोष सर से पता किया है उन्होंने का नहीं नहीं बाइ कर लो ultra deck ठीक है और back to back आपने अंबूजा सीमेंट की option लाके दे दी तो मेरा conviction भी हाई हुआ और मेरे पास opportunity भी आई कि ultra की जगे अगर आपको अंबूजा में options में जाना है ना तो अंबूजा में चले जाओ यह तो ultra में भी जा सकते हो आप जैसे संतोष सर ने भी कहा तो अधिते कह रहे हैं कि जहां पर आप खड़े हो वहां की call प्लस करो जहां पर आपको जाना है वहां की call को बीच दो यह बहुत सिंपल सा concept होता है और 34,000 पर आपके पास आजाएंगे 19,170 का ही जो आपको रकम बड़ी दीख रही है न यह कुछ exercise price और कुछ lot size दोनों की वज़े से बड़ा हो जाता है क्योंकि आप trade बड़े हो गए FN होगे काफी बड़े हो चुके हैं इसलिए 10 में से 9 लोगों को नुकसान इसलिए अपलास इसको follow नहीं करते और भावनाओं में बहे जाते हैं भाव को छोड़ कर इसलिए भाव को ही पकड़े रखे भावनाओं को छोड़ दीचे ठीक है चले आज आज पावर और अनरजी कांटर्स भी अच्छे चल रहा है इन फावर रिफॉर्म्स और पावर को लेकर कह की जा रहे हैं कि यह देश में बिजली की आगे कमी नहीं होगी सारी इंपॉर्टन बाते हैं कप्लिंग पावर एक्षेंजों की कप्लिंग के लेकर क्या प्रोविजन हो सकते हैं इन सब पर आए खास कॉन्वेसेशन सुनाते हैं हमारे साथ इंडियन पावर मिनिस्टर आरके सिंग है सब इती नावसोदेश को समय देने के लिए आपका शुक्रिया पावर सेक्टर के एचिविमेंट्स इगर में हम बात करते हैं तो पिछले नौ साल में कई बड़े रिफॉर्म्स हुए हैं और एक कम्प्लीट उस लिहाज से जो पावर की डिमांड है जो रिफॉर्म्स मेजर्स लिए गए हैं आपको लगता है ये सफिशिंट है और अब हम आपने देखे आपने सही का कि हम लोगों ने एक ट्रांसफर्मेशन ला दिया है उर्जा की छेतर में बिजली की छेतर में बिल्कुल आमूल पड़ी ट्रांसफर्मेशन हम लोगों ने ला दिया है पहले हम लोग की यहां जो हम लोग का जो पावर सेक्टर था उसमें कि उस समय स्वार्टेज था करीब सारे चार परसेंट सारे चार परसेंट बहुत होता है जी हम लोगों ने सो समाप्त कर दिया हम लोगों ने कुल बिला करके तबको लगता है कि इस नौ वर्सों में करीब करीब एक लाख ऐसी हजार मेगवाट हमने उत्पादन शमता बढ़ाई है जिसमें से करीब 90,000 मेगवाट तो हमारा थर्मल है अकरीब एक लाख साथ हजार मेगवाट हमारा जो हमने उत्पादन शमता जो रहा है वो है रिडिवल एक लाख एक लाख 97,000 मेगवाट हमने उत्पादन शमता बढ़ाई है आज हमारी उत्पादन शमता दो लाख 43,000 इतना हमने उत्पादन शम्ता जोरा है कि अब हम बिजली दिर्यात कर सकते हैं यो तरह ही नहीं उत्पादन शम्ता जोरना एक बात है जो कि हमने किया अकड़ीर है इसके अलावे आप जो कह रहे हैं कि भविश में एक चीज़ मैं बता दो यह जो ग्रोथ रेट आया है बिना पावर का समभाव हो इन ही सकता था क्योंकि बिजली के बिना कोई फैक्टी नहीं लग सकती है बिजली के बिना कोई HC अक्तिते नहीं हो सकती लेक्ट नहीं चलता है रुछ नहीं हो इंज़ते है नहीं चलता है तो हम लोगों ने बिजली की आप उर्ति की इतना हमने उत्पादम चम्ता जो रहा है उस उत्पादम उस बिजली को जगा जगा पहुंचाने के लिए हमने करीब करीब 2,003,003,000 किलमिटर हमने ट्रांस्मिशन लाइं जो रहा है पहले 2014 में हम लोग की सरकार आई थी तो देश के एक कोने से दूसरे कोने तक सिर्फ 36,000 MW कर सकते था आज आप एक कोने से दूसरे कोने तक 116,000 MW कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि हमने ये उतपादन ये क्या नाब है, क्या ना है, Transmission System को बढ़ाया यतना तो पूरे देश को एक ग्रिट से हमने जो रहा है अगले कुछ महीने में हम लोकसवा चुनाओं में जाएंगे देश में चुनाओं हो रहे होंगे उसके बावजुद भी मैं ये एक क्वेशन पुछता हूँ कि साल दो हजार चौबिस में हम किस तरह के नए रिफॉर्म के उमीद कर सकते हैं पावर सेक्टर में पावर सेक्टर को तो जैसे कि हमने खान हम लोन बदल दिया है पहले तो एक तो डेफिसिट था आज हम उसको सरपलस हो गए हम एक्सपोर्ट करते हैं पुरी देश को एग्रेड में जोड़ दिया जो हमारी मित्रण मेवस्था थी उसमें हमने परिवर्तन ला दिया हम करीं करीब तीन हजार नए सब्स्टेशन बढ़ाएं करीब चार हजार सब्स्टेशन का हमने उत्क्रमन किया, सारे आठ लाख सर्किट किलमेटर हैं, हC लाइन, LT लाइन जो ले, करीब करीब साथ, सारे साथ लाख ड्यार ट्रांसफोर्मर लगा, यह सब हमने किया, अब इस सब का कारण, इस सब के कारण क्या हुआ है, उत्पादर शब्ता बरहाने, ट्रांस्मिशन बर आञा απο, आंविजर का रुदरें साथ बारा गडार लाट जा बेन, अज ग्राणी चेतर दान बीजरिकुपलता हैं, सारे थेस जाड़ा, टैसी दसमल्ब आठ गड़ा, अ जो की होती थी करीब करीब आसां तन tehd Cristonq ती हम लोगा के सरकार आने के प़ले, अ assessments in the bank per dayуска, शो देवस्ता हमारी चर्वर आ गई यहां घाटा था यह एटीन सी लॉसेज को कहते हैं विजलिवा उस 27 दस्वलब पाइस प्रतिशत था 2014 उसको घटा करके हम 15 प्रतिशत पर ले आए यह यह डिस्लिविशन कर यह क्या नाब जेनरेशन कपरीज का बकाया था एक लाग 35,000 करोर स इतने जेनरेशन कपरीज सब बीमार हो रही थी हमने वो बकाया का भुगतान भी करवाया अब जो बकाया है वो पचास जार करोड़ तक आ गई और करेंट एकदम अप्टू डेट है यह सब हमने किया क्या इन रिफॉर्म्स के बल्पे हम अगर उमीद करें तो अगर मोधी सरकार सक्ता में फिर से वापिस लोटती है तो उसमें पावर सेक्टर के योगदान किस तरह कर रहेगा कि एक दम बहुत ही बेजर कंट्लूशन एक तो हमने करीम करीम दो करोड़ नमे लाग घरों को बिजली से जोरा बिजली की आप पूरती अब बिजली एक ऐसी चीज हो गई है कि पूरे देश का एक नक्सा आपको दिखना चाहिए था कि 2000 हमने हर घर को हर गाउं और हर घर को जोड़ दिया हमको लगता है कि 2000 के अन तक जोड़ दिया था उसके पहले का भारत का फोटो देखते रात में और उसके बाद फिर आप भारत का फोटो देखते रात में एदब बिलकुल अलग है भारत एक एक चमग गया और यह यह जनता की मन में गया है और हमारा यह कंसल्टेशन अगर कर रहे थे, यह कंसल्टेशन पूरा हो गया, अब दिर्दें फूलों को लेंगे, तो दिर्दें हो जागा। एटी थाउजन मेगवाट कपैस्टी है, ठीक है, तो अभी आप पावर मनिस्टो को सुन रहे थे, हमारे जो रिपोर्टर है प्रकाश प्रियदर्शी, वो लगातार उनसे संपाक में भी रहते हैं, कुछ-कुछ खबर भी आपको देते रहते हैं, आज उनसे विस्तरि चर्च कर रहे थे और जिस कुपलिंग के बात हो रही है न, यही कुपलिंग आयिएक्स के लिए है, असलमें क्या है कि एक्चेंज नहीं है, पावर की, पावर की बहुत तरी एक्चेंजिज के और इट तैग रहे, सबको मुझा मिलना चाहीं, सब ही कठे हो जाएं तो हम क्या करेंगे कि युनिवर्सल प्राइस लेके आएंगे आई एक्स के लिए अपनी मौनोपली खोने जैसी बात हो जाएगी इसलिए आई एक्स तूटता है ऐसा नहीं कि देश में पावर की कमी है यह एक्सचेंज होना बंद हो जाएगा सिरफ प्राइज खेर आगे बढ़ते हैं 200-200 पॉइंट की है इस समय गिरावट निफ्टी पे बैंक निफ्टी पे जो गिरावट है करीब करीब 1100 पॉइंट की है इसमें जल्दी जल्दी बदलाव नहीं होगा जैसे मैंने शुरुआत में का कि एक राउंड का जो पूल बैक है नो कम्पली इसमें आ रहा हूं आरवी एनल आज फिर से चल रहा है चार परसंट उपर है सुमी जी आप थोड़ी हेल्प करके ये बटाइए आरवी एनल कब तक और कितना चल सकता है ये लेने पर भी जतना दुखधाई है ना ना लेने पर तो ज़्यादा दुख देता है ने बात बोली वो form of year जो भी latestly चलता है तो बिलकुल जिन्होंने नहीं लिया उन्होंने बहुत अपसोस किया हुआ है तो यहां पर अगर देखेंगे जो 235 का एक strong resistance है बहुत पर क्या होता है जब new high के तरप stock जाता है तो technical tools को हम use करते हैं तो 235 का जो level है अब वो मेरे लि closing basis पर अगर 235 के उपर closing दे रहा है so next target can be 256 और सबसे best strategy तो यही रहती है कि partial booking आप करते चलिए ज्यादा quantity नहीं लेकिन 10% 20% या पर profit book कीजिए और फिर जब नीचे आए stock तब उसको reinvest कीजिए तो 215 का trailing stop loss और upside में 256 का next target ठीक है एक बार सारे गैस के stocks आप दिखा सकते हैं आप शुरुआत कीजिएगा गुजराद गैस से फिर MGL दिखाईएगा फिर IGL दिखाईएगा ठीक है थोड़ा थोड़ा momentum इसके अंदर बनना शुरू हो रहा है जो शुरुआती एक दबाव होता है ना वो निकल जा चु पर आपको बताया था आपको ध्यान भी होगा कुछ टाइम पहले जब हमने एक लिंक सुबह किया था तो हमने बताया था कि गुजराद गैस हम आपको एक बढ़िया साफसुत्रा गैस का stocks दिखा रहे हैं एक बड़ आप मेरी screen दिखा सकते हैं तो मैं आपको जड़ा बता अब दूँगा कि हमने कैसे इसको नोटिस किया था और कहां पर बताया था यह टिपिकली इसका पूरा फॉल था इस जगे पर हमने आपको आपके नोटिस करा है कि अब इस शेयर चलने को त्यार हो रहा है उस शेयर की उस समय कीमती 480 रुपे की आस पास की आज आप देखे वर्टिकल राइज हुआ है इस शेयर के अंदर वर्टिकल राइज अगर किसी को याद नहीं है तो डेट वेट हम जर आपको चेक करके बता देंगे आप यूट्यूब पे भी चेक कर सकेंगे संतो सरजरा हेल्प कीजिए गुजराद गैस का एक राउंड का प्रॉफिट बुक करके बाहर आ जाएं क्या अगर आना है तो और अगर में कोशिफ्ट करना है तो आईजेयल एमजेयल में शिफ्ट कर जाओं क्या सर इस दिंपे गुजराद गैस में बहुत ही अच्छा रुपएं की अपसाइट और बच्ची है तो आपको चार सो बीस का पहला टार्गेट आपको चार सो प्पचास कर रहेगा जो दो सो इन का पूंग अरे जिए उसके बाद इस तो करता है तो चार सो पैसाइट सब्सक्राइट की एपसाइट देखने को मिल सकती है चीक है डेंस सर एक और शेर है काफि सारे लोग न चायना कः डाटा देकर बता रहे है कि मैटल्स का रिबांड हो रहा है कन ऐْक ढख तो दिख रहा था लेकिन एक आएक रिबांड वाले शेर सारे कसारे फिर से फिसब्सडी हो रहे हैं मैं एक्जाम्पल बताऊंगा आपको हिंडाल को का एक बार ज़रा स्क्रीन पर आप हिंडाल को दिखा सकते हो आप हिंडाल को और इन फैक्ट मैं तो पूरा मुलेंगा पूरे मेटर्स के अंदर फोड़ी प्रॉब्लम वापिस से शुरू हो गई है आज किस मूव के बाद हिंडाल को बकाईदा डेज लो पे खड़ा है कोई साइन उफ रिकवरी इस के अंदर देखने को ने मिल रहा है एक बार सोनी आपकी रिकमेंडेशन चाहिए हिंडाल को पे नो ट्रेड बाई या सेल ट्रेड जी डेपनेट बेपी जी यहाँ पे हिंडाल को देखेंगे तो एक स्टॉक फ्म दी मैटल काउंटर जो की काफी वीक नजर आ रहा है और काफी इच्छे सपोर्ट को ब्रेक किया हुआ है तो जब तक 575 के ऊपर सस्टेन नहीं करता है तब तक यहाँ पे बाई बनने की रेकमेंडेशन नहीं है तो थोड़ा अवोइड कीजिए इसका सपोर्ट जाके 540 को बनता है तो यहाँ पे एक डाउनसाइड मुवमेंट अभी पेंडिंग है एक बार 540 टेस्ट कर सकता है बहुत डिफिकल्ट होगा उसको यह सारे रेस्टेंस को अभी क्रॉस करने के लिए तो स्टॉक अभी यहाँ पे अवोइड लिस्ट में रागे ना बेटर है बस मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप ना कोई भी जल्दी अल्दी स्वधा प्लस ना करें यह सोचते हुए कि बजार के अंदर गिरावट है यह गिरावट अगर आई है तो किसी वजह से आई है ठीक है ना और साती सात अगर फूल बैग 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 तो किस वजह के साथ आएगा वह वजह मैं बार-बार-बार-बार खुजनी की कोशिश कर रहा हूं मट में को नहीं मिल रहा सिर्फ एक ही चीज़ दिख रही है बुल रन इसके अलावा में पास अभी कोई ऐसा ठोस रीजन नहीं है जिसके विए कह पाऊं कि हाँ डाटा में चेंज हो गया जी यह हो गया आप कूद कूद के आजाओ ऐसा मेरे पास तो नहीं है अगर किसी के पास हो तो बिलकुल सामने रख सकता है एक दो शेर जिर और पता कर लेते हैं मैं वही शीट खोल रहा हूं जहां पर राच प्लस माइनिस की पूजिशन काफी अच्छी है आई यो स सक्रीन पर दिखाएं और सुमिच सर एक बर जर आई यो सी देखके बताइए तो यह सिरीज के लिए रखा जाए पूरी सिरीज के लिए रखना चाहते है आई यो सी जी देखिए, सेशन अभी लिमिटेड ही है, तो call option पे तो मैं नहीं जाना चाहूंगा यहाँ पे, लेकिन stock जो है, अभी भी आप overall देखिए, कापी अच्छा bullish structure है, कल के session में भी stock ने अच्छा momentum गेन किया था, करीबन 4% का, तो कल का जो high है, उसके उपर अगर यह sustain कर रहा है, अवले basis पे तो ठीक है, नहीं, तो थोड़ा सा यहाँ पर profit booking आ सकता है, लेकिन overall जो आपने series की बात बोली, बिल्कुल आप यहाँ पर बने रही है, और एक प्रेलिंग stop loss यहाँ पर maintain कीजिए, 137 का. ठीक है, almost 10 बजने को है, थोड़े दिर में विश्मोहन हमार साथ जुड़ी रहे हैं, in fact, वो जुड़ भी गए हैं, तो एक काम करते हैं, मार्केट में जैसे मैंने का कि आप ज़्यादा experiment ना कीजिए, थोड़ा और settle हो जाने दीजिए, कई बार क्या होता है कि history decision ना मार्के के अंदर फसा भी देता है, तो मैं आपको थोड़ा बचाना चाहता हूँ, कॉमेडिटी मार्केट का एक अपडेट देख लेते हैं, इसी तरीके से आप बच भी जाएंगे, 10-15 मिलिट के लिए मार्केट से, फिर उसके आप फिर से लौट के आएंगे, तो विश्मोहन को चुड़ते हैं, और मार्केट से 10 कॉमेडिटी चेक करते हैं, अप्राइब सर्श का अपूर की से 10 कॉमेंड पर्शी जाब से पेट्रोल एंड गैस की जो कीमते इतने बढ़ रही है उसमें अहाँ कर्डर होनी चाहिए अवी आप सेन लॉट्स अब देवलोप्में इन पास्ट एर सो वे एक्टिंग देवलोप्में और मेभी मोर तो हैपन अमारे घर में रोज शाम को आराम से बैट के पूरा परिवार खा सके इस तरीके के आमको बज़ोग चाहिए प्रिजेंटिट बाइ फेडरिल बैंक यूर परफेक्ट बैंकिंग पार्टनर नमस्कार स्वागत है आपका कमोडिटी दस बज़े दस मिनट में सुरुआत करते हैं अग्री टॉप 10 कमोडिटी इसके साथ हमेशा की तरह जीरे के साथ सुरुआत करेंगे क्योंकि सबसे जादा एक्शन इसी कमोडिटी में दिख रही है कल करीब 4% की तेजी जीरे मार्च बायदा में और जीरा के जनवरी के बायदा में 6% का उपरी सर्कृट देखने को मिला 28,000 के उपर जा चुका है क्योंकि पाइप्लाइन पूरी तरह से खाली है उसका सपोर्ट यहाँ पर मिल रहा है और फसल आने में हलाकि अब एक ही महीने बच गया है नई फसलों की आवक सुरू हो जाएगी हल्दी की बात करें तो 14,000 के करीब हल्दी का प्रैल बायदा भी पहुँच चुका है 13,000 के नीचे से लगतार यहाँ पर खरीदारी दिख रही है धनिया की बात करें तो कल यहाँ भी अच्छी तेज़ी दिखी 7,800 के उपर धनिया का वायदा जा चुका है और कल 1,5% से ज़्यादा की तेज़ी दिखी हल्दी के धनिया के फरवरी के वायदा में गौारसीड और गौारगम यहाँ पर काफी दायरे में कारोबार हो रहा है पच्पन सो के आसपास गौारसीड का भाओ है और गौारगम का भाओ 10,800 के नीचे कारोबार हो रहा है कापी समय से दैरे में है arrivals की जो इस्तिती है धे-धे कापी कम हो गई है हपते बर में अनुमान है कि किसानों के arrivals अब धे-धे कम हो जाएंगे गौर्सीट गौर्गम के बाद अब बात कर लेते हैं कैस्टर की जहां पर हाजी डिमांड अच्छी है लेकिन वायदा में सुस्ति दिख रही है 5,650 के आसपास कल हलकी तेजी इस काउंटर में देखने को मिली थी कैस्टर के बाद सनफ्लावर वायल जहां पर तेजी है इंटरनाशनल मार्केट में भी हलकी तेजी है कॉटन के 2700 के नीचे दायरे में कारोबार हो रहा है कपास की बात करें तो यहां पर भी दायरे में कारोबार हो रहा है 1535 रुपए के आसपास का वायदा इंसी डी एक्स पर ट्रेड कर रहा है इसके अलावा एक और काउंटर का पास के बाद आखरी काउंटर है मिन्था ओयल जहां पर हलकी नर्मी हलकी मुनाफ़ वसूली दिख रही है 920 रुपए के आजपास मिन्था ओयल MCX पर ट्रेड कर रहा है चलिए अब अपने मेहमान से बात कर लेते हैं हमारे साथ ट्रेडवूल सिक्योरिटीज से भाविक पटेल है भाविक बहुत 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 शुक्रिया अपने वक्त निकाला सबसे पहले बात अग्री कमोडिटीज से करते हैं गवार सीड और गवार गम इन दोनों काउंटर को क्या हो गया है और आईवल्स तो आप काफी कम हो गया है उसके बाद भी चल नहीं रहा है गवार गम के एक्सपोर्ट की डिमांड भी अच्छी है फिर भी क्या हुगा इसे अपने भी चोब बता है कि अभी फंडामेंटल अगर देखे तो फंडामेंटल अभी भी मजबूरत है बट एक सिनारियो बन के आ रहा है लास्ट दो या तीन मेने से कि जब से हम देख रहा है कि थोड़े बहुत भी उचाल या तीजी देखने को मिलती है गुआ सीडियर ग करीब आगये था और वहां से से सेलिंग प्रेशर से वापस फिफ्टी त्री हंडड़े अभी से यहां से मुझे लग रहा है कि यहां से वापस फूचर ने थोड़े बत जो अखर स्ब्देशर उसकी उज़े से प्राइस डब रहा है बट अभी वी फंडामेंटल से मुझे लग रहा है कि एक दिन दो दिन थोड़ा बद सेलिंग प्रेशर जरू से रहेगा तो 5400 के करीब अगर आता है गुवा सी तो मैं बाइक के रेक्मेंडेशन करूंगा 5600 के टागेट के लिए पस टॉप लगा 5300 का सेम तिंग गुवार गम में भी अगर हम देखे तो जो 11000 का लेवल है वो पूर ने ली रहा है तो मुझे भी लग रहा है कि थोड़ा कोच सेलिंग प्रेशर एक दो दिन वापस आ सकता है तो 10500 के करीब गुवार गम में बाइक कर सकते हैं 11000 के टागेट के लिए पस टॉप लग सकते हैं 10200 का यानि गुवार गम और गुवार के लिए अब भाविक अब जीरे में बताइए क्या करना चाहिए जीरा कल अच्छी तेजी दिखी थी चार परसंट की तेजी मार्च वायदा जनवरी के वायदा में 6% का उपरी सर्किट क्या करें मार्च वायदा में 28000 के ऊपर आइटिंक बाई करना चाहिए देखें वो और सोल में भी आ चुका जैसे आपने बताया के भी एराइवल में एक मेने बाकी है तो थोड़ावत रमजायन की भी जो डिमांड है वो भी आएगी तो उझे लग रहा है कि यह वापस से प्राइस एटलेस 29 से 30,000 तक या तो 100 आइदा में खरिदारी की सला वावी की तरफ से अब धनिया में बताईए 7,800 के ऊपर धनिया प्राइल भाइदा यहां भी खरीद कर जाना चाहिए I think सारे spices complex में थोड़े fundamental जिसमें ज़्यादे positive है I think वो दिनिया में ही है लास्ट यह का जो carry was stopped अभी नहीं है बहुत कम है तो मुझे लग रहा है कि सारे spices में यह धनिया में हमें ज़्यादेजी देखने को मिलेगी अब फिलहाल अगर देखे तो थोड़ा पहुत जो उसके resistance से 78-80 के करीब वहाँ पे आ चुका है तो मुझे लग रहा है कि upside शायद अभी थोड़ा limited रहेगा तो एक correction की wait कीजिए 77-40 से 77-20 के करीब वहाँ से बहुत आई के recommendation करूंगा 78-50 के target के लिए और stopless 7600 का रख सकते है अब बात कर लेते कापास और कापास खली की इन दोनों काउंटर में बताईए 15-35 के आसपास 1500 से 15-50 के बीच में कापास और 2700 के आसपास ही घूम रहा है का कापास खली इन दोनों काउंटर में आगे क्या होगा देखे कब से देख रहा है कि एक sideways trendy रहा है कापास में हम देख रहे है तो यह एक छोटी रेंज में ट्रेट कर रहा है तो कोई क्लियर डिरेक्शन नहीं मिल रही है तो यहां से लग रहा है कि प्राइस थोड़े बहुत यहां से आना चाहिए क्योंकि अच्छे कासी करेक्शन हमने देखने को मिल रहे है और एक सपोर्ट जो है वो भी बनके आ रहा है 2650 के करीब तो यहां से मुझे लग रहा है कि at least upside limited है risk reward ratio से sorry downside limited है और upside हम देख सकते है 2750 के करीब तो यहां से मैं current market price ही buy के recommendation करूंगा cotton seed oil cake में 2680 के stop loss है और उपर का target रख सकते है 2750 का अब बात कर लेते non agri market की जहां पर gold silver में लग रहा था कि गिरावट करी आज ज्यादा बढ़े लेकिन दायरे में कारोबार हो रहा है मामली कमजोरी दिख रही है जिस तरह से फेट गवर्नर के बयान आए उससे चिंता थी कि बूलियन पर दबाब बनेगा लेकिन मिक्स खबरे हैं क्योंकि ये growth को लेकर भी चिंता है चाइना के जो GDP के नंबर आया है वो भी कमजोर थे क्या लग रहा है आपको gold silver यहां से बेच कर जाना चाहिए आज क्या ज़रूर से दिखेट के गवर्नर के सेट्पेट के बाद हमने लेखा है कि dollar index में अच्छी खासी तीजी आई है और अभी भी मुझे लग रहा है कि इस gold और silver है दोदों में selling pressure वाने रहेगा खास करके silver में क्योंकि economy जो है अभी भी week ही है और industrial number नहीं आई है खास करके China का जो data है तो मुझे लग रहा है दोनों म बात करें तो लगाता है चांदी हमने देखा है कि gold के मुकाबले काफी underperform कर रहे है अभी यह जो चाइना के data है उसके बाद लग रहा है कि यह जो चांदी है वो आगे भी underperform करेगी इंफेक्ट हेजफंड में भी अगर देखे तो short positions नहीं add हुई है तो चांदी में भी March contract मे 70-200 पे short के recommendation रहेगी 71-500 के target के लिए 70-700 का stop loss रहेगा यानि यह दोनों ही counter पर आज दिन के दौरान दबाब दिख सकता है दोनों sell करने की सला गोल्ड और silver भावी कब अगला सवाल crude को लेकर होगा क्या crude खरीद लेकिया कल तो dollar की वज़ा से दबाब दिखाता लेकिन अभी जिस तरह से चिंता है अब फिर से नए सीरे से US की तरव से सैन कारवाई हो रही है हुती विद्रोहियों पर क्या इन सब का फायादा crude को मिलेगा भाव आगे जाएंगे उपर जब जब ही हम देख रहा है कि नीचे की रेंज पे आता है तो एक उचाल ज़रू से देखने को विड़ रहा है और अगर हम देखे तो rate C के जो attack है वो अभी भी कम नहीं हो रहा है I think यह conflict बढ़ेगी तो crude के लिए अच्छा ही रहेगा तो crude January contract 5960 पे मैं बाई के recommend करूंगा 6100 के target के लिए और stopless रहेगा 5900 का के crude यानि आप खरीदने की सला दे रहा है base metals में क्या करना चाहिए चाइना एक तरफ से राहत package लगातार उधर infuse liquidity infuse करने की system में कोशिस हो रही है दूसरी तरफ जो growth के number आ रहा है GDP के number अनुमान से कमजोर थे तो mixed data है क्या लग रहा है आपको क्या करना चाहिए metals में कोई topic आज के लिए दिन के लिए चाहिए चाइना का जो data डालर में strength होई है और इस बार अगर देखे तो stimulus चाइना देगी बट अभी अगर जो interest rate है वो लो कट नहीं किया है तो आखे जाके बहे I think base metals में थोड़ी weakness रहेगी तो copper बेच के चल सकते है 716 के करीब 710 के target के लिए और 720 का stop loss रहेगा तो 710 के target के लिए आपको copper बेचना है शुक्रिया भाविक पूरी details बताने के लिए एगरी से लेकर non-agri market का पूरा update देने के लिए चले वक्त हो गया है अब यहाँ ही पर रुखने का अब यहां से हमारी से होगिर प्यंगा जुड़ेंगे और आप युकिटी market का पूरा action बताएंगे market मारती में आज हमारे साथ खास मेमान होंगे सुशान भंसाली होंगे हमारे साथ CEO of Ambit Assets Management सुशान वेलकुम प्लेजर तो हावियों दो शो काफे समय के बाद आप से बात हो रही है काफी इंटरिस्टिंग आपका एक newsletter भी मिला क्योंकि आप Mid Cap Small Cap को काटेगोरिकली कावर भी करते हैं इसकी कुछ observation जो अपने viewers को भी बताएं और फिर आपका भी view समना चाहेंगे कि Rally Small Cap Index में जो है वो मीनिंगफुली चौथे साल में आप कहने हैं करेक्ट होती है और returns flat हो जाते हैं 4th तिल 6th year और हम हम 3rd year में हैं तो हम इससे क्या माईने लेके चलें जिस तरह का एक euphoria एक जो move exuberance आपको midcap पर small cap space में देखने को बली 2023 में क्या आप 2024 में थोड़ी थम सकती है थेंक्स विंका चोटो बलाने के लिए धन्यवाद और जिससाब से आप बता रहे थे small caps 2020 में काफी अच्छा रेली आई थी और हमने जो analysis किया उसमें typically हमने देखा है कि 3-4 साल के बाद next 2-3 साल की small caps में return काफी flat हो जाते हैं कि अगर basis पे अच्छे दिखते हैं returns बट फिर भी 2-3 साल इंवेस्टर्स भीना पैसा कमाएं small caps में इंवेस्टर्स रहते हैं now history repeat करेगे और नहीं करेगे हमें नहीं पता but हमने एक और analysis किया इस बार कि how are the companies doing in this rally in this cycle और हमने देखा कि जो small cap companies है उन्होंने काफी deliverage किया है इस लास्ट चार साल में तो FI 17 से FI 20 देखने और उसके बाद में अगर देखें तो जो corporate balance sheet से small cap companies की काफी ज्यादा delivered हुई है जो net 1.4 टाइम्स leverage रहती थी इन सब small cap companies की nifty small cap index की बात करें हम अगर तो वो घटकर तकरीबन 0.2, 0.3 पर आ गई है विच मेंज यह जो सारी small cap companies है index की वो net cash की तरफ अगरा सरह हो रही है दूसरा हमने एक और रुजान देखा कि जो revenue growth है small cap companies की जो तकरीबन 16% रही है लास्ट चार सालों FI 20 से FI 23 के बीच में वो काफी अच्छी रही है 16% पर बट जो capx है उन companies में वो सिर्फ 9% रहा है तो एक तरफ capx कम हुआ है और दूसरी तरफ cash balance sheet में बड़ा है या debt कम हुई है तो यह एक I would say surrounding योग कहा जाएगा जहां पर next एक दो साल में हमको काफी capx दिखता है इस segment में और capx should lead the growth back for the next rally as such तो जहां पर तक्रीमन तीन है चार साल के बाद historically small capx में पैसा नहीं बने है निवे शुकर के लिए हमें लगता है इस बार यह rally थोड़ी ज़्यादा चलेगी हम चौत्रे साल में है rally के शायद भी थोड़ी और लंबी चलेगी हम सुशान्त हम उम्मीद भी यह करते है कि rally थोड़ा लंबी चले और आप जिनको अच्छे से wealth create करनी पड़ी है और करना चाहते है वो जरूर करें एक चीज में आपकी holdings को चेक कर रहा था आपके पास holdings में पी आई रीजन गिनवा सकते कि क्यों आप specialty chemicals पे इतने बुलिश हो बिल्कुल जो स्टोरी चंड़ी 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 है लाग साथ साल से चाहिना पना स्वन वाला जो स्टोरी हुआ है जहां पर बहुत सारे इंडिन manufacturers ने capacity भी बहुत जादा बड़ाई है उन्होंने नए products लेके आये है global market में supply करने के लिए एक तो यह story है दूसा story है import substitution की और हर टाइप के place है इस sector में इंडिया में अभी जो पहले वाला है जिसमें export काफी बढ़ रहा है इंडियन companies का China plus one strategy में जहां global जो innovators है वो अपना supply chain को काफी secular करना चाहते है एक country या एक geography के बरौसा नहीं रहना चाहते है उसमें इंडिया ने काफी इनाम कमाया है और यह थलता रहेगा काफी capex हो आई sector में तो इसलिए हम उस पर bullish है दूसरा जो import substitution वाला है उसमें अगर हम देखें के government काफी push कर रही है एक तो manufacturing के लिए जिससे job creation हो और दूसरा import substitution जिससे की जो हमारे dependency है global markets पर और डॉलर पर वो जितने हद तक कम हो सके इतना government का support है तो यह दौनों का mixture specialty chemical sectors में काफी unique है और इसलिए हम इस sector पे काफी bullish है okay all right quite interesting view in fact Sushant small cap space में in fact आपने जो 2-3 reason और जो आपकी इस report में find out कर पा रहे है वह यह की promoter holding भी in small cap companies में बढ़ रही है तो कौन से ऐसे sector specially है क्योंकि कई सारे spaces आपने जो highlight भी किया small cap sectors में polygopolistic भी है इस nature में यानि उनके पास एक dominance share रहेगा organized market में बिलकुल तो यह और नया trend हमने देखा है कि small cap companies historically जब तेजिया आती तो promoter holding रादर कम हो जाती थी but last 35 साल में हमने देखा है कि promoter holding धिमे धिमे करके बढ़ रही है इसके दो माहिने हो सकते है एक यह कि small cap index में companies नहीं नहीं एड हो रही है जिन में promoters holding ज़्यादा है और दूसरा है कि promoters अपनी ownership को बढ़ा रहे है अपनी कम्टियों में दौनों trends अविलेबल हैं दौनों ही त अपनी holding बढ़ा है और दूसरा कि जो नए IPOs आ रहे है उसमें promoter ownership ज़्यादा है और वो small cap index में add हो रही है फ्रम आ परस्पेक्टिव जिस sectors पे हमें अच्छा bullishness लग रहा है जहां पे oligopoly का nature है industry का उसमें काफी छोटी सारी industries है especially small cap site में जैसे luggage है specialty chemicals में कुछ products है या फिर tableware है ऐसी बहुत सारी sector से जो अभी बहुत चोटे हैं और आज से 15 साल पहले बहुत ही चोटे थे और हमें लगता है कि आज से 10 साल बाद जब इंडिया 10 trillion dollar economic की तरफ अगरसर हो रहा होगा in 1930s में उसमें कुछ चोटे sector से जहां पर सिर्फ दो या तीन जो 80-90% market share रखते हैं revenue और profit pool दोनों का वो sector काफी बड़े हो जाएंगी और वहाँ पे investors को पैसा बनाने के लिए बहुत opportunity मिलेगी यह ऐसा हमारा मनना है सुशान्त यह आपने बहुत अच्छी differentiated report और view निकाला है और यह industry leaders irrespective of small cap अगर industry leaders से bet किया जाए तो out to form हो सकता है लेकि जो आपने promoter shareholding वाली बात कही है मैं खुद भी data देख रहा था कि promoter buying अपनी ओन companies में वो 14 साल के lowest levels पर आ गई है क्या यह एक तरह का indication है कि बजार में value ढूंडना difficult हो रहा है कि promoter खुद भी बहुत कम और बहुत चुनिंदा promoters भी अपने companies में अपना stick बढ़ा रहे हैं बिल्कुल सही है और जैसे आपसे share prices भागे है उस normally हमने देखा है historically कि promoters अपने companies में shareholding तभी बढ़ाते हैं जब उन्हें बहुत ज्यादा value नजर आती है जो अभी right now काफी कम sectors में और companies में हमने देखा है last 3-6 में में ज्यादा तर हमने देखा है कि in fact 2023 एक बड़ा साल के र गहराई सैधियन करें तो उसमें priority players जो है उन्होंने सबसे ज़्यादा selling की है compared to promoters I think काफी कम किया है mostly priority players जिन्होंने जो आजकल public market से काफी active हो गए है उन लोगोंने काफी block rates किये हैं और institutional investors को mutual fund insurance companies या फिर इवन HNI को काफी अपना जो stake है वो बेचा है सुशान्त मैं small cap जो universe है और आपके जो small companies के portfolio है उनकी earnings पर जानना चाहता हूँ आपकी खुद की हिस्से में जो portfolio is small cap उसकी earnings growth किस तरह की नजार आती है और versus that वो क्या valuation blended पे वो portfolio अभी से मिल रहा है जो earning growth है हमारे portfolios की वो करीबन 19 से 23% का हमारा weighted average आ रहा है हमारे portfolio में earning growth for FI 25 and FI 26 और यह small cap company जो हमारे portfolio में at least 1.1, 1.2 times back पे मिल रही है विच मींस कि अगर earning growth 20% है तो वो 22 से 23 time P ratio पे हमें आज के price आज के prices पे यह हमारा ratio देखेंगा अच्छा कर सकते हैं बैंक से जो हम ट्रेंड देख रहे हैं उसमें sales growth धिमेदी में कम हो रही है but profit growth काफी अच्छे आ रही है because of margin expansion 2023 में जो first half में commodity prices बड़े थे वो second half में काफी distillate हुए है इस वज़े से margin expansion काफी आ रहा है across the sectors और उसमें profitability अक्रिबन जो Q2 के levels है अच्छे की हमको लग रही है but sales growth काफी sectors में हमने downtrend देखा है और इसी को हम watch करेंगे in territory results कि कौन सी companies है जो अभी भी sales growth momentum continue कर पा रही है अभी तक तो सिर्फ कुछ चुनिंदा IT और banks के result आये जहां पर हमें at least IT में जो results आये है उसमें investors I think काफी downtrend देख रहे थे उतने बुरे results नहीं आये तो काफी from investor confidence perspective काफी ठीक results आये और इसी विए से हमने देखा है कि IT sector में काफी खरीदारी भी हुई investors की going forward in Q3 जो राश्ट उदक sector से जहां पर results आएंगे हम keenly watch करेंगे manufacturing में domestic side में consumption related दिवाली इस बार Q2 में थी जिसमें पिछले साल Q2 में थी दिवाली तो वो एक काफी फरक पड़ता है कि दिवाली पे sales कैसी नहीं in sectors में हम keenly watch करेंगे हमारे channel check suggest कर रह बढ़िया नहीं थी प्रिशले साल के मोगाबले सो थोड़ा हमें reflection दिखेंगा उसका but because of change in quarter it will be very difficult I think the way हम उसको analyze करेंगे Q2 और Q3 को मिला कर हम हमारे company's के results को देखेंगे because of the shift in festival सुशान्त आपने ये बात कही कि पिछले दो quarters में हमने देखा कि revenue growth उत्ती तेज नहीं रही in fact कुछ companies में देखी और कहीं तो flat growth भी थी अगर हम आगे जाते हुए देखते हैं कि जो चाइना US का slowdown है global slowdown का थोड़ा असर हमारे economy भी होता है हमने पिछले quarter 7.6% किया अगर वो अनि बिलकुल in fact that's the biggest risk in our assumption कि जो दो quarter से हमको दिख रहा है तो अगर revenue growth ही चली गई तो जो margin expansion profit अभी भी दिख रहा है वो एक या दो quarter में काफी नीचे आ जाएगा और यही सबसे बड़ी risk लग रही है हमको जिसमें हम keenly watch कर रहे है और differentiate कर रहे कि कौन सी companies अभी भी sales momentum करेगी ओर राइट सुषांत बहुत बहुत शुक्रिया आप समय देने के लिए और यह सारे insights हमारे साथ share करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका बाजार पर लोटते हैं कोई significant recovery की यहां पर science तो नहीं दिख रहा है इंफाक जो थोड़ी से recover हुई थी market वो थोड़ second half of the day में later in the day क्या कोई और further recovery दिखती है या बाजार ऐसे consolidate करेंगे हम तीनों को दीजे इजाज़त मुझे अरजे और निंपी को और सारे experts का बहुत बहुत शुक्रिया जो समय दिया उन्होंने आज सारी trading strategy हमारे वीवस के तार डिसकास दी पगातारी इटीना स्वदेश उपर अपडेश मक्तना पीट्स जारिए झाल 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 आल झाल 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 आल झाल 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 2-0 झाल झाल हो सकता है वह आप सारा काउंट कर लो आपका दो से धाई परसेंट का गेन फिर से खड़ा है और मैंने आपको कई बार बता है कि इस कारक्रम के जरीए आपको किसी एक फंड मेनेजर से ज़्यादा रिटरंस देने की कैपेसिटी इश्यो की है क्योंकि हमार पास एक नहीं पां लगी रहे हो इस टाइम पे आपने एक फड़ा हिंट तो किया ही था कि बाजार तूट सकता है क्या बाजार इतनी बुरी तरह से तूट जाएगा आपको भी आइडिया था क्या कि एक ही दिन में ठारा सो पांट बैंक निफ्टी को देने पड़ जाएंगे यह तो मैं को जे रोज देखते हैं वाइटल्स उसमें ऐसा कुछ बहुत खराब तो नहीं दिख रहा था निफ्टी जो हिसाब से ओवर बाट था जो हिसाब से हमने देखा कि एक वीक पहले यानि कि पिछले वीक हमने हजार पॉइंट निफ्टी में करेक्शन आने का व्यू दिया था और बताया था कि आप भले शॉट पंदो लेकिन कौशियस हो जाओ यहांपर और अब देखिए आज वह फाइनली प्ले आउट होते हुए दिख रहा है निफ्टी चार्सों पॉइंट डाउन और जो इसाब से बैंक निफ्टी में हमने बीटिंग देखी है बहुत ही जबर्दस रही है यह करेक्शन अब बड़ा कॉशन यह है कि यहां पे सपोर्ट ल 21,580 का यह हमारी 20 दिन की EMA है 20 दिन की EMA हमने एक भी बार नहीं तोड़ी है जब से हमने पॉजिटिव क्रॉसवर देखा था 10 नवंबर को तो 10 नवंबर के बाद 20 दिन की बूइंग आवरेश तूटी नहीं है पहली बार हम यह आवरेश को आज शो सकता है आज के सशन में टेस्ट कर दे 21,580 अगर यह लेवल टूट जाता है तो इंट्रडे में भी मुझे लगता है कि प्रक्चर जो है मार्केट का खराब हो जाएगा और निफ्टी में तकरीवन आपको 21,000 के सब बीचे में देखने मिलेगे तो थोड़ा इफ और बट है क्यूंकि एक क्रूशल सपोर्ट है काफी हफ्तों से हमने इस सपोर्ट को तोड़ा नहीं है तो कॉशन स्टांस क्लिरली आपर बनाके रखें और समझो अगर रिकवरी आती है सेकेंड आफ में अगर हम 2700 कैसे करके संभाल जाते है तो मुझे लगता है वापस बाउंस पैक आएगा वापस 22,000 का ल 2700 का सपोर्ट बहुत ही important हो जाता है यह पूरे structure के लिए ठीक है आपने बहुत अच्छे से सरसारी बात को बता दिया इसमें कुछ add-on करनी के लिए है नहीं लेकिन एक point में आपको सिर्फ थोड़ा से याद दिला दू 21,700,800 एक टाइम पर resistance हुआ करते थे market इसको पार नही closing दी थी फिर सोंबार आके 22,000 हो गया आपने उसको भी notice किया होगा और market के अंदर gap कहे जाते हैं कि भरने के लिए जरूर आते हैं तो इस दोनों gap को market ने जल्दी से भर लिया यानि कि जहां से हम चले थे दो तिन दिन के gap पे हम वहीं वापिस lot आए हैं इसलिए सर आपको 21, कि सासों की importance बता रहे हैं यह resistance to support, support to resistance में बहुत जल्दी अल्दी convert हो रहा है लेवल तो 21,000 के उपर आज का दिन तो watch करना होगा, खराब होने पर या उपर आने पर recovery और और weakness के लिए आपको prepare होना ही होगा, सर बैंक निफ्टी पे है कुछ ऐसा important बताने के लिए? बैंक निफ्टी का structure ज़्यादा कराब होगा है, in fact 50 दिन का moving average है यह भी यहाँ पर breach हो गया, तो मुझे रखता है बैंक निफ्टी में pain extend होता होगा, दीखेगा, वो सकता है आज हम intra day में काफी heavily sold off है, तो एक bounce back यहाँ पर आ जाए, लेकिन structurally 47,000 के नीचे बैंक निफ्टी बैंक निफ्टी के अंदर sell on rise की रंडिती रखने चाहिए, और support जो है, जो major support है बैंक निफ्टी के अंदर, वो है 45,800, 45,700 की zone में, यहने के तकरीबर 500-600 point और भी यहाँ से correct होता होगा दीख सकता है, बैंक निफ्टी, जो की 100 दिन का exponential going average है इस index के लिए, तो sell on rise की रंडि यहाँ पर भारी होता होगा दिखेगा, ओके ठीक है, तो यह बैंक निफ्टी के लेवल्स भी हमने आपके स्क्रीन पर रख दिये, निफ्टी के लेवल्स अलड़ी किस सासों की importance बता दी, एक point में आपको और जोड़ देता हूँ, जो सुभी में आपको notice कराया था, कि पहल यह एक घंटे के बाद इंडिया विक्स ने धीरे धीरे बढ़ना शुरू किया, दस बजे के बाद, साले दस बजे के बाद, और अब यह बढ़कर करीब 11% उपर है, दिखाएए ज़रा फियर इंडिक्स इंडिया विक्स करीब अब 11% बढ़कर 15 के लेवल को पार कर चुका और फास्ट रिकवरी को भी ट्रिगर करा सकता है, इसलिए इंडिया विक्स का उपर आना जरूरी था, यह दो ही चीजों का सूचक होता है, फास्ट वालिटिटी का और दूसरा फियर का, दोनों अपने चरम पे लेके जा रहा है, करीब 10% की गेन के साथ, खेर रहनी हो, हम स मैक्स फानेशल है, दूसरा भी है, इन दोनों के अंदर आज खरिदा रही है, और इंसपार तो इसके मार्केट के अंदर फॉल किसी तरफ जा रहा हो, कैसे न जा रहा हो, इन दोनों शेर पर कोई ट्रेड बनता है, तो ज़रा बता दीजिए, आज शेर कम भी थे और जो मिल करने की रहे रहेगी, 203 का stop loss रहेगा, और हमें लगता है कि जो पिछले 7-8 session से यहाँ पर एक consolidation चल रहा था, फाइनली आज बहुत strong volumes के साथ और long build-up के साथ यहाँ पर breakout देखने को मिला है, तो BHL में buy की रणनीते रखी है, overall railway stocks में यह जो theme है, यह काफी positive है, और हमें लग ठीक है, BHL, सर, max financial को फिर छोड़ दे, वहाँ पर no trade, जी, अब लिगो, वहाँ पर no trade रहेगा, सिर्फ दोने से एक के साथ ही जाएगे, ठीक है, दोनों में से एक के साथ ही जाएंगे, BHL को चुन लिजे, सर के ओलड़ी ideation group में भी था यह, वह बता भी रहे थे, और साथ इस शेयर पर recommendation भी है, अच्छा सर, ideation group से बात ध्यान आई मिर को, मैं चलते शो में और public के बीच में आप बोल देता हूँ, मैं आपके साथ एक group के साथ जुड़ा हूँ था, शायर वो group आपने बंद कर दिया, ना जाने क्या हूँआ, अब वो मेरे पास आपका ideation वाला आत लीजेगा, दूसरा, अब जरा शॉट कवरिंग के दोस्तों हो दिया सर, एक है लूपिन और दूसरा है L&T Finance, एक बार राहूल जी न दोनों को जो रहर चेक कर लो आप, यहां तक लूपिन का सवाल है, और अब फार्मा मुझे लगता है, यहां पर अच्छा प्ले आउट करना चाहिए, फार्मा में व्यू पॉजिटिव है, लूपिन में मुझे लगता है कि फिलाल थोड़ा दबावा मूव जरूर है, इतना ब्राडर माकेट को देखते हैं, एकदम आउट अउट यहां पर तेजी तो नहीं हो रही है, लेकिन मुझे लगता है कि यहां पर 1420 का लेवल अगर क्रॉस होता है, तो एक बहतेरी मूव देखने को मिछ सकता है, तकरिवन 1500 लुपे तट, तो 1420 यहां पर आप में भी थोड़ी कॉन्टिटी बाइ करनी चाह सकते हैं, stop cross लगाई यह 1375 का spot के हिसाब से, और 1420 अगर क्रॉस होता है, तो एक अच्छा consolidation setup है, और साथी में defensive sector की तरह भी यहां पर फार्मा प्ले आउट होता हुआ है, दिख सकता है, जहां तक L&T finance की बात है, यहां पर भी setup ठीक है, बेसाब से overall यह stock अभी neutral है, like हमारे buy radar में आएगा, अगर इसमें 172 का level cross होता है, तो 172 को पर यहां पर buy activate होता है, और इसमें target जो रहेंगे, तकरीवन 180 तक के रहेंगे, stop loss आज के डेरो का रखना है, 164 का, दोलों में conditional trends है, अभी तक आउट एड़ी नहीं हुए, लेकिन दोलों के setup बैतरी में comparatively मुझ रखता है कि लूपिन में चलने के chances जबा है, ठीक है, सर हमने आपसे चार share पता की है, चार में से आपने तीन share को पास कर दिया, लेकिन दो के साथ condition भी डाली है, वो condition हमने आपके screen पे लिख दिया, L&T Finance की जैसे 172 के पार होने पर ही, यह सोधा trigger होगा नहीं तो ना माना जाए, और target ह 180 का, stop loss है 164 का, ठीक है, तो चार में से एक share हमारा गिर गया, वो है max financial, otherwise तीनों share सर ने पास की है, और आपको लेवल्स यहां पर बताती है, एक छोटा सा break लेते हैं, break के बाद मंदी वाले shares, राहुल जी के खुद के आइडिशन की, यानि कि खुद के intelligence के जो trading calls है, वो भी आपको बताएंगे, लेकिन एक छोटा सा break लेना होगा उससे पहले, हुआ सामाझाओ जोThat झाले कि खुद के लुद के लिए सामप्तार्राइक, वो भी आपको बताएंगे, दो जो जो जब ताएंगे, लेकिन एक लिए सामपादारा को जो भी मैं है, जो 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 आए कि खुद के लिए खुद आपको जो जोगांगे, इसकी बहाने हैं गवार झाल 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 आपको बेहतर तरीके से आपकी रणनीती बनाई जाए और स्टॉक्स फटाफट में हम स्टॉक्स और सेक्टर का पूरा स्कैन करते हैं एक एक स्टॉक्स पर हम बातचीत करते हैं जहां एक्षन होता है और इसके साथी कई खास सेग्मेंट भी आपके लिए लेकर आते हैं हो ज खोड़ी देरी यानि एक बज़ करते हैं 35 मिनट पर ट्रेट का चौका हम आपके लिए लेकर आएंगे जहां पर बेटरीन ट्रेडिंग आइडियाज आपको दिय जाएंगे। अब नज़र डालते हैं बाजार की बड़ी बातों पर और आज HDFC बैंक ने मूड बिगारने का काम किया निफ्टी 21,650 के भी नीचे आचुका है और बैंक निफ्टी में करीब 900 की गिरावट यहां पर देखने को मिल रही है 26,300 के नीचे आचुका है बैंक निफ्टी FMCG, Metal, Realty और Farmer शेरों में आज भारी गिरावट है वहीं मीडिया, IT और इंशुरेंस शेरों में खरदारी देखने को मिल रही है लेकिन वहीं दूसरे तरफ मिडियाप शेरों में काफी अच्छा आक्शन है, IEX से चार से आट परसेंट नीचे इसवक्त कारुबार कर रहे है तो यह है बाजार की अभी तक की बड़ी बातें और हम देख रहे हैं कि मार्केट में कमजूरी हावी है और प्रेशर बना रहा है बैंक निफ्टी, 800 अंक नीचे इस वक्त कारुबार कर रहा है और आज हम देख रहे हैं कि HDFC बैंक ही है जो की आज दबाव बना रहा है और उसके अलावा जो बड़े दिगट बैंकिंग स्टॉक्स हैं HDFC बैंक, KOTAK महिंदरा बैंक, ICI-ICI बैंक, AXIS बैंक, सभी में वीक्नेस देखने को मिल रही है तीन से चार परसंट की गिरावट महा पर भी है तीन के निशे सरपर सारे के सारे बैंक कारोबार कर रहे हैं तो बैंक की शेरों में तो काफी प्रेशर है नतीजे थोड़े अनुमान से कमजोर आए आगे के लिए भी कंसरन है और इस वज़े से हम देखने है कि वो जो एफेक्ट है वो बाकी बैंकिंग स्टॉक्स में भी आज देखने को मिल रहा है लेकिन महीं दूसरे तरफ अगर चड़ने वाले शेरों की बात करेंगे तो SBI लाइफ इस वक्त 2% उपर है और IT शेरों ने थोड़ा बाजार को समालने का काम किया क्योंकि कुछ IT कंप्टियों के नतीजे आए मिडकाप स्पेसे नतीजे अच्छे थे जिसके वज़े से हम देख रहे हैं कि IT शेर आज बाजार को थोड़ा समालने का काम कर रहे है Advanced Declin Ratio में भी देखेंगे तो आज Mid Cap शेरों में भी दबाव है जादतर स्टॉक्स आज लाल निशान में ही कारूबार कर रहे है Nifty का मौझूदा सर अगर हम देखें तो 400 अंकूट की गिरावट है इस वक्त और 21600 के पास कारूबार कर रहा है Nifty चलिए अब Expert को भी शामिल करते हैं और उनसे समझेंगे कि इस बाजार में अब Traders निवेशक क्या करें कहां पर मौके दिखाई दे रहे हैं यह भी हम समझने के कोशिश करेंगे हमारे साथ Market Expert पर रवी सिंग मौजूद हैं और कोटक सेक्यूरिटी से अमोल आटवले भी हमारे साथ जोड़ चुके हैं आप दुनों का इबाबा स्वागत है शोपर अमोल सबसे पहले आपसे समझना चाहेंगे गूर आफ्टर नून तो काफी ज़्यादा कमजोर है आज बाजार और क्लिरली आज बैंकिंग स्टॉक्स दबाव बना रहे हैं तो इस बाजार में ट्रीडर्स क्या कर रहे हैं नीचे की तरफ आप एहम सपोर्ट लेवल स्कान निकल कर आ रहे हैं मार्किट के लिए पूजा जी नमस्तिया आफिंग सुबह जो गैप डाउन हुआ था मार्किट एफ्टी बैंक ने तोड़ा सा प्राइवेट बैंक का सेंटिमेंट खराब किया था एक रिकवरी आ रहे थी बट अगें उसमें एक सेल आफ में ही कनवर्ट हो गया है और अभी नियर टू डे के लोईस लेवल पे चल रहा है बैंक निफ्टी अगर हम देखते हैं तो एक 50-day simple moving average के एसपास अभी बैंक निफ्टी ट्रेड हो रहा है मेरे खाल से काफी टेक्शर भी की है बट ओवर्सोल्ड हुआ है इंट्राडे में इंडेक्स भी 400 पॉइंट का क्रेक्शन हो चुका है तो बैंक निफ्टी के लिए मैं लेवल देखोंगा 46,200 का वहां से एक pullback आ सकता है बट रिवर्सल नहीं है और इंडेक्स के लिए अगर मैं देखता हूँ तो इंडेक्स भी 20-day simple moving average के एसपास अभी ट्रेड हो रहा है बिल्कुल तो ये है नजरिया फिल्हाल इंडेक्स पर अमूल जी का यहां पर आपको नजर रखनी है महराल बढ़ते आगे और अपना पहला खास सेग्मेंट आपके लिए लेकर आते हैं और ये है ट्रेड का चौका और सबसे पहले रवी आपके पास आएंगे गुड आफ्टरनून बताइए इस बाजार में क्या आपकी रणनीती होगी गुड आफ्टरनून प्रिशान जी देखे इस समय तो मार्केट में सब तरह पैनिक है और उसकी वज़े से थुला सा ट्रेडर को समल के ट्रेड करना चाहिए लेकिन फिर भी एक स्टॉक यहां पर बाई के लिए है वो है PTC इंडिया 202 के पास इसको बाई किया जा सकता है अपसाइट टार्गेट देखे तो 215 रुपय का और स्टॉप लॉस देखे तो 197 का चाहट स्टॉक्चर अच्छा दिख रहा है तो इंफोसित यहां पर करेंट लेवल पर सल करके चल सकते हैं टार्गेट होगा 1600 रुपय का स्टॉप लॉस होगा पीटीसी इदिया पर भी यहां पर खरदारी की सला रवी की तरफ से अमूल आप कहां पर ट्रेट की मौके देख रहे है जी मुझे तिंक ओवरॉल मार्केट में शॉर्ट टेक्शर है बट रिस्टू रिवार्ड के इसाब से में में शॉर्ट पे नहीं जा रहा हूँ मुझे लग रहा है कि अगर बाउंस ब्या काता है तो इसमें आईटी और जो फ्रन्ट लाइन स्टॉक के वो कॉंट्रिविट करेंगे अम एक TCS के साथ जाना चाहूंगा बाइंग साइड पे 3880 के असपास चल रहा है 4000 के टार्गेट्स निकल के आ रहे है और स्टॉप लॉ चार्ट पे बुलिश फॉरमेशन है वो इंटाक्ट है तो अगर मार्केट में बाउंस बैक आता है तो यह स्टॉप में अक्टिविटी बड़ सकते है बड़ स्टॉप लॉस स्टॉप लॉस इंट्रिक्ली फॉलो करें क्योंकि चुननना हम देख रहे हैं मिट कैप स्टॉप में भी अच्छा आक्शन है इसमें रवी आप सला दीजिए परसिस्टेंट पे यहां पर भी अच्छी तीजिए क्या को ट्रेडर लेनी की सला देंगे कि परसिस्टेंट सिस्टम बिल्कुल यहां पर पुरा सा अप्वार्ड मोमेंटम देखने को मिला है सेवन थाउजन सेवन अंडड़ फॉर्टी फाइफ का एक जो है वो टॉप बनाता हूँगा नजर आया इंट्राडे पे लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि यहां से इसमें कि थोड़ी सी मनाफ़ा उसली आ सकती है तो अगर बाइं मोमेंटम के लिए देख रहा है तो मुझे लगता है कि 7650 के आसपास यानि 50 रुपे के करेक्शन पे बाइ के लिए अच्छा होगा तो थोड़ा सा वेट अन वाच की पाल सी रखनी जाए प्रेश ट्रेट अभी ले पर्मिती परसिस्टेंट पर फिलहाल बनती हुई लेवल्स कहां वाच करने हैं वो भी आपको रवी जी ने बताती है जरा फोकस करेंगे पावर स्टॉक्स पे और क्या ये जो दबाव आज नजर आया है जिसका असर पावर स्टॉक्स पे भी नजर आ रहा है आरीसी पी टाटा पावर ये तो चार मैंने नाम लिए अगर कहीं और भी आपकी नजर है तो प्लीज उस पे भी राया दें अगर हम देखते हैं तो एक बड़े रैली के बात थोड़ा रेंज बाउंड टेक्शर है बट ओवर आल जैसे कि में बोल्टाव कि मार्केट टेक्शर वीक साइड पर है और वो एक्स्टेंड होता जा रहा है तो मुझे लगता है कही न कहीं ही ये फोड़ा और पॉस ले सक अगर हम देखते हैं तो मार्केट अगर रिवर्स होता है तो ही ये सिक्टर में वापस जाना चाहिए बिलकुल तो ये नजरिया फिलहाल जो पाउर स्टॉक्स हैं उस पर और चूकी आम तोर पे बहुत सारे लोग करेक्शन का इंतजार कर रहे थे तो उनके लिए बहुत जरूरी था कि एक राय जो हैं हमारे एक्सपर्ट की और से सामड़े आए लेकिन कमजोर बाजार में भी तेजी जहां पर है और जहां कि तेजी थमने का नाम नहीं ले रही वो हैं रेल्वे स्टॉक्स हम देख रहे हैं आरवी एनल आई रफसी इरकॉन इस दबाव भरे बाजार में भी लगातार बेहतर करते हुए नसर आ रहें रवी रेल्वे स्टॉक्स तो जैसे पीछे बुर बाट से दिखाई देती है लेकिन जब फंडामेंटल की तरफ देखते हैं तो मुझे लगता है कि बजट की स्ट्टेशन है लेकिन उसका एक जो है वो इस्ट्रक्चर यहां पर कॉस्टी गोटा हुआ नजराना है दुबारा इंट्री के लिए अगर देखते हैं तो मुझे लगता है वापिस 215-220 के आज़ पास तरके मौपे मिलेंगे सेम विद धा IRFC 150 के टारगेट पे थोड़ी profit booking कर लेनी चाहिए लोवर साइड पे वापिस 130-130 के आज़ पास के levels मिलके तो देखा जा सकता है इसे तरीकर से IRFCON के लेकर हैं तो 206 चल रहा है थोड़ा सा ये shorter period view मैं आपको बता रहा हूँ जो trading के लोग लहाज से यूज करते हैं या फिर थोड़ा profit booking देखनी चाहिए तो वापिस से 185 रुपए तक आ सकता है 206-210 के बीच में इसे profit booking करनी चाहिए राइट्स की बात कर ले तो वो भी थोड़ा सा profit booking करके 480 जास पास के लेवल बिखा सकता लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि trend डाउन है trend अप है लेकिन fresh buyer के लिए dip पे मौका जो मैंने levels बताए हैं और जो खात और से जो लोगों ने positionally hold कर रखा हूँ के लिए तो अच्छा ही है यहां से भी अभी 5-7% तक के चलने के असार दिखाई देंगे लेकिन market है market पे समय समय पे profit थोड़ी book करते रहना चाहिए मुनाफ़ा उस विली करती रहने चाहिए इससे की आपका profit lock हो सकते clearly इस वक्त हम देख रहे हैं कि नतीजों का ही impact है आज पूरे बाजार में SGFC bank के कमजोर नतीजे पूरा का पूरा banking शेरो पर इसका असर दिख रहा है IT stocks में चुनिंदा नंबर्स अच्छे हैं और ऐसा एक सेक्टर है insurance यहां पर भी ICIC Lombard के नतीजे आए और नतीजे अच्छे थे मुनाफ़े में करी 22% की बढ़त देखने को मिली company के नतीजों में और इस पर जैसे हम देख रहे हैं कि जो दूसरे insurance stocks हैं वहां पर भी आज अच्छी तेजी है SGFC life उपर है SBI life अभी का top gainer है nifty का वहां पर अच्छी तेजी देखने को मिल रही है max financials जैसे stock साथ चल रहे है ICSR Lombard 7% उपर है नतीजों के बाद तो insurance यह जो पूरा pack है वहां पर भी काफी अच्छी तेजी इस वाथ देखने को मिल रही है अमूल क्या व्यू बन रहा है आपका insurance companies में और कोई company आपको इस तरू पर अच्छी लग रही है भी भी लेने के लिए यह पहले जब market में rally हुआ था उसमें इतना contribution नहीं था आज एक definitely एक rally हुआ है ICSRJ में तो 7% का हुआ है बट कही न कही यह texture बता रहे कि यह pullback ज़्यादा लग रहा है reversal से ज़्यादा तो मैं थोड़ा wait and watch पे रहूंगा बट अगर मैं choose करना चाहता हूँ तो frontline stock पे ही रहूंगा क्योंकि SBI Life का formation काफी promising है higher bottom हुआ है 50 day simple moving average के आस पास चल रहा है तो मुझे लगता है कि इसके लिए 1410 और 1400 यह दोनों important level रहेंगे बट स्टिल overall texture बता रहे कि यह pullback ही है तो थोड़ा wait and watch करके ही उसमें buying side पे ट्रेड लेना चाहिए तो यह है सरा इंशन stocks पर रवी capital global कैसा लग रहा है आपको stock 8% उपर है आज भी कल भी यहाँ पर stock में 13% की तेजी यह देखने को मिले थी तो दो दुनों भी stock almost almost 20% तक चल चुका है शांदार तेजी insurance platform में भी अब company के जल्दी develop करने की योजना और काफी diversify portfolio है company का कैसे लगती आपको यह company fundamentally भी बताएए और current situation में क्या करे ने भी शेक और ट्रीडर्स इस टॉक में देखे financing, leasing और renting में यह company है और इस समय अगर देखा जाए तो एक अच्छा कासा momentum यहाँ पर generate हुआ है और अभी वैसे देखा जाए तो overall fundamental structure भी यहाँ पर ठीक है लेकिन मुझे लगता है कि एक बाट इसमें ट्रेडिंग के point of view से या investment point of view से देखते हैं तो आपको 1250 तक के लक्ष इसमें देखने को मिल सकते हैं कि मोमेंटम में वो काफी strong है तो fresh buyer के लिए भी यहाँ पर एक opportunity है 950 के stop loss से इसमें बाइस अक्षिट लना भी है 1250 के लिए मुझे लगता है कि काफी अच्छे पैटर्स यहां पर बंडर उसका फाइदा मिले ठीक है तो यह राय कैपरी गुबल पर आती हुई इस वक्त रवी जी की तरफ से चलिए बढ़ते आगया और लेकर आते हैं एक और खास सेग्मेंट option का champion और हमारे साथ जोड़ गए है 5PESA.com के रुचित जैन जी रुचित गुड आफटरनून बताइए आज option की रणनीती क्या होनी चाहिए नमस्ते बेरी गुड आफटरनून मारकेट से करेक्टिव फेज में है तो मेरी option की रणनीती भी एक stock specific bearish strategy है और वो strategy है UPL के उपर आइडली हम देख रहे कि जब मारकेट्स में पेजी का फेज था उस तैंपे भी यह stock एक बड़ा underperformer रहा था और जनरली जब ऐसे phases आते तो corrective phases आते तो जो underperformers है उनमें selling pressure थोड़ा जाधा रहता है तो इसलिए UPL में एक bear put spread की strategy में SLA दूँगा यहाँ पर 550 का put option खरीदारी करे और सामने 530 का थोड़ा से दूर का strike price का put option selling भी करे ताकि net premium outflow कम हो जाए तो 550 put buy करे और 530 put sell करे 5.5 का net net premium outflow होगा जिसके ओपर 2 का stop loss लगाना है और 11.11 के targets अगर यह stock में correction आदा है तो वो expect कर सकते हैं तो साड़े चार जार के लगबगा risk है और वो risk के सामने 7800 का potential profits है ठीक है तो रुचित जैन की option रणनीती आपके सामने बहुत बहुत शुक्रिया रुचित जी आपका इस आहम रणनीती के लिए UPL 550 की put आपको लेनी है और यहां पर हम आपको बता दें कि जो option की दुनिया है यहां पर नुकसान की गुंजाईश जादा होती है 90 फीजदी जोखिम यहां पर होता है नुकसान का इसलिए RBI का disclosure हम आपके सामने चला रहे हैं बहुत सोच समझ कर निवेश यहां पर आपको करना चाहिए और इस हिसाब से अगर हम देखें तो आपको हमेशा यह याद रखना चाहिए कि बहुत अगर आपकी तयारी है तो ही वाइदा बाजार में आप किसी तरह का ट्रेड लें चले बढ़ते आगे कुछ और एहम पहलों की और बाजार की और बढ़ते हैं अब जाहर सी बात है कि जिस तरह का बाजार में करेक्शन का यह फीज चल रहा है उसमें बहुत समहल कर कदम रखना है ऐसे में जरा सेक्टर्स को स्कैन करते हैं रवी इस तरह के बाजार में पहले तो ये बताएगे की आम तवर पे निवेशकों को क्या राय आपकी रहेगी, दूसरा ये कि अगर बड़े सेक्टर्स देखें खास्त तोर पे आटो, फार्मा, क्यामिकल, आईटी, क्या बाजार में इन बड़े सेक्टर्स में जो पहले से निवेशित हैं उन्हें बने रहना हैं या वाकई आप मांनते हैं कि थोड़ी सी स्ट्रेटजी में बदलाव किया वशक्ता है रवी अपने आपको जड़ा अन्म्यूट कर लें जी जी सॉरी देखें सबसे बड़ी बात है कि प्रशाद जी इस समय मार्केट का जैसा डिरेक्शन लो वैसी स्ट्रेटजी बनानी ज्यादा अच्छी होती और आपने बिल्कुल सही पॉइंट पे आपर बात करी है इस समय देखें मार्केट में प्रोफिट बुकिंग हावी है और थोड़ी प्रोफिट बुकिंग और गहरा सकती है गहराने का मतलब है कि जो अभी हम एक करेक्शन देख रहें ये तोड़ा और बढ़ता हुआ सा नजर आएगा हो सकता है आने वाले दिनों में हमें तीन से पांच position को quit करना शुरू कर दें थोड़ा सा profit book कर लें और dip का थोड़ा सा weight कर सकते हैं drip 57% 10% का अगर आता है तो भी अच्छा होगा फिर से आप partial entry कर सकते हैं और नहीं तो आप market में जो अभी uptrend है ये जो trend change होगा तो उसमें भी बहुत ज़ादा कोई बड़ा market यहां से upward momentum नहीं दिखाएगा तो आने वाले 15-20 दिनों के लिए अब आपने बहुत important बात के sector is specific देखेए मैंने अभी railway counter की बात की power की बात अभी दूसरी साइट से आपने पूछा उसमें भी काफ़े bullishness है PSU में अच्छे momentum मिल रहे है और banking की तरफ तो आज मुझे लगता है कि अभी 2-3 दिन bank में इंतिजार कर लें आपको यही SDFC यही ICIC यही AXIS यही COTEC आपको attraction दिखाना शुरू कर देंगे तो जो impact है वो बहुत बड़ा नहीं होगा तो shorter period का यह market का correction है तो dip पर buy की strategy रखिए आप कौन से counter focus करने है देखिए railway को तो number one पर रखिए second number पर आप यहां पर auto auxiliaries के जो counter है उनको आप focus कर सकते हैं defense के counter को focus कर सकते हैं और साथी banking में छोटे मजूले bank छोटे मजूले bank का मतलब है जैसे जो आपके 100 रुपए के नीचे हैं या फिर bank का बढ़ोदा है जो इस type के bank है मारास्ट्रा bank है इस type के bankों पे निवेश की रणीती अभी भी बनाने का काफी अच्छा मौका है तो मुझे लगता है कि market में ऐसी panic situation में panic मत करिए जरूरत नहीं है ऐसे panic होने की जो option trading कर रहे हैं या आपने जैसे अभी दिखाया की से भी ये कहता तो option trading वालों को तुमा डर्ट जरूर हो सकता है लेकिन मुझे लगता है market में जो delivery based buy करते हैं delivery के लिए positions लेते हैं उनको panic में इस तरह के दबाव भरानवव वो शायद उनके लिए नया नया हो तो ऐसे वक्त में उनको guide करना बड़ा आवशक है आप focus करेंगे स्टील सेक्टर पे टाटा स्टील जरा देखते हैं आज हम देख रहे हैं कि यहां पर भी pressure बरकरार है लगभग पॉने 3% की गिरावट यहां पर नजर आती हुई टाटा स्टील में वहीं देखें JSW स्टील में तो यहां पर भी लगभग 2% की गिरावट लगभग नजर आ रही है अमोल टाटा स्टील, JSW स्टील या स्टील पूरे सेग्मेंट से आपको अगर कोई रणनीती देनी हो तो प्लीज अगर अगर में टाटा स्टील या JSW स्टील का लिखता हूँ यहां पर एक टेकनिकल बाउंज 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 आ सकता है वेराज 810 के नीचे अगर जाता है तो थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर बढ़ेगा टाटा स्टील भी है अगर हम देखें तो एक सीमित डाइरे में स्टॉक चल रहा है अभी के लिए मुझे लगता है जब तक यह रेंज से बाहर नहीं निकलेगा स्टॉक में कोई बड़ा अक्टिविटी नहीं आ सकता लोवर साइड पे 132 एक इमिजेट सपोर्ट रहेगा और अगर साइड 137 एक इमिजेट रेजिस्टन्स रहेगा आमें बढ़े दिना हम ठीक है तो यह है सला मेटल स्टॉक पर अचली अब आगी बढ़ते हो रूप करते हैं हमारे अगले सेग्मेंट का व्याइपी शेर और हमारे साथ अविनाज गुरश कर जोड़ चुके हैं अविनाज जी थैंक इस समय देने के लिए बता यह आज का व्याइपी शेर कॉन्स होगा पुल्या आज का व्याइपी शेर एक फ्रेंट लाइन कंपनी है आज मार्केट बहुत वोलटाइल है तो मैंने टाटा मोटर्स चुना है और चुनने का मेन कारण है कि देखे इनके जो सारे बिजनेसेज है जैसे कि कमर्शल वेकल पैसेंजर कार और जेलर बिजनेस है तीनो यहां पर 40-45% का मार्केट शेर टाटा मोटर्स चुना है तो इस कौर्टर यहने तीसरे तिमाई तो काफी अच्छी रहेगी लेकिन आने वाला साल इनके लिए काफी अच्छा रहेगा मेरे क्याल से 800 रुपे का अभी करेंट प्राइस है अगर निवेशन यहां पर 6-12 मेने का टाइम फ्रेम स्पेंड करता है तो करीबन 1,050 का हमारा टागेट प्राइस रहेगा और मुझे लगता है कि ऐसे शेर आपको ऐसे वोलाटाल मारकेट में जरूर खरीदने चाहिए क्योंकि ऐसे कंपनी आपको ज्यादा स्टेबिलिटी देंगे और विजिबिलिटी और व 12 महीने की अवधी सकनी चाहिए तो 6-12 महीने की अवधी रखिए टाटा मोटर्स में एक हजार पचास की लक्षी के लिए थांकियो अवनाज जी आपका समय देनी के लिए तो आगे पड़ते हैं कुछ और स्टॉक्स पर चर्चा कर लेते हैं और आज हम देख रहे हैं कि कोचिंश शिप्यार्ड यह अपने रिकॉर्ड लेवल्स पर आज कारोबार कर रहा है अपने 52 वीक हाई पर आज ट्रेट कर रहा है इस पर हम चर्चा करेंगे लेकिन उसके पहले एक लेते छोड़ा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद कुछ शिपिंग कम्पनी और अन्य स्टॉक पर भी चर्चा करेंगे यह बजट दो हो जाग को भी रिकास की गारेंटेश प्रेसेंटेट बाइ फेडरिल बैंक यूर परफेक्ट बैंकिंग पार्टनर हर खबर हर खबर झाल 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 इसमें विकास तो बहुत हो रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है कमजोर नतीजों से SGFC बैंक का शेयर 7% तूटा, अनुमान से कम रही ब्याज से आए लिक्विडिटी कवरेज रेशियो को लेकर भी चिंता, नुवामा का रेटिंग डाउन ग्रेड, बाई से रेटिंग घटाने के साथ लक्षमे की कटाउती SGFC बैंक ने तोड़ा बाजार का होसला, निफ्टी करी 375 अंख तूट कर 21,650 के पास, बैंक निफ्टी 880 अंख से जादा लुड़का, निफ्टी बैंक के सभी 12 शेयर लाल निशान में नतीजों के बाद ICICI लोंबार्ड में अच्छे प्रतिशत का उच्छाल, प्रीमियम से आए 13,5% बढ़ी, लेकिन आए डिर गुनी होने के बावजूद ICICI सेक्यूरिटीज पर दबाब IT शेयरों से बाजार को सपोर्ट, अच्छे नतीजों के बाद L&T टेक में 0,5% की तेजी, TCS, कोफोर्ज और ECL टेक में भी 1% तकी बढ़ा कमजोर बाजार में भी रेलवेज शेयरों में रफ्तार, RVNL में करीब 4% की मजबूती, IRFC और IRCON भी 1-3% उपर LTI Mind Reoration Paints के नतीजे, आज Happiest Mind ICI से Prudential और Oracle Software के नतीजों पर भी रहेगी नज़र IX का शेयर 7% टूटा, उजावंत्री आरके सिंग ने खास बातचीत में हमसे कहा, मारकेट कप्लिंग लागू करेगी सरकार, अभी फिलहाल प्रावधानों पर विचार Medi Assist Healthcare के IPO में पैसा लगाने का अक्री मोका, तक चाल गुना से ज्यादा भरा 11111 करोड रूपे जुटायाने की योजना Every salaried person, we expect the tax for the salaried people should be reduced Government reduces some taxes on petrol and petroleum products, even international remittance should be decreased or even the long term capital gains We have seen lots of development in the past year, so we are expecting the same or maybe more to happen हमारे घर में रोज शाम को आराम से बैट के पूरा परिवार खा सके, इस तरीके के हमको बज़ोग चाहिए Presented by Federal Bank, your perfect banking partner स्वागत है आपका ब्रेक के बाद और इस वक्त आपको बता दे हमारे साथ एक खास expert relations आप भी जुड़ गएं उनको शोबे शामिल करते हैं लेकिन बाजार पर एक अगर निकाह हटा लें तो बाजार पर दबाव लगातार बरकरार और इन सब के बीच में हम देख रहे हैं कि बैंक निफ्टी में भी प्रेशर साफ तोर पर नजर आ रहा है आज जगर हम advanced decline ratio को देखे तो इस वक्त 690 के करीब ऐसे stocks हैं जिन पर प्रेशर बना हुआ है और 1600 के उपर ऐसे stocks हैं जो की 690 ऐसे हैं जहां पर बस हरियाली नजर आ रही है जब की 1600 से उपर stocks हैं जहां पर प्रेशर साफ तोर पर नजर आ रहा है इस सब के बीच में जो थोड़ी बहुत तेजी है वो आपको SBI Life, HCL Tech, Apollo Hospital, Tata Consumer, TCS जैसे stocks पे नजर आ रही है टाइटन, LTI Mine Tree जैसा हमने IT stocks के बारे में बताया यहां पर जो है वो इस वक्त हलकी तेजी नजर आ रही है तीन परसेंट नीचे, Axis Bank पे भी लगभग पॉने तीन परसेंट की प्रेशर यहां पर बनता हुआ चलिए निलेज जी को शामिल करते है निलेज जी, बाजार पर अपना सबते पहले वियू दीजे बिल्कु देखिए आज जो दबाव देखने को मिल रहा है वो देखके यही लग रहा है कि यहां पर बिक्वाली का दबाव और गहरा सकता है Bank Nifty जो एक pain point रहा है आज के session में एक बड़ी किरावाट Bank Nifty में देखने को मिल रही है और charge structure यहां पे काफी खासा खराब हो चुके है एक attempt होगा यहां पे जो 4th of December को एक बड़ी gap up opening होई थी तो वो एक gap area को फिल करने का attempt यहां पे बैंक Nifty करता हो नजर आ सकता है तो यहां से another 500 to 700 point की जगह Bank Nifty में है 45,600 तक का support यहां पे नजर आ रहा है तो यहां पे अभी भी 500 से 700 point की और जगह है निशले सर उपर तो कोई भी fresh खरिजारी करने से फिलाल के लिए परेश करना चाहिए weakness और यहां पे हमें आती जर आ सकती है कोई भी pullback अगर मिलता है तब वहां पे sell की position बनाई जा सकती है 46,600 के उपर अगर निकलता है तब वहां पे इसे review कर सकते हैं जी साबसे volatility index में 10% का jump देखने को मिला है clearly cause of concerns यहां पे going forward हमें देखने को मिलेंगे और 15 के आसपास volatility index पहुँच चुका है nifty के अगर हम बात करें तो 21,600 यह 21 day moving average का support है साथी का derivative data भी देखे तो 21,600 में कापी अच्छी put writing हमें देखने को मिल रही है अगर 21,600 के level भी breach हो जाते हैं लिश्टेज तर उपर तब यहां पर भी हमें दबाव देखने को मिलेगा और 2400, 2300 तक के level nifty spot में दिखाते है तो clearly यहां पर stock specific action पर focus करके जल सकते हैं इंडेक्स specific फिलाल हमें और गिरावट यहां पर नजर आ लिए ठीक है तो यह है सलाम बाजार और इंडेक्स पर लेकिन ब्रेक में जाने से पहले हम कुछ info और shipping company के बारे में चर्चा कर रहे थे और coaching shipyard record levels पर कारुबार कर रहे हैं इंडेक्स पर अच्छी तेजी देखने को मिल रहे हैं कुछ इनाउगरेशन भी होने वाला है कोची में 4000 करोर के प्रजेक्स आज प्रिधारमंत्री मोदी इनाउगरेट करेंगी जिसके चलते हम देख रहे हैं कि इन तमां स्टॉक में अच्छी तेजी है waterways oil company आपर अच्छी तेजी देखने को मिल रहे हैं लेकिन स्पेसिफिकली रवी अगर shipping company की बात करें तो कैसी लग रही आपको इक company आज हम देख रहे हैं कोचिन शिप्यार्ड मजगाव डॉग गार्डन रीच इन सभी में अच्छी तेजी है कोई स्टॉक है जो आपको पसंद आ रहे हैं कोचिन शिप्यार्ड ही एक अकेला लीडर यहां पर दिखाई दे रहा है वैसे तो और स्टॉक्स जो काफी अग्रेसिक तरीके से बढ़ चुके यह स्टॉक भी काफी बढ़ा है लेकिन अभी मुझे लगता है कि 950 के लक्ष जो है इसमें अचीव होते हुए नजर आएंग तो फ्रेश अगर बाय करना है तो यहां पर एक स्टॉक लॉस 820 का लेकर चले और टार्गेट होगा 950 का तो इन पर एक कॉल ली जा सकती है हम 250 का टार्गेट आ सकता है तो मौझूदा स्टर पर भी आप एंट्री करके चल सकते हैं स्टॉक में अचले कुछ और भी स्टॉक पर बात कर लेते हैं जहां पर की आज जबरदस्त तेजी दिख रहे है और उसमें आज देखे वेल्सपर्ण कॉपरेशन यह स्टॉक भी अ और बाइंग नज़र आरी है क्या विव बन रहा है अपको और अगली टागेट क्या देख रहे हैं अगर हम मंस्ली टाइम प्रेम पर देखे तो लगब बारा महिने से लगातार यहां पर तेजी देखने को मिल रही है और यह तेजी अभी भी यहां पर बरकरार रती वी तो एक पंदरा साल की टांसारोडेशन का ब्रेक आउट जो हमें अल्लेडी देखने को मिल चुका है बड़े ठागेट की बात करें तो यहां पर साड़े 600 से 700 तक की रेंज में एकाउंटर जाता हुआ नज़र आ सकता है तो बैतर होगा कि फोड़ी से डिक्लाइन पे से खर और स्टॉक्स पर फोकस करते हैं और इन सब के बीच में अगर हम देखें जिस तरह से हम देख रहे हैं बैंक नेटिव पर प्रेशर है बैंकिंग स्टॉक्स पर भी एक नजरिया बनता है SPI, PNB खास दोर पे इन स्टॉक्स पर एक राय लेने की कोशिश करते हैं रवी आप तक आवाज पहुँच रही है जी बिल्कुल ठीक है जरा बैंकिंग स्टॉक्स पर अपना नजरिया दीजे खास करके SPI और PNB पे SPI की यहां पर अगर मैं बात करता हूं तो मुझे लगता है कि चुकि पूरे बैंकिंग पैक में थोड़ा सा एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही तो इसमें भी इसी वजह से वो इंपक्त आपको देखने को मिल रहा है लेकिन फिर भी एक बार लेविल्स का अग पर एक मौका आपको मिलेगा फिर से वापिस से वापिस एक बाई करने के लिए बहुत से लोग PNB को फोकस कर रहे होगे तो वापिस 92 के आज पास आता है एक बार E.T. सुदेश को वापिस से टैग करिएगा और तो सबसे इंपोर्टेंट है कि इस समय है SDFC पर जो लोग पैनिक कर रहे हैं कि बहुत ज़्यादा कुछ पैनिक नहीं है 1520 और 1480 यह SDFC के ऐसे क्रूशल लेवल है जिनमें कि प्रिशान जी आपको वहां से ही बाई मोमेंटम दिखाता और उन्हीं लेवल्स पर वापिस आपको सबोर्ट भी दिखाई देगा तो ब आपको पता है कि पैनिक कितना है तो उतना रिस्क आप ले सकते हैं ठीक है तो यह नजरिया फिलहाल बैंकिंग स्टॉक्स पर और जो एहम बैंकिंग स्टॉक हैं SDFC बैंक PNBSBI इन सभी पर रवी ने आपको राय दी फोकस मिलाएंगे ICI से लोंबार्ड क्योंकि नतीजों के बीच जो है वो स्टॉक इस वक्त हरे निशान में कारोबार करता हुआ इस वक्त लगबग साड़े 6% से उपर जादा स्टॉक इस वक्त तेजी दिखाता हुआ निले जी ICI इस ये लोंबार्ड और इसके साथी इंशुरेंस सेक्टर में कुछ और भी पसंद आ रहा है या इ 8% का फ्रेश होई एडिशन यहां पर देखने को मिला है तो लॉंग बिल्ट अप यहां पर होते हुए नजर आ रहे हैं टेकनिकली एक मेजर ब्रेक आउट यहां पर पिछले लगबग दो मेने के करेक्शन के बाद यहां पर ब्रेक आउट आता हुआ नजर आ रहा है इस ट है जहां पर नजर रखे चला जा सकता है इसके अलागा SBI Live दूसरा श्टॉक होगा जहां पर आज के मार्केट के करेक्शन के बिपरीद एक आउट परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है तो SBI Live इसे लॉंग करके चल सकते हैं काफी अच्छा सपोर्ट 1400 के आसपास का है और 1400 असी और 1500 तक की जगह यहां पर उपरी सर्वपद एकन को मिल सकती है तो SBI Live पे लॉंग साइड में ट्रेड लिया रहा है गिरा बढ़ते हैं ठीक है तो यह है सला इंशरेंस टॉक्स पर लेकिन आप चलिए बागे पढ़ते हो रूख करते हैं हमारे अगले सेग्मेंट का हमारे साथ फोन लाइन पर स्नेहा सेथ जुर चुकी है स्नेहा थांकियो सो मत समय देने के लिए बताइए आज रणीती क्या होगी आपकी तरफ से शुर्वीजन पाउंटरश नगरा बैंकिंग स्पेज अज़र काफी अच्छा प्रेशर में तो इसमें से कोटक बैंक मुझे एठाल की अच्छा लग रहे है तो इसमें से कोटक बैंक 1780 का put option यहां पर खरीदने की सला है interesting आज कोटक मेंदर बैंक में दूसरी बार option की रणीती देखने को मिल रही है इस वार 33 के आसपास है 21 के target यहां पर आप के लिए खरीदारी करके चल सकते हैं यानि के भी banking stock में experts और correction देख रहे हैं और इसके पहले भी expert ने आपर कोटक मेंदर बैंक में put option खरीदने की सलादी थी लेकिन रिस्क डिस्लोजर भी आपको बता देते हैं कि अगर आप option में trade कर रहे हैं तो सम्मल के trade कर यह क्योंकि जारतार लोगों को यहां पर नुकसान होता है option में trade करते समये चली अब आगे पढ़ेंगे और बात करते हैं कुछ और भी stocks की और हम IT stocks पर जो इस तरह से बात कर रहे थे बिला soft यह भी एक share है जहां पर की तेजी बन रही है mid cap IT stocks में persistent के बारे में भी हमने थोड़े परेड़े चर्चा की थी बिला soft पर निलेश आप सला दीजे क्या वोई trade लेकी जाना चाहिए BTST, STBT trade को यह देख रहे हैं आप बिला soft पर बिल्फिल पुझा देखिए वो सारे stocks पर नजर रखनी चाहिए जो इतने खराब market में एक out performance दिखा रहे हैं specifically mid cap and small cap IT थोड़ा सा better place नजर आ रहा है और अमोमन हम देखते हैं कि market की volatility में defensive पे focus लोटता हुआ नजर आता है तो IT space में से yes विल्ला soft ये एक particular counter है जिसमें कापी अच्छा OVA एडिशन हुआ है लगबग सारे 6% का fresh OVA एडिशन यहां पे देखने को मिल रहा है कापी अच्छे long build up हो रहे है तो 802 के range में फिलाज spot में trade हो रहा है 820 से 835 लिपे तक की upside विल्ला soft में देखने को मिल सकती है 780 रिपीस के आज़ परस का stop loss रखे 200 को long करके चल सकते चलिए तो यह राय बिल्ला soft पर आती हुई और तमाम एहम स्टॉक्स पर भी लगातार हम चर्चा कर रहे है फिलहाल हम रुकेंगे एक छोड़े से ब्रेक के लिए ब्रेक के उस पार भी कई खास सेग्मेंट आपका इंतजार कर रहे हैं बने लिए हमारे साथ झालिए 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 झाल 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 इस समय चल रहा है एक सो सतर रुपए का और इंट्र डेचार्ट थर्टी मिनट पर बना रहा है रिवर्ट है रिवर्ट हेड इंचोल्डर हाला कि तॉप आउट की तरह बढ़ रहा है तो मुझे लगता है कि यहाँ पर इस काउंटर को वीजी फिनांस ये दोनों स्टॉक ना केवल ट्रेडिंग के लिहाँ से बलकि अगर आप छोटी अवदी का नजरिया भी रखना है तो वहां के लिए भी ये बेहतर संकेत दे सकते हैं चले बढ़ते आगे निलेज जी आप बताएए आप किस तरह की राय देंगे आपकी नजर का है बिलकुल देखें दोनों खरीडारी से ही स्टॉक रडार पे आ रहे हैं अपोलो हॉस्पिटल पहला पीक है जहां पे लॉंग बिल्टा पुर्दा वो नजर आ रहे है दो पसंग का प्रेश हुआ है यहां पे एडिशन हुआ है और लगातार हायट अपन आपटों फॉर्मि यहां पर श्कॉप लाओ सकना होदा करेंट पर इसे लॉंग करके चल सते हैं 6100-6300 तक की अप्थर यहां पर देखने को मिल सती है इसके अलागा ओवराल आईटी स्पेस में भी कापी अच्छा पॉजिटीव हूँ हमें आज के सेशन में देखने को मिल रहा है जैसे कि मैंन तो ठीक है हमारे दोनों एक्सपर्ट ने इस दबाव भरे बाजार में भी आपको कॉलिटी स्टॉक सजस्ट किये हैं और जो निलेज जी की कॉल है वो अपोलो हॉस्पिटल और एंफिसिस यहां पर नजर रखिये और इसके साथ ही बाकी अगर हम बात करें बाजार की तो इ अमीद पहले सी थी एक्सपेक्टेशन पहले थी इस तरह का करेक्शन बाजार में आता रहता है ये एक मौका भी होता है लेकिन बहुत सो समझ कर ही आप इसमें आगे बढ़े हमारे तमाम एक्सपर्ट ने आपको एहम राय दी चलिए बहुत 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 धन्यमाद बाकी कि एक्सपर्ट जो हमारे शो में जुड़े उन सभी का बहुत बहुत शुक्रिया फिलाल मुझे दीजे इजाज़त लेकिन तयार हो जाईए अगले एक घंटे के जबरदस्त आक्शन के लिए और ये आखरी घंटा जो है बहुत मायनी रखता है बाजार की चाल यहां से किस तरह की होगी और क्या रणनीती होने चाहिए अगले एक घंटे क्लोजिंग कॉल्स में हम आपको बताएंगे इस छोड़े से ब्रेक के बाद नमस्कार आफ पाल यहां से में एक लिए अब्राशन आफे झाल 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 कमजोर नतीजों से झाल कमजोर बाजार में भी रेल विक्पेरों में रफ करेब 4% की मजबूती, IRFC एरकौन भी 1-3% उपर आज आज यए आजब बाज़ आज आजड़ों में अज़स्ट, अखे़ इसकार आज़़े ये नतीजी पर भी रहेगी बाजार की नज़र निफ्टी में कल आएंगे इंडेसिंट बैंक के नतीजे ब्याज से आए तीन परसेंट बढ़ने का अनुमान पॉली कैब, इंडिया मार्ट, पुनावाला और मैस्टिक के नतीजों पर भी नज़र और मेडी असिस्ट हेल्थ केर के आए पी में पैसे लगाने का आखरी मोका अब तक चार गुना से ज़्यादा भरा इश्यू 1171 क्रॉन रुपे जुटाएगी कम्प्री नमस्कार, क्लोजिंग पॉल में आपका स्वागत है आपके साथ, मैं हूँ अभिशीक सत्वर्तम और मेरे साथ ही मेरे सेयोगी टिंपी काल रहा और मुंबई स्टोडियू से प्रियंका भी हमारे साथ जुड़ गई है बाजार में गिरावट बढ़ती जा रही है, रिकवरी के कोई संकेत नहीं है, 2600 के आसपास है निफ्टी, 400 अंकों से जादा की गिरावट है निफ्टी में और अगर हम निफ्टी बैंक की बात करें तो अब करीब गरेब 1900 अंकों के गिरावट हो गई है, कोई संकेत नहीं ह मैं कि SDFC बैंक की जो गिरावट बढ़के हो गई है करीब खरीब 8% के आस पास की तो बाजार में कोहराम है और जिस तरह से कमजोर नतीजा है लिक्विडिडी कवरज रेशो को लेकर चिंता है इनाई अनुमान से कम रही ब्रांचिस बैंक कम खोलेगा डेपॉजिट ग्रोथ क हम चिंता हैं हावी हो रही हो और SDFC बैंक के शेयर को तोड़ रही हो और चोकि वेटें जादा है SDFC बैंक का इसके चलते वाजार भी टूटरा उसकी चपीट में आकर तो काफी कमजोर थे थी अगर हम ब्यसी लिस्टेर्ड कंपनियों के मार्केट के बात करें तो साधे तीन लाख करोन रुपे आज के सतर में साफ हो गए हैं और उसमें से एक लाख करोन रुपे से ज़्यादा अकेले SDFC बैंक का है बैंक, फैनेंशियल, मेटल शेरों में आज हम सबसे ज़्यादा गिरावट देख रहे हैं यहीं नहीं जो ग्लोबल संकेत थे वो भी थोड़ी से कमजोर थे वहां से प्रेशर बन रहा है चीन की जो GDP ग्रोथ के आंकड़े आए हैं दिसंबर तिमाई की वो अनुमान से कमजोर आए हैं और अमेरिका में ब्याज दरों में कटोती को लेकर जो उमीदें बढ़ रही थी शायद उसमें भी थोड़ी जादा दे रही हो और यह चिंता भी बाजार को कहने की खाया जा रही है बहुत कमजोर थे थी चार दिन हमने देखा चार-पाइज दिन लगातार रफ़तार से चला था लेकिन दो सतर से बाजार में हम प्रेशर देख रहे हैं SBI लाइफ आज टॉप गिनर है और इसके लवाद देखने की आईटी कुछ टॉक्स, ACL, TCS, Infosys में करीब आदे से लेकर एक परसंट के आसपास की मजबूती इस वक्त बाजार में है लेकिन थोड़ा सा आंकडों को अंदर से टटूलते हैं, वाइदा बाजार की कहानी क्या है, डिपी समझते हैं, डिपी प्रेशर गहरा रहा है, 21-600, मतलब जहां से चले थे, फिर से लोट के वहीं पर, कहानी क्या खह रहे है, FNO के आंकडे से ठीक है, इंपॉर्टन बात अभी शेक का दो तीन बात तो आपने ऐसे कवर किये, मैं उसको थोड़ा और अच्छे से कलियर कर देता हूँ, जैसा पॉइंट अगर आप देखेंगे, निफ्टी ने हुआ क्या था कि 21-700 और आट सो वाला जो रिजिस्टेंस का बैंड था, उ 28-800 के उपर शुकरवार की क्लोजिंग मिली थी, फिस सोम बार हम 22,000 के उपर आए थे, मंगल वार हम 22,000 के उपर क्लोस करके गए थे, तो दो बार के जो गैप थे निफ्टी ने पहली बार तो उसको फिल कर दिया, क्या आप जो गैप है, मैं उसको फिल कर देता हूँ, तो के HDFC नाकेवल, ऐसा नहीं के HDFC के नंबर पहली बार खराब आए है, तीन साल में, आप जाए तीन साल में, इसके एक साल में तो तो तीन बार के क्वार्टर आते हैं, आप जाके चेक कर लीजिया, आपको कभी भी जब भी खराब हुआ के HDFC बैंक इतना बुरा टूटा, नह जिस मुकाम पर टूटा, वो मुकाम गलत था, माकिट अलरी ऐसे ही बहाने ढूंटा है, कि आपने ये खराब किया तो मैं ये पनिश्मेंट ये, अब क्या होगा HDFC के बरावर का HDFC चाहिए, तो HDFC दुवारा नंबर तो लाएगा नहीं, तो फिर किसके नंबर चाहिए, आप को रिलाइंस के नंबर का वेट करना पड़ेगा, शुकरवार को आ रहे, तो जब तक वो नहीं आएंगे ना, तो आपका धांडस नहीं बंदेगा, आपका अगर नुकसान दस रुपे का हुआ है, तो कम से कम पांच रुपे वाली चीज तो सामने खड़ी करो, अगर दस र की तरह काम करते हैं, उसको धो रहा है, उसको तोड़ रहा है, एक और इंपॉर्टन अब्जर्वेशन मेरा यह है, कि साड़े दस परसंट का विक्स है, आज सुबह हमने जब पौने ग्यारा वज़ तक आपको विक्स नोटिस कराया था, इनफेक्ट साड़े दस वज़ तक पौइंट पे और दस साड़े दस परसंट बढ़ने पर हुआ, एक और चीज़ जो मेरे को दिख रही है, वो है वेटेज का आमना सामना बराबर नहीं हो रहा है, मैं आपको सिर्फ एक छोटी सी बाब बताता हूँ, HDFC बैंक, जो इस समें सिर्फ निफ्टी को नुक्सान प आई है कि चार बड़े शेयर बीस पॉइंट का गेन दे रहे हैं, और एकलौता HDFC दो सो पॉइंट का नुकसान दे रहा है, ये बराबर के टकर नहीं है, इसलिए एक तरफ का जुका हुआ पलड़ा, वो जुका ही हुआ है, फिर भी मैं उम्मीद करता हूँ कि भुलाने में आज की क्लोजिंग बहुत बड़ा रूल प्ले करेगी, कल नए सिरे से नए तरीके से मार्केट उतरेगा, इसलिए में आज की क्लोजिंग पे तो में को नहीं लगता कि बहुत जल्दी से स्पीड से रिकवरी आ जाएगी, और मैंने नहीं बहुत बोला ही सुबही बात, ले और रिकमें, था बाकरा से अंचा आफकर मने आखिष एक्षड में से रिस जेल्दी से बात रहतें वीव, क्योजिंग बर और ज기 बात करें इंडिक्सी ओर करें तो बड़े बिहांगे लिए तो इमसे बाश इसका एइज़्ट इसमें या इनएं, दूट पांसे जेल्टं स सकता है, pullback आ सकता है, कैसे play करना चाहिए? यह 21-570-80 के नीचे फिसल जाता है, जो अगले, अब यहाँ से सिर्फ 25-30 point मेज रह गया है, तो इसके नीचे अगला support zone 21-400, 21-450 का रहेगा, तो मुझे लग रहा है, यहाँ से थोड़ा weakness और बढ़ सकता है, और आने वाले कुछ एक-दो session में, at least FNO counters में थोड़ा pressure और बढ़ था, bank nifty में 42-100 से लेके 48-600 तक का, उसका 38% जो retracement है, वो तकरीमन 46-46-100 के बीच में है, spot levels में, यदि इसके नीचे यह important support बन सकता है, पर इसके नीचे यदि फिसल गया, तो अगला जो support bank nifty में बनेगा, वो है 45-400, 45-500 का, तो मेरे लिए 21-570 spot पर, और 46-100, 46-000 bank nifty के spot पर, यह बहुत important support zones है, और मुझे लग रहा है कि यहां से फिलाल bottom fishing फिर भी नहीं करना चाहिए, एक दिन market को थोड़ा रुख के हमें wait and watch करना चाहिए, और फिर ही हमें stock pickings वो ही सबसे accordingly करनी चाहिए. सब्सक्राइब, आपके जो support levels आप बता रहे हैं, वो current level से बहुत दूर नहीं है, बहुत पास नहीं है, आप बता रहे हैं 21-570, यहां से 30-30 point की दूरी है, तो देखते हैं, watch करते हैं, लेकिन at the same time, दूसरी important चीज़ जो सब्सक्राइब करें कि यहां पर अब भी bottom fishing करने की जल्दबाजी नहीं करने चाहिए, साड़े 400 point, सबा 400 point लगएक निफ्टी तूरूट चुका है, तो क्या यानि और indication slippage के हैं, wait and watch करना is always advisable, तो एक बर यहां से आप trading ideas क्या बन रहे हैं, कुनाल परार भी है हमारे साथ, कुनाल गुड आफ्टनून, आप कैसे इस वक मार्क जी को, पुरी पैनालिस्ट इम को, मेरे जो ट्रेडिंग आइडिया से वो mix है, सबसे पहला सौट वाला, आइडिया की बात कर देता हूं, क्योंकि आज देखने जाए, तो उस पर्टूल काउंट्टर में हमें breakdown देखने को मिला है, आली चाट्रिप, जिसे जब से स्टॉक कर रहा है, साइडवेस, momentum का breakdown भी दिया है, स्टॉक का नाम है, SBI कार, likely chances से आने वाले दिनों में फर्दर लेवल से भी स्टॉक में हमें गेरावट देखने को मिल सकती है, तो 751 के around stock कर रहा है, 767 के साथ यहां पे बेचने की सला है, टागेट की बात के दो 735, 720 के तो दो हमें SBI कार में देखने को मिल सकते है, तो SBI कार यहां पे बेचने की सला है, लेकिन सामने एक ऐसा counter है, जहां पे अच्छी खासी momentum आज के दिन में देखने को मिली है, प्लस counter ने काफे अच्छा support भी लिया हुआ है, stock का नाम है Lupin, आप देखो तो आली चार्ट पे 1370, 1370 का support counter ने लिया है, पहले भी ECM level का support लेके counter ने हमें उपर में 1430 तक के level दिखाये थे, तो present level से लिपीन फिचर खरीदारी करके चलने की सला है, टागेट 1430 पहला टागेट हो जैसे ही रिफ होता है 1475, 1450 दूसरा target भी हमें यहां पे देखने को मिल सकता है, तो SBI कार यहां पे ब defensive bets बढ़ जाती है, विचे चोपडा भी है हमार साथ, विचे आज बड़ा कल्परिट HDFC bank है, इस bank के numbers को एक बार डिसकस करना जाएं, क्यों कि जब से इसका merger हुआ, उसके बाद और दो quarter हो गया, street को यह expectation थी, इसके margins improve होंगे, हाले कि no doubt stock is an upward trajectory, branch expansion भी है, ठीक है, भले guidance story कम लेकिन क्या street इसमक्त margin recovery ही बड़ी चीज है, जिससे देखना चाहता है, जिसके वैसे आपको stock price में recovery बहुत डिले के साथ दिख रही है, और इतना sharp reaction आ जाए, प्रेंका गुरापनून, thanks for having me on the show, देखें, कुछ एक कारण है, जो net interest margins हम देख रहे हैं, उस पे बहुत जादा pressure है, और आपकी बात बिल्कुल ठीक है, जब से merger हुआ, उसके पस्चात हम देख पा रहे हैं कि HDFC bank पे pressure है, अब मैं एक चीज बनना चाहूंगा, पिछले 5-6 सालों को अगर आप देखें, कितने सारे नए banks सामने आ चुके हैं, उन सारे banks का एक बहुत अच्छा network बन चुका है, और बहुत expansion कर चुके हैं, और मेरा यह मानना है कि अब physical bank branches की requirement over a period of time कम होती जा रही है, payment banks है, वहाँ पर भी आप अगर savings में पैसा रखते हैं, तो आपको interest मिलता है, PTM जैसे banks भी है, तो जब आप यह समझी है कि banking की requirement है क्या, corporates के लिए requirement है, loans के लिए requirement है, मगर जो retail मे जिस तरीकी के margins पहले मिला करते थे, वो अब margins available नहीं होंगे, वो stretch होते चले जाएंगे, secondly हर एक जो branch है, branch का मतलब cost है, जो capex लगता है branch को develop करने में, वो एक cost है, employee cost है, उसके अलावा बहुत सारी वहाँ पर हर चीज maintain, एक physical branch maintain करने का एक running cost है, तो इन सब के चलते हुए ए SDFC ने खड़ा किया है, वहाँ पर margins के उपर street की चिंता है, मुझे लगता है कि इस पर management जरूर काम करेगी, और over a period of time हम देखेंगे कि कुछ iterations होंगी, कई बर ऐसा होता है कि companies में smart sizing की जाती है, flap cut किया जाता है, और flap cut करने के बाद balance sheets अच्छे हो जाती है, तो पालतू के खर बहुत अच्छा एक interview दिया था कि 30% growth for 30 quarters और काफी साल पहले की बात है, तो ऐसा कोई bank नहीं है जिसने इस तरीकी की growth दिखाई है, मगर जब एक sizeable number हो जाता है, तो वहाँ पर उस तरीकी की growth expectations definitely hit होती है, खासकर merger के बाद, पर मुझे लगता है, इस fall के बाद HDFC will do a lot of soul searching और management इस पर corrective steps लेगा, और जो hold कर रहे है long term के लिए, बिलकुल घवरानी के अवशकता नहीं है, और जो अभी लेना चाहते हैं, वो थोड़ा सा रूके, let the storm actually finish, और मैं यही कहूँगा, फिलहाल HDFC से दूर रहे हैं, मगर market में बहुत सारी दूसरी opportunities हैं, अच्छी valuation पर कापी स स्टॉक्स अवेलिबल हैं, उसके बारे में हम धूरूद शो बातचीत भी करेंगे. अगर आप देखेंगे, तो इसमें अगर आप contribution के हिसाब से देखेंगे, तो SDFC बैंक का योगदान तकरीबन 1500 अंकों का हैं, और निफ्टी की बात करेंगे, तो वहाँ पर आधे करीब 4500 नीचे निफ्टी है, सवा 200 अंक अकेले-अकेले, SDFC बैंक का है, इसमें. ठीक है, ल पहले बाई का बता देता हूँ, बाई का सौधा है, मिदानी, मिश्रा दातूनिकम, हमने देखा ही कि आज यहाँ पे एक अच्छा प्राइज अक्षन देखा गया था, पाथ-साड़े-पांच परसंट की तेजी भी है, और जो पिछले डेड़-दो महने का जो अंसॉलिडेशन था, उसमें से हमें ब्रेकाउट यहाँ पे देखने मिला है, प्लस डेली, वीकली और मंतली चार्ट सभी पे टाइम फ्रेम, सब टाइम फ्रेम पे यह स्टॉक पॉजिटिव मोमेंटम दिखा रहा है, मुझे लग रहा है, यहाँ पे मिधानी को बाई किया आजा सकता है, 420 के स्टॉक लोस से 460 के टार्गेट के लिए, और मेरा दूसरा पिक है, कंटेनर कॉर्पोरेशन शॉट, तो मुझे लग रहा है, यहाँ पे कॉनकॉर में जो हमने देखा था कि फर्स जैन से एक मुव आया था, 860 के आसपास से 920 तक का, पूरा जो मूव थ उसको नलिफाई करके आज 10-day exponential moving average और 20-day exponential moving average, दोनों के नीचे आप stock sustain करा और open interest में भी बड़ाओतरी हो रही है, जबकि price action 4.5% negative हो रहा है, तो यहाँ पे अच्छा short build-up भी हमने देखा है, तो मुझे लग रहा है, 859 के stop loss के साथ, यहाँ पे 820 के target के लिए container corporation को short किया जा सकता है. आकड़े आएंगे, refined होके थोड़े आजाएंगे, इस पर हम view भी लेंगे, volume growth को लेकर नज़र रहेगी किस तरह की volume growth निकल के आती है, एशियन paints के लिए, हाला कि एक जो comfort वाला factor रहा है, वो राय क्रूट हो, हमने देखा एक largely 75-85 dollar के बीच में ही कच्छा तेल रहा है, जो क पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे थे कि जो consumption वाले जो share थे, वहाँ पर pressure बना हुआ था, उसमें Asian paints भी शामिल था, लेकिन नतीजे आने के साथ ही एक हम तेज कट देख रहे हैं, और बाकी आकड़ों का इतजार है कि Asian paints की बाकी आकड़े कैसे निकल के आते हैं, लेकिन पौने 2% नीचे ये share दिन के निचले स्थर पर कारबार करता हुआ, एक quick view लेंगे आप से, कुनाल, Asian paints कोई trade बनता है अभी? फिरहाल मैं इस टॉक का आवएड करने के इसी सला दूँगा. ठीक है, हलाकि नंबर को मैंने प्राइमा फिर्ट की है, मेरे सबसे तो नंबर खराब नहीं है, लेकिन अभी आवएड की केटिगरी है, कई बार ऐसा होता है कि आपके पास अच्छे नंबर होना bad day आ जाते हैं, कुछ-कुछ में कोई Asian paints के देख के ऐसी लग रहा है, कि multiple punishments, कुछ-कुछ वैसे ही आपको आता हो दिख रहे है, मैं एक छोटे मोटेव आपको points इसमें से बता देता हूं, जैसे कि मैंने कैसे देखा कि मेरे को इसका bit margin, क्योंकि जो market expect कर रहा था ना, वो सारह 21% के आसपास का margin expect कर रहा था, margin करी 22% के आसपास है, मेरे पास जो information है उसके according, इनका जो profitability है, वो भी market expect कर रहा था, कि 1410 करोड़ रुपे के आसपास की आएगी, 1448 करोड़ रुपे के आसपास का नंबर हमको दिख रहा है, कंसो आई भी 11 से थोड़ी ज़्यादा ही दिखी है, तो quarter on quarter YOY सब चेक कर लीजेगा, मैं जितने भी नंबर आपको बोल रहे हैं, एक ज़रा options का trade उनसे समझ लेते हैं, फिर उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, विजेजी से 2-4 shares में को पता करने हैं, फिर उनसे idea लेंगे, पहले options का champion. अवनीबर्ट आज तो आपके पास जिसे कहते हैं कि माल पड़ा होगा बहुत सारा, क्या चुने क्या छोड़े ये वाला condition होगी, बताइए क्या चुनना है, और क्या पूट है या कॉल है? आज जो इस आपसे market है, यहां से उमीद ऊपर जाने की और नहीं जाने की गुंजाइश जोनों बाजू बरावर हो चुकिये, प्रोबैबलेटी बरावर हो चुकिये, हम एक balance review लेके चलेंगे, जो stocks में open interest addition कल दिखा था, long addition तो वो था ITC, और आज भी इतने खराब market में भी stock hold कर रहा है, और उमीद है कि यह 470 के put में इसमें काफी अच्छा open interest built up है, highest open interest है, और कोई short addition दिखनी रहा है, call में भी, तो ITC में view positive रहेगा, तो ITC 470 का call हम खरीच सकते हैं 5 रुपे में, उसका target रहेगा 10 रुपे का, और stop loss रहेगा 3 रुपे का, तो इसमें अधिकतर मुन नाफा जो है, वो 7200 रुपे का होगा, और जो maximum loss रहेगा 4,000 तक रुप रहेगा, और दूसरा इसका short addition दिखना है, वो UPL में है, इमाइट फॉस्फफरिस, इसमें पुट में भी अन्वाइडिंग दिखनी है, और कोवस में बहुत ज्यादा शॉर्ट अधिकतर में बहुत किसी पैसे हैं, तर्गेट पे 9100 का और अधिकम डुपतान है, वो 5600 रुपागों से कहा है, आपने अच्छा किया कि आपने कॉलर पुट दोनों आमने सामने रख दी हैं, आप ऐसा ना करें कि आप सिर्फ मंदी मंदी सोचते रहें, और डो हजार पॉइंट चलेगे हैं, ब किसी 2000 पॉइंट को चलने में सवा महीना लगता है, सवा महीने में 2000 पॉइंट आए हूँ है, मैंने भी चैस चेक किया, कि जिस जगे पर खड़े थे हैं, अगर पहली बार उस जगे पर खड़े होतें, और जहां से हम तूटे हैं, वहाब हमको सवा महीना लगा, और आज एक पॉइंट आपको बैंक निफ्टी पे दिखा रहेता हूं, मैं एक बार जरा स्क्रीन पर, अगर किसी को ट्रस्ट ना हो रहा था, दो हजार पॉइंट मार्किट ने साफ कर दिये, और ये आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, च्छालीस जार है, कल तक ये अड़ तालीस ज जार था, आज च्छालीस जार है, सोच रहे हैं आप, के बार बोलते हैं और सुनते समय लगता होगा, लेकिन अगर एक लॉट है, दो लॉट की भी कल्कुलेशन डाल दी जाए, तो बहुत बड़ा पैसा उपर नीचे हो सकता है, खेर एनिहाओ, आप्शन के ट्रेड आपने मिठास नाम की कमपनी है, वो मैं को इसलिए याद आ रही है, क्योंकि पिछली बार भी जो हम इसके बारे में चर्चा कर रहे थे, तो यह बात हमने क्लियर कर दी थी, कि हलवाई वाली कोई कमपनी नहीं है, यह दूसरे अलग तरिके से जुड़ी हुई कमपनी है, बहुत ज जड़ा नीचे नहीं है, ऐसे दो ही परसेंट नीचे है, सर उस समय क्या रीडिंग थी, और इस समय क्या रीडिंग आभी शेयर को? दिम्पी जी, आपको धन्यवाद आपने याद रखा, यह कमपनी मिश्ठान फूंट्स है, मिठास नहीं, सौरी आपको थोड़ादा करेक्ट कर रहा हूं, यह प्रमेरली चावल में काम करती थी, और उस समय भी जब मैंने जब रिकमेंट किया था, बारा रुपे के आस पा उसके कुछ रीजन्स हैं, पिछले साल इसने जो नंबर्स किये थे, सेल्स नंबर्स करीब-करीब 600 करोड रुपे का इसका टॉप लाइन था, और इस साल लगबग यह डबल करेगा, क्योंकि अभी तक यह करीब 600 करोड रुपे कर चुका है दो तिमाही में, और आगे दो त सरकार ने जब यह नॉन बासमती बैन किया है, तो इस कंपनी ने अपने जो दुबाई और सिंगपोर सबसिटेरी से एस्ट एशिया से काफी नॉन बासमती राइस को इंपोर्ट करके अपनी दूसरी कंट्रीज में एक्सपोर्ट किया है, तो उनका एक्सपोर्ट बढ़ र अब एथनोल के ओपर भी जो शुगर बेस्ट एथनोल है यह शुगर करेंस और सरकार ने रोक लगाई है मगर इनका जो है वो ग्रेइन बेस्ट एथनोल बनाने का प्लांट एक जो यह लगा रहें वुग्रे साल कमिशनिंग पूरी हो जानी चाहिए तो हजार किलो लीटर पर डे का इनका प्लान है कि इतना प्रोडक्शन करेंगे तो ग्रेन बेस्ट तो अलाउड है तो मुझे लगता है ओवरॉल चावल के साथ एथनौल भी है और इसमें मेरा ये मानना है कि आराम से आपको 22 का टागेट मिलेगा स्टेबल कंपनी है बिल्कुल चांती से लेके रखे और ये धीरे धीरे आपको रिटर्न देके जाए ठीके सर डन मिश्ठान फूर्ट अब हमको ये बिल्कुल ये याद रहेगा एक काम करते हैं चोटा सा ब्रेक ले लेते हैं आब भी थोड़ा खाना पीना कर लीजे दो हजा सब्सक्राइब करते हैं अच्छा नहीं हो रहा है और एशन पेट के नंबर अच्छे है अभी हमने ने कमेंटरी भी इसकी निकाली है विशेक ने कुछ पॉइंटर्स बना के भीज़े हैं हमारे सब्सक्राइब चेक करके फर आफटर से स्क्रीन पर डाल देगी वह भी आप कमारा लाड़ अजिब गझा झाल – प्रॉण मेंटर्स बना के लिए स करके लिए एक राल देख। झाल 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 पर इंपक्ट कैसा होता है क्या आपको बेटर प्राइसिंग मिलती है उस एक्षेंज की ट्रीट फीज कैसे एस कंपरेट तो अधर प्लाटफॉर्म और इन जेनरल वहां पर लाइक अगर आपको क्रिप्टो विड्रॉव भी करना है तो आपको अगर क्रिप्टो विड्रॉव करके आपके एक वालेट में रखना है क्या वो सुविदा भी अविलेबल है क्या वो ब्लॉक्ट है यह सारी चीजें नजर रखते हुए एक यूजर एक इंफॉर्म डेसिजन ले सकता है लगलग प्लाटफॉर्म को घंपर करके और उसके बाद अपना निवेश शुरू कर स आप दोनों को बता दू कि हमारे बहुत सारे दर्शक है जो इस वक्त हमें यूट्यूब पर लाइव भी देख रहे हैं और उन्हीं तमाम दर्शकों को मैं बोलना चाहती हूं कि अगर अजीद से गौरव से कोई सवाल भी पूछना चाहते हैं एटीएफ पर ही नहीं अगर क्रिप्टो पर ही सवाल पूछना चाहते हैं तो फटा फट कमेंट बॉक्स पर अपने सवाल डालिए ताकि मैं सवाल ले सकूँ लेकिन जो मुखे तोर पे लोगों की एक वेरी सामने आ रही है अजीजी वो यही है कि किस टोकन में मुनाफ़ा मिलने वाला है सब को मुनाफ को भी देता है और आपको भी देता है तो आप भी जड़ा इसके बारे में सुझेए कविताजी बगर अब के लिए तो यह कहना चाहूँगा कि यदि किसी ने मुझे यह एक्विटीज के बारे में पूछा होता और वो बिगनर निवेश्ट होते तो हम उने कहते कि जाओ क्रिप्टो मार्केट में हाला कि कुछ लोगों ने कोशिश की है तो हमारे पास स्टॉक मार्केट में जैदी नहीं होता तो हम कैसे निवेश्ट करते हैं यह सवाल रहता है तो उस समय हम कहते हैं कि बहुत LARGE CAP होते हैं उनमें रहो क्योंकि उनमें बहुत ज्यादा उतार चड़ा उस प्रकार का देखने को नहीं मिलता यही स्ट्राटेजी लेकर मेरा यही कहना रहेगा कि अगर मेरी तरह आप यह मानते हैं कि Bitcoin ETF आने से शायद US बाजार में बहुत पैसे ETF में जाएं जिससे कि ETF कंपनीज को Bitcoin खरी बस Bitcoin से ही शुरुवात कीजिए समझिए और जब आपको पता चले कि tokens का research कैसे किया जाता है तब ही अन्यर की tokens को बारे में सोचिए गौरव मुझे बताईए आपके platform पर कितना उत्सा अब एक तो पूरे 2023 का अगर में कमोबेश recap समझना चाहूं तो कैसा रहा है आपके platform के संदर्प से और साल की शुरुवात आपने कहां कैसे होती हुई देखी है अगर कोई ट्रेंड भी आप साजा होंड करना चाहे हमारे साथ हो दो हजार तइस के कंपैरेजम में दो हजार चौबीस में काफी पॉजिटव स्टार्ट रही है नई यूजर्स लाइक आरे प्लाटफॉर्म पर एंड ट्रेड वॉल्यूम अगरे पर वो चीज रिफ्लेक् दूसरी चीज यह है कि जिसा जीत में काफी सब्सक्राइब करने के लिए मैं मेशे करेंगा कि सिस्टमाटिक वे में करिए कि साइपी फॉर्म में करिए या फिर मंतली वीकली कोई एक फ्रिक्वेंसी से आप करते रहिए एक्षेंजर पर डेली साइपी का भी प्रावधान है क्रिप्टो की केस में क्योंकि व्रटाइलिटी थोड़ी स्वाधा होती है आइस पंपर तो स्टॉक मार्केट सेकंड इस कि जैसे भी बिटकॉइन का एटीए आगया है तो एक काफी स्पेकुलेशन उस डिरेक्शन में बन रहा है कि एथिरियम पर आने के चांस असे है और एथिरियम अगयाने ज़लार्ज किया तो वो एक एक्स्पोजर पॉजिटव रहने के काफी आशंक है कि एथिरियम माइट सो अगर है और उसके अरांड यूजर्स थोड़ा रिसार्च कर सकते हैं कुछ मेट्रिक्स को लोग देख सकते हैं कि कितनी ट्रंजक्शन एक्टिविटी है कितनी लोग उस पर डिली ट्रंजक्शन कर रहे हैं तो जैसे पी बाई रिशो हम देखते हैं स्टॉक मार्केट में य प्राटफर्म पर कितने लोग ने फंड्स स्टेक करके लॉक करके रखे हैं और उसके बीसिस पर उस ब्लॉक्चेन का या फिर उस टोकन के बारे में आपको एक इंसाइट पलता है जिसके बीसिस पर एक इनफॉर्म डिसिजन ले पाएंगे इस पर विस्तार से गौरव आपने जानकारी दे दी और इस बीच दो दर्शक है यूट्यूब पर जो सवाल भी पूछ रहे हैं अजीत आपके पास आओंगी अरुन है हमारे दर्शक जो देख रहे हैं आपको इस वक्लाइब यूट्यूब पर और क्रिप्टो विड्रॉल में दूझे से बात कर रहे हैं तो यह गौरव का सबाहरा है तो इंडिया में कुछ एक्शेंज में क्रिप्टो विड्रॉल विड्रॉल वगराया पे सर्टन लिमिटेशन्स डाल दी गई हैं तो कुछ एक्शेंजेंज बस आपको आनर से डिपोजिट और ऑर आईनर से विड्र कर सकते हो आयनार के फॉर्म में क्रिप्टो नहीं कर सकते हो तो वैसा एक लिमिटेशन कुछ एक्षेंजेस नहीं डाल के रखा है तो जैसे मैंने कहा था कि जब आप एक्षेंज डिसाइड करना हो तो ये सारी चीज़े एक बार एवैलूइट कर लीजे और उसके बेसिस पे आप एक कॉल ले सकते हो कि हाँ आपको क्या क्या फीचर्स चाहिए और वो फीचर्स किस एक्षेंज में अवैलेबल उसके बेसिस सवाल तो मेरे ख्याल से आप इसे मैं जे पूछ लेना चाहिए और हर किसी को इसके जवाब का भी इंतजार है रनवीर पूछना चाहरे हैं कि सरकार क्रिप्टो पर टैक्स में बदलाव कप करेगी अब आप मुझसे की पुछ रहे हैं अकविटाची जी अजी जी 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 तो मिनिस्ट्री और फिनेंस में मैं 2018 से विजिटर रहा हूँ और ये डिसकेशन रही है तो यहां पर ना तीन प्रकार की मार पड़ रही है एक जो कि बिल्कुल ही बे तुकी है कि आप मिवेश में आपको टैक्स दिना पड़ेगा लेकिन जो लॉस होगा वो ऑफसेट नहीं कर सकते हैं यह कहीं भी नहीं देखा गया तो यह तो जल से जल बिल्कुल ही इर्राशनल है विश्व भर में कभी ऐसा नहीं होता यह तो बंद होनी चाहिए तो सबसे ज्यादा मार लोगों को परसंट होना जरूरी नहीं है वो 0.1 पर संट पे उतना ही टैक्स रखा सकते हैं तो वहां पर एक छोटा सा 0.0 वानिया ऐसा परसंट टैक्स होना चाहिए क्योंकि इस TDS की वज़े से ट्रांजक्शन वॉल्यूम कम होने की वज़े से देश का भी टैक्स का नुपसान हो रह है और आखिर बात रही 30% टैक्स लड़ की इसके बार में कई लोग बहूत नाकोश हैं कि 30% टैक्स क्यो क्यों है और कहीं लोग कोई परवादी को पढ़ रही क्योंकि वह वैसे़ी 30% टैक्स लड़ लगते हैं मुझे ये बहूत उमीद है कि जो 3 चीज़ों की हम बात कर र और वो मेरे उमीद है कि TDS का रेट कम होगा और साथ ही साथ जो लॉस आफसेट ना करने की बात है वो भी हटाई जाएगी ये काफी बराहत की बात होगी अगर इस तरह का कुछ अलान हो गया बजट में एक और सवाल जो की मेरे ख्याल से गौरव आपने अपने पहले जवाब में भी कवर किया है लेकिन फिर भी क्योंकि दर्शक ने पूछा है तो मैं आपके सामने रख रही हूँ पंकच का पूर सा पोच रहे हैं घरेलू मार्केट में भविष्टम में बिटकॉइन एटीएफ आने की संभावना कितनी आप लोगों को दिखाई दे रही है होती हुई फिंगर्स क्रोस्ट मतलब हम चाहते कि ऐसे कोई चीज हो बट उसके लिए कुछ चीजे ऑलड़ी इन प्लेस होनी चाहिए तो जैसे बिटकॉइन एटीएफ युएस में भी उसके बाद आया जब एक कोट ने एक ओर्डर करके स्पेसिफाई कर दिया वहां के सेक्यूरिटी तक आपको एक एंसर देना होगा आप लास्ट दस यर से टाल रहे हो सो फॉस्ट बिटकॉइन एटीएफ युएस में फाइल हुआ था दो हजार तेरह में तब से सारे स्पॉट बिटकॉइन एटीएफ रिजेक्ट होते आ हैं और दो हजार तैस चॉबीस में जाके वो चीज़ है वैसे ही टाइप मेकनिजम इंडिया में भी होगा एक वो स्ट्रक्चर बनेगा कौन रेगुलेटर इसके उपर डिसिजन लेगा वो सारी चीज़े बनेगे और उसके बाद भी सी की वो आने के चांसे साथ अजीद जी आप भी कुछ कहना चाह रहे हैं ते मेरी ख कि क्या उन्हें बिटकोईन ही पसंद नहीं है बात मत करो हमसे जो कि इस समय आप देख रहे हो कि RBI के जो गवर्नेया उन्होंने इस परकार का अपना बताया है अपीनियन और दूसरी बात ही है कि देखो बिटकोईन क्या है वो निवेशक के उपर है खरीदना चाहे खरीद में आप अपने समझो इंडियन ETF हुआ बिटकोईन का तो अपने बैंक अकाउंट से रूपीज ट्रांसफर करोगे अपने ब्रोकरेज अकाउंट में वहां ट्रेड करोगे और जब निकालोगे तो रूपीज रहेंगे आपके हाथ में कभी बिटकोईन नहीं आएगा तो मे नहीं लगता है कि कोई बहुत जल्दी इंडिया में बिटकोईन ETF आने वाले और इंट्रेस्टिंग चीज यह है कि यह सवाल पूशा जाता है आर्बिया इसे हाला कि यह सेभी के दाएरे में आता है राइट ETF बनाना बट मैं यह काफी शूर हूँ कि इस समय मेरे खाल से 11 द से होने लग जाए तो देश का नुकसान होगा और मेरे ख्याल से एक कदम फूप फूप रखना चाहते हैं तमाम रेगूलेटर्स भी और मेरे ख्याल से आप जैसे संस्था भी जब इस तरह का फीड़बैक देते हैं तो बहुत सारी चीज़े जो है संग्यान में भी आ जात अधियों में किस तरह से निवेश को लेकर उची बढ़ रही है किस तरह के निवेश विकल्पो की और वो बढ़ रही है डिबेस बैंक को खृसल की एक खास रिपोर्ट है जिस पर हम चर्चा करेंगे और साथ ही महिला निवेशकों को बताएंगे कि कैसे वो अपने आर्थि की रहा पर चल सकती है इस ब्रेक के बाद झाल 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 ये सबसे पहले बहुत बड़ी बात है 37% महलाए अपने वित्या निरनाय खुद लेती है पतलब समझे है कि करीबन आधी मेलाएं अपना financial decision अपने आप लेती है यह बहुत अच्छी और बहुत बड़ी बात है और जैसे आपने कहा कि अगर पांच साल पहलों के हम पहले के बात करते हैं शायद ये बात उभर के नहीं आती थी आज माहुल वाकी बदल चुका है दूसरी बात ये है कि समझेए परिवार में कोई निरने हो रहा है कि क्या करना है घर कौन सा लेना है लोन कहां लेना है कहां इनिवेस्ट करना है तो 98% महिला उसमें participate करते हैं तो मतलब करीबन हर बड़े financial decision में महिलाओं का participation है ये भी बहुत आशादा एक बात है अब इसमें logical दूसरी बात ये भी उबर के आई है कि अगर उस महिला की उमर 45 से जादा है तो वो जादा स्वयम पूर्ण है उन्होंने अपना salary हो या अपने business हो वहां से जादा पैसा कमा लिया है तो 45 साल से उपर जो महिलाओं है वो decide कर रही है अपने financial future के बारे में बहु ये एक पहली बात उभर के आई है दूसरी बात ये आई है कि जो 25 से 35 साल के महलाएं है तो वो पहले सोचती है कि हमारा हमारे घर के बारे में घर खरीदने के बारे में सोचा जाए फिर 35 से 45 साल की जो महलाएं वो सोचती है घर के अलावा अपने बेटे और बेटी की जाओधान करना है उसके बारे में सोचा जाए और फिर 45 से ओपर के महला है रिटायर्मेंट के बारे में सोचती है यह बिलको लॉजिकल है क्योंकि इसी तरह वेल्थ मैनेजमेंट और फिनाशल प्लैनिंग होनी चाहिए तीसरी मुख्या बात यह जो है कि समझेए अभी भी 50% महलाएं fix deposit और savings account के द्वारा ही invest करती है और आप अगर सोचे कि mutual fund और equities में कितनी महलाएं invest करती है तो 22% महलाएं equities और mutual fund में invest करती है उसमें भी mutual fund में ज्यादा और equity में कम तो मतलब equity में अभी भी महलाओं की प्रतिशत participation कम है अगर हम सोचते हैं तो तो यह तीसरा तथ्य निकल आया है और चवथा जो मेरे खायल से हम सबको उसके अपक्षा ही करनी चाहिए डिजिटल payments के बारे में जो तथ्य निकल आया है वो यह कि 86% महलाएं अपने सारे व्यहवार digital या card के माध्यम के थ्रू करती है तो debit card समझिए credit card, UPI, online banking इसके थ्रू सारी payments होती है सिर्फ 14% payments ही cash के द्वारा होती है तो clearly यह दिख रहा है है कि महलाएं अपने आप अपने financial planning के बारे में ज़्यादा सजग है करीबन आधी से ज़्यादा महलाएं अपने निरने खुद ले रही है अपने परिवार के निरने में अपना शर्थ प्रतिशत सहवाग बटा रही है और financial planning अच्छी तरह से कर रही है मैलाएं डिजिटल हो रही है और शायद equity में उनका participation अभी इस से ज़्यादा बढ़ सकता है कोल यहाँ पर गुंजाईशू की अगर हम बात करें संभावना की हम बात करें तो वो तो अपार है लेकिर हेवन ची देखिए कहीं ना कहीं ये बात हमें समझ में आ रही है कि एक जो financial planning का जो तरीका होता है आगे बढ़ने का तरीका होता है जो fundamentals होते हैं वो पुरुष हो य अब आगे आती भी दिखाई दे रही है जो तमाम बाते report पे भी निकल कर आ रही है मेरे ख्याल से अपनी आर्थिक जिंदेगी की बागदॉर अपने हाथ में लेना ये बहुत बड़ी बात है और यहीं से शुरुवात होती है अपने तमाम निवेश लक्षों को पूरा करन लेकर कहानी और आगे कितनी बड़त दिखाए आगे जहां तक महिलाओं की financial planning और निवेश में दिल्चस्पी को लेकर बात होतों कि तविता इस पे कोई भी शक नहीं है कि पिछले अगरा पात साथ साल में देखें तो महिलाएं हम तेरली देख रहे हैं कि एक समय ऐसा हुआ करता था कि वो या तो अपने father, brother या husband के ओपर depend क्या करते थी है investment decision लेने के लिए इवन वो महिलाएं के जो basically self-employed थी या जो job कर रही है वो भी और even housewife जितने भी महिलाएं थी वहां पर trend ऐसा था कि हम depend करती थी किसी ना किसी के ऊपर पिछले कुछ सालो में definitely हमने देखा उसमें बहुत बड़ा बदलाव है जैसे जैसे महिलाएं ambitious बन रही है, focus बन रही है वो self-reliant बना चाहती है कि वो जहां तक finances का सवाल है वो उसकी बागदोर जो है उनके हाथ में और मुझे लगता है वो एक बहुत ही बड़ा कदम है जैसे आपने बिल्कुल सही कहा देखे process जो है wealth creation का अपने goals को achieve करने का वो सभी के लिए समान है चाहे आप पूरुश हो या महिला हो लेकिन important चीज़ यह है कि आप उसके अंदर कितना participate करते है तो जैसे कि इस report से भी पता चल रहा है कि 98% मिला है जो है वो उस process में participate कर रही है मुझे रगता है वो एक सबसे बड़ा कदम है उसके बाद समझ कि जो जो investment है उनकी options में क्या pros है क्या cons है क्या risk है क्या वो achieve कर सकते है वो अंगला कदम होता है वहां पे भी हम देख रहे है कि जब कुछ से आप decision लेना शुरू करते हो तो आपको हर चीज़ में interest आता है जब तक आप किसी और के उपर dependent हो तो आपको बता है कोई ने कोई हमारे लिए वो देख रहा है जब आप कुछ से कर रहे हो तो आपको जो information बिलती है आप उसको analyze करने की कोशिश करते हो आप जब meeting में बैठ रहे हो आप घर में जो discussion हो ज़ीए उसमें participate कर रहे है तो कहीं न बारे में पता चला और फिर पता चलेगा कि विदन investment option wealth creation के लिए कौन से important avenues है हमारे पास तो जैसे mutual fund में यहां पर दिखाया कि 15% participation है equity में 7% participation है मुझे कोई भी doubt नहीं है कि अगले कुछ सालों में अगर आम 5 साल के बार देखेंगे तो इसमें बहुत बड़ा बदलाव आप आपने देखा कि इस तरीके से ऐसे भी जो बड़ी है mutual funds की 17,000 कोड के पार गई है जो उसमें महिलाएं भी है push भी है शेरों के लोग भी है और छोटे कस्मों के लोग भी है तो I think pan India हर तबके के लोग हर तरह के जो investors है उसमें participate कर रहा है और मुझे रगता है यह जो discipline investment process जो हुआ है वो एक महिलाओं को बहुत बड़ी opportunity दे रहा है और देगा कि वो equity या mutual fund जैसी effective एक inflation beating जो investment option है उसके अंदर participate करे तो definitely बहुत ही encouraging sign है काफी बड़ा हमने movement देखा है और मुझे लगता है आगे-ागे हम देखेंगे कि यह number जो है बढ़ता जाएगा और उनकी जो quality है participation depreciation process में वो भी definitely यहां से बहुत बेतर होगी एक चीज़ जो मुझे समझनी है इस रिपोर्ट में प्रशांच सर्व fixed deposit savings account में लगबग 51% महिलाओं ने निवेश को लेकर उची दिखाई सोना हम देख रहे हैं दूसरे पाइदान पे 16% mutual fund 15, real estate 10 और equity 7 कहीं ना कहीं अभी भी equity को लेकर महिलाएं mutual fund पसंद कर रही है या direct shares को लेकर भी कोई आख रहा है direct equity को लेकर भी को आख रहा है जिसमें उन्होंने दिलचस्पी दिखाई है और अगर आप देखती है तो अगर 10-15 साल पहले अगर हम देखते हैं 15-20 साल पहले तो पुरुष जो भी investor थे या investor समझे पुरुष हो या महला आए हैं यह pattern similar था हम सारे लोगों ने अपनी investment जब शुरू की सब लोगों ने savings account पहले खोला उसके बाद fixed deposit खोली शायद recurring deposit खो और सोना तो भरतिय समाज में सालों से चला आ रहा है और धीरे धीरे पहले लोगों ने mutual fund में invest किया फिर equities में गए और उसके बाद future option आई और उसमें लोग बढ़ते चले गए तो अगर पिछले 15 साल का progression देखेंगे तो इसी हिसाब से progression हुआ है तो महलाउं का जो progression है जैसे एक-एक step लिए है पिछले 15 साल में वही step शायद महलाएं लेंगे लेकिन शायद वह बहुत fast होगा इसी की उमीद कर रहे हैं हम सब और उमीद करते हैं कि इस तरह का जो मंथन हम कर रहे हैं चल्चा हम कर रहे हैं जब महलाएं सुने और अब तक जिन्होंने अभी तक शुरुआत नहीं कि अपनी financial planning की वह आगे बढ़े एक और सवाल जो की बहुत अच्छा भी है जो डेटा सामने आ रहा है हमन जी घर खरीदने को लेकर महिलाएं जो है फैसला 25 साल की उम्र में से लेना अब शुरू कर रही है 45 साल तक की जो उम्र की महिलाएं है वो medical cover और insurance को बहुत प्राथमिक्ता दे रही है देखिए आतार रिपोर्ट्स आती हैं तमाम authorities की हेमन जी जहां पर कहा गया था कि 45 साल की महिलाएं है मेरे ख्याल से वो investment की और आगे जादा बढ़ रही है equity के जरीए उसके पहले एक report आई थी उसमें 18 से 24 साल की जो महिलाएं थी उनमें दिल्चस्पी दिखाई दी थी equity को में निव के जरीए वो समझनी कोशिश कर रही है काफी हर तक मेरे ख्याल से इसमें एक स्ट्रेज आता है social media को भी हाला कि उसको भी लोगों को filter out करके सलहा लेनी चाहिए माननी चाहिए लेकिन जो बुन्यादी rules होते हैं बंजी जो नियम होते हैं वो महिलाएं निवेश को लेकर काफी attempt हुआ है उसके उपर सभी investors के लिए कि आपको इतना जल्दी हो सके आप उसको invest कीजिए ताकि आपको equity जैसी asset class का फाइदा हो और compounding का फाइदा हो आप ठोटी शुटी रिकम से बड़ी रिकम बना सकते हो तो जाहिसी बात है जब यह effort हो है और जब हम देख रहे हैं क जैसा मैंने का self reliant होना चाहती है अपने finances के बारे में तो जब आप इतनी information आती है उसके बारे में बात होती है तो चाहे पर पुरुशों हो हमने वहां पे भी देखा है हमने महिलाओं में भी यह trend देखा है पहले पुरुशों में भी ऐसा ही बहुत कुरानी बात नहीं कर र कि बहुत समय पढ़ा है हमारे पास दीरे दीरे जो बदलाव हैं वही बदलाव हम definitely जो investing pattern है महिलाओं का वहां पे भी हम देख रहे हैं चाहे वो तिर जब हम goal based investment की बात करते हैं तो चाहे वो घर खरीदना हो या कोई भी बड़ा decision लेना हो क्योंकि आप financially aware होने की कोशिश कर हैं तो जाहिर सी बात है कि जो जो अच्छे चीज़ें आपके investment process में आनी चाहिए वो definitely हम देख रहे हैं कि वो महिलाओं के process में भी आ रही है और जैसा मैंने कहा पहले भी कि आगे आने वाले समय में हम इसमें काफी changes देखेंगे ये number बढ़ेगा और जो level of participation है शायद इससे भी जादा जाएगा क्योंकि important है कि एक बार आप aware हो गई आपने समझा कि इसका फाइदा क्या है और क्यों हमें financially self return होना चाहिए और खुझ से decision देने चाहिए तो यह सब हमारे investment decision में definitely आप देखेंगे कि मैलाओं के investment decision में वो reflect करें ख्याल से उमीद करते हैं कि अगली बार जो प्रशान जी इस तरह के report लेकर हमारे सामने हमारे साथ बैठें तो यह जो आकड़े हैं इनमें हम और भी इजाफा देखें और भी बहतरी की और महिलाओं की निवेश रन्नीती जाता हुआ हम देखें प्रशान जी बहुत बहु एक महिला दर्शक है हमारी जो अपनी फिनांशल प्लाइनिंग या निवेश को लेकर कोई गुर भी हम से सीखना चाहती है तो अपने सवाल आप हम तक पहुचा सकती है हमारा WhatsApp नंबर भी है हम YouTube पर भी लाइव होते हैं पुरानी शोज भी आप YouTube पर हमारी देख सकते हैं करेंगे फिनांशल प्लाइनिक प्रेके बाद कर दो झाल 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 वेल्कम बैक और आप शो का वो पड़ाव जहांपर हम दर्शकों से जुड़ते हैं और आज के हमारे खास पेशकरश में हमने यूट्यूब से जुड़े सवाल शामिल किये हैं अगर आप भी हमारे यूट्यूब के दर्शक हैं तो अपने सवाल कमेंड बॉक्स में डाल हैं आपके सवालों के जवाब देने के लिए मेरे साथ वाइसनवेस के सीईयो हेमन तुस्तिकी जुर गये हैं और हेमन जी चलिए पहला सवाल हमारे यूट्यूब के दर्शक का में लेना चाहूंगी ऐसे घोश साब का और हेमन जी वो बोल रहे हैं कि इनकी उमर देखिए 20 साल की है उन्होंने ह्टी एफसी का इंडेक्स फंड पॉर्टफोलियो में शामल किया है टाता का स्मॉल क्याप फंड पहले तो मुबारक बात घोश्ता आप आपकी उमर इतनी कम और आपने अपनी इंवेस्टमेंट की शुरुवात अल्रेडी कर ली है और इंडेक्स फंड जैसे मैंने पहले लीकार शुरुवात करें अच्छा है आप एक्विटी ऐसी ऐसे क्लास को बहतर समझते हैं उसके रिस्क को समझते हैं और जो गलतिया इंवेस्टर करते हैं वो आप आगे-आगे चप सीखते हैं तो आप दोराते हैं सही तरीका चुना है एक्विटी में के बीच में सही तरीके का बैलन्स कर सको तो मुझे रगता है कि अजय साब में विल्कुल सही का जो चार फंड इन्होंने चुने हैं वो चारों के चारों फंड फंड भी अच्छे हैं और जो कैटेगरी चुनी जिस तरह का एलोकेशन तीनों सेग्मेंट में होना चाहिए व और यह अपनी इन्वेस्टमेंट की शुरुवात करना चाहते हैं मूचल फंड से ही और यह कह रहे हैं 15 साल का समय है जिसके लिए यह निवेश करना चाहते हैं मुझे रखता है एक्विटी में ड्वेस्ट करना स्पेशली जब आप एसाइपी के द्वारा ड्वेस्ट करते हो तो बहुत ही सही ऑप्शन है डिसिप्लन रखता है एवरेजिंग का फाइदा होता है तो कुछ फंड है जो वेल्थ क्रेशन के लिए अगर उनको अधर साल के लिए चाहिए तो उनको कंसिडर कर सकते हैं एक मल्टी कैप फंड को देख सकते हैं अगला सवाल गौरतर पाथी का तीन साल के लिए एक फंड में इनको एसाइपी के जरिये निवे शुरू करना है हिमन सर कौन स्मॉल कैप फंड में और रवेड़ी ये तसजार की एसाइपी कर रहे हर मेना कि अगर तीन साल के लिए इंवेस्ट करना है और यह और अगर आप समझते हैं एक विटी में ही आपको जाना तो फिर मैं रिक्मेंड करूंगा आपको अगर अगला सवाल माजवी तरपाथी जी का में लेना चाहती हूं और निपॉन इंडिया स्मॉल कैप मुटला लोसवाल मिट कैप कौन्ट लाजन मिट कैप में अगर्ण अगर अगर आप इनके टारगेट को देखें तो इनके बारा साल का समय है तो करीब परीब मुझे लगता है बारा परसंट की रिटन में मानके चलूं तो करीब एटी वन लाक्स का कौपस यह बना पाएंगे शाहिए इनकर जो टागेट है वो एक करोड का है बहां तक पहुंचने के लिए इनको अपने एसेटी को 5000 रुपीस से बढ़ाना होगा अगर आप 5000 से बढ़ाते हैं 12 साल के लिए तो आप डेफिनिटली एक करोड के कौपस से पहुंच बाएंगे और जो एडिशनल पैसा है आप और जिस्टि के लिए निवेश हो रहा है और फिलहाल तीन ही फंड है अधिक 15 साल का समय है एक्विटी फंड में स्टी करना स्टेजी वाइस बिल्कुल सही है कैटेगरी उन्होंने तीन हो अच्छी चुनी है यहां पे जैसे फ्लेक्सी कैप में पराग पर एक फ्लेक्सी कैप है वहां प को दिखेंगे तो वो जो एक्सिस्टिंग पांड है उससे बैटर ऑक्षिन लेगी तो दो बदला रिक्मेंट कर रहा हूं आप कर सकते हैं ताकि आपको रिटर्ज जो है अपने टाइम और अजल में बेटर बिल सकते अगला सवाल अविनास च्राटल जी का इन्होंने अपन पालना चाहते हैं कि दो करोड तीस साल में इस निवेश के जरीए कैसे पूरे हो पाएंगे तो अगर यहां पर मैं इनका टाइम और रिटर्म मानके चलू तो काफी लंबा है इससे बहतर रिटर्म अगर एक पसंट भी ज्यादा मिलेगा तो यह अपने को अचीव करने में प्रब्लम नहीं है एक दो थोड़े से बदलाव है इनका जो पूर्टफोलियो उसमें पांसोर पेशा दिये आइसे इसे पूरू पूर्फोलियों के बदलाव नहीं होगा फाइदा नहीं होगा इंके पास एक स्मॉल कैप फंड है एक हजार पेगा वहां पे इसको आप एड कर दीजे मुझे लगता है पूर्फोलियों में जो सब्सक्राइब है उसके सामने करें कि मुझे लंबा समय है तो हाइब्रेट फंड उतना सूटेबल नहीं देगा तो वो एक पेटर इंवस्ट है यूलिक डेफिनिटी मैं चाहूँगा यह कंसीडर करें कि जब इतने लबे समय के लिए अगर आप देखें किसी बेहतर फंड में जाएं जाएं तो आपको रिटन थोड़ी बहतर बिल सकते हैं और राइट चलिए और भी मेरे पास सवाल है लेकिन मेरे पास समय फिलहाल के लिए खतम हो चुका है हेमिन जी इसी के साथ शो को भी समाप करते हैं बहुत बहुत धन्यवाद आपका समय निकाला आपने आज शो के लिए और दरशुकों से मैं आज इजाज़त चाहूँगी लेकिन जाते जाते मैं दर्खवास करती हूँ कि आप सब अपने सवाल हम तक दरूर पहुंचाए एक लौता शो है जहां पर हम आपकी लाइफ फिनांशल प्लानिंग करते हैं जितना हो सके आपके सवाल लेते हैं शो पर देखिए वाटसाब कर सकते हैं अपने सवाल 9619873567 पर सोशल मीडिया के तमाम प्लाटफॉर्म्स पर हम लाइफ होते हैं तो अपने सवाल आप कमेंट बॉक्स में डालिए खास्तोर से अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं हम आपके सवालों को शो में शामिल करेंगे दीजे अजाज़त नमस्कार कि अपने स要ग हैं झाल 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 तक झाल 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 यह proxy play है on the infrastructure growth story of India यह LPG और chemical के storage में deal करते है और इनका LPG में काफी aggressive growth है तो हमें लगता है यह stock आपको जैसे मैंने पता है और दूसरा टिप्स है जिसमें हमें लगता है कि इसकी top line double होने वाले अगले 3 साल में और उसका profit हमें तीन गुना बढ़ते हुए दिख रहा है तो हमें लगता है कि यह share आपको 17 टाइम 1 year of 2 years forward मिल रहा है तो इसमें आप easily 50 टकी की upside की कुझाश रख सकते हैं तो यह दो stocks है विनी जी की तरफ तरफ एजिस logistics अगले 2 साल के लिए आपको यह hold करना है लॉंग टम नजरिया है अगले 2 साल के लिए अगर आप hold करते हैं तो 516 तक की levels आपको इस stock में दिखेंगे और दूसरा stock विनी जी ने सुझाया tips industries यहाँ पर भी आप नजर रखे और tips industries में आपको अगले 2 साल के लिए 612 के लिए आप खरदारी करके चल सकते हैं तो यह 2 साला stock विनी जी की तरफ से अधिती जी अब आपके radar पर कॉन से stocks हैं देखें मेरे radar पर अभी IT stocks है IT stocks ने शांदार comeback दिया है जैसे कि आप Infosys, TCS, HCL Tech, Wipro सब stock में एक अच्छा long build up data में देखने को मिला और patterns अभी इस तरीके से बता रहे कि recovery बाजार में दिख रही है तो उसके चलते मुझे लगता है HCL Tech एक अच्छा buy बन सकता है current levels पे और इसमें stop loss लगाना चाहिए 1500 का और इसमें target बनके आ रहे 1650 से लेके 1690 हम ओकी तो HCL Tech है stop loss 1500 का उपर की तरफ लक्ष है 1650 से 1690 का और आज हम देख रहे थे कमजोर बाजार में भी IT stocks चल रहे थे उसमें HCL Tech में आप नज़र रख सकते हैं यह short term trading idea है और अगर आपको long term के लिए रखना है आपका view दो से तीन साल का है तो विनी जी ने आपको दो stocks हो जायर tips industries और AGS logistics महाँ पर आप नज़र रखिए चलिए आप दोनों का ही बाबाद धन्यवाद अदेती जी विरीजी आप दोनों का ही बाबाद शुक्रिया समय देने के लिए हमाई साथ इस शो में जुडने के लिए फिलाल ने इस शो में इतना ही छोटे से ब्रेक के लिए हम यहाँ पर रुकेंगे लेकिन आप बने दिया हमाई साथ ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला जाए रहे हमस्कार झाल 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 हैं कि आने वाले दिनों में जो क्रूड की कीमते हैं उसमें और बढ़ोतरी हो सकती है और उसको देखते हुए सरकार इस वक्त सतर्क है और कोई भी फैसला लेने से पहले तमाम फैक्टर्स को ध्यान में रख रही है हलाकि इस मसले पर प्रस्ताव जरूर है कि जो कंपनियों को मुनाफ़ हो रहा है खासकर आप वरल माकेटिंग कंपनिज की बात करें तो इसका जो बेनिफिट है कंजूमर को दिये जाए यह प्रस्ताव जरूर है इस मसले पर चर्चा भी हुई है सरकार के अंदर लेकिन फैसले से पहले तमाम फैक्टर्स को ध्यान में रखा जाएगा जैसा कि आपको पता है कि वरल माकेटिंग कंपनिज ने पिछले थी क्वार्टर में काफी स्ट्रॉंग प्रॉफिट दर्च किये हैं और साथी साथ अगर आप पेट्रोल डिजल के बिकरी की बात करें तो उन्हें काफी मुनाफ़ा भी हो रहा है पेट्रोल के बिकरी पर कर वक्त खासका रेट्सी में जो हम सितिती देख रहे हैं उसकी वज़े से इस बात की संभावना जताई जा रही है कि क्रूड की कीमतों में और वोलेटिलिटी देखने को मिल सकती है पेट्रोलिय मंत्राले का भी ऐसा अनुमान है कि वोलेटिलिटी अभी भी मार्केट में है और जो रेट्सी क्राइसी से वो बिगर चैलेंज के तौर पर उभर सकता है लिहाजा सरकार कोई भी फैसला लेने से पहले तमाम फैक्टर्स को ध्यान में रखना चाहती है और कोई भी जल्दबाजी नहीं करना चाहती है लिहाजा सुतर हमें बता रहे हैं कि दो इंपॉर् लिगन से लिए लगर सकता है लिए से लिए बता चाहती है लिए से लिएर से लिए को धुछ से लिए नमस्कार कंज्यूमरिस किंग देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ प्रशांत पांटे और आज का विशे बहुत खास है क्योंकि सर्दियों की शुरुआत हो गई और खास तर पर उत्तर भारत में तो शीत लहर और सर्दी की वजह से इस वक्त लोग ठंड और ठिटुरन का सामना कर रहे हैं रोज मरा का काम काज कर पाना भी उनके लिए एक तरह की चुनौती बना हुआ है और इन सब के बीच हम देखते हैं कि आम परिवारों में धरले से रूम हीटर्स का इस्तमाल होता है कई बार ये रूम हीटर्स स्टैंडर्ड होते हैं लेकिन बहुत बड़े पैमाने पर हम देखते हैं कि इस तरह के रूम हीटर्स का इस्तमाल किया जाता है जिनका जोखिम जादा है हाला कि स्टैंडर्ड रूम हीटर इस्तमाल करने में भी अगर आप सर्दियों में अपने शरीर को गर्म रखने के लिए इस्तमाल कर रहे हैं उसके लिए भी कुछ नियम काईदे हैं और कई बार जब सीमाएं लांगी जाती हैं कई बार जब नियम काईदों को अंदेखा किया जाता है तो बड़े हादसों को हम नियोता दे देते हैं सेहत पर अत्याचार कर लेते हैं और इसलिए आज हम इस विशे पर चर्चा कर रहे हैं इस चर्चा में हम हर पहलू को समेटने की कोशिश करेंगे क्योंकि जो स्टडी है जो रिसरच है वो ये कहती है कि शरीर के तीन हिस्सों पर रूम हीटर का जादा इस्तमाल और खास तर पर नियमों की अंदेखी करके जब हम इस्तमाल करते हैं तो उसका सबसे जादा असर पड़ता है ये है हमारी आखें ये है हमारी सांसें यानि हमारे फेपड़े और इसके साथ ही इसका असर पड़ता है हमारे शरीर की हड़ियों पर तो इन तीन पहलों पर विशेश करके हम बाचीत करने वाले हैं और इसके अलावा किस तरह की सावधानी हमें रखनी चाहिए इस पर भी हम रोशनी डालेंगे और आपको ग्राफिक्स के जरिये भी इसके बारे में पूरी मालुमात पूरी जानकारी देंगे तो चलिए चर्चा की शुरुवात करते हैं और अपने साथ जोडते हैं बेहत खास महमानों को हमारे साथ दॉक्टर दिग्विजजे सिंग है आप वरिष्ट नेत्र रोग विशेशग है एनेच गुरुग्राम में दॉक्टर दिग्विजे बहुत-बहुत सवागत आपका ई यपी नाव सुदेश में दॉक्टर दता मैं आपसे करना चाहूंगा कुछ चीजें तो हमने मोटा मोटी बता दी लेकिन जरा हमें बताईए कि आखर सबसे बड़ा जो प्रहार है वो हम सांसों पर ही देखते हैं और सबसे बड़ा प्रहार रूम हीटर के इस्तमाल में उसके जादा इस्तमाल में या ए हम हीटर इस्तमाल करते हैं वो कई प्रकार के होते हैं और जो हीटर है वो एक ड्राई हीट पैदा करता है ड्राई हीट से हमारा जो हुमिडिटी है एटमस्फियर में वो क्लोज रूम का वो खतम हो जाती है धीरे धीरे और फिर जब यह ड्राई एयर हम इन्हेल करते हैं तो वो हमारे respiratory passage को जो lungs के airways हैं उनको dry कर देता है secretion dry up हो जाते हैं चाहे वो nostril के हो throat के हो या airways के हो इसकी वज़ा से आदमी को cough होना या irritative cough जिसको हम बोलते हैं technical language में वो होने का risk बढ़ जाता है sinusitis हो सकती है और headache हो सकता है आदमी को ये सब risk involved है आदमी को respiratory long standing और जो air है dry air अगर proper cleanliness ना किया जाए ventilation प्रॉपर ना हो तो जो allergens है atmosphere में close room के अंदर वो भी आदमी को allergy पैदा कर सकते हैं खासकर जो लोग COPD या bronchial asthma से जिनको उनके already disease लग आए तो उनके लिए ये already problem पैदा कर सकता है thank you बिल्कुल तो बहुत बहतर तरीके से जो जो बंद कमरा है उसमें room heater का जादा इस्तमाल और खास तोर पे ऐसे लोग जिनने सान सम्मंदी पहले से दिकते हैं उन्हें तो जादा साफधान रखना चाहिए हम इसके इस्तमाल को और बेतर तरीके से समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर सर्दियां है खुद को गर्म रखने के लिए रूम हीटर एक बहुत अच्छा विकल्प है तो इनके इस्तमाल का तरीका क्या होना चाहिए ये भी हम समझने की कोशिश करेंगे डॉक्टर मूर्ती को चर्चा में मैं शामिल करना चाहता हूँ डॉक्टर मूर्ती दो चीजे हैं एक तो लोग शायद समझ नहीं पाते हैं कि इस इस्तमाल की वज़े से हड़ियां किस तरह से प्रभावित हो रही है और दूसरा ये कि फिर व्यक्ती को अपनी हड़ियों को इन सर्दियों में बहुत से एक तरह से कह सकते हैं कि उन पर दो तरफा मार हो जाती है एक तो सर्दी से अपने शरीर को बचाना है और उसमें भी अगर हम रूम हीटर के इस्तमाल में भी अगर हमारे हड़ियों को नुकसान हो रहा है तो फिर उनके लिए बड़ा चैलेंज हो जाता है तो जरा बताएं कि आखरी ये चुनौती है किस तरह की देखिए उप tierra जो में जो होती है Just . ढुंपार ज्याए इंवार्ड होते हैं मतलब by आश्यार करेंब्स इन जाटिया दोनों होते हैं उसका। जोंपर ज्यादा Likewise StipNess हो जाती है और मूपन कम होती है जॉइंट्स का अंदर और जिसका अगर open wound है या ऑख य्या ई nenhum हुआ है उनको थंड में ज्यादा दर्द होती है लेकिन हीट जो होती है थोड़ा माइड हीट इस वेरी गूड पर रिलाक्सिंग दे मॉसल्स अच्छी तरह रिलाक्स होती है कि जो थ्रैपी में हम लोग यूज करते हैं वह हेल्प करता है लेकिन कांस्टेंटली जो रूम या गठिया है या कोई बिमारी है जिसमें सुजन हो रही है जॉइंट में तब रूम हीटर लगाने से सुजन और बढ़ जाती है पेन बढ़ जाता है क्योंकि ब्लड सप्ला इंक्रीजट हो जाती है तो इसलिए हम मना करते हैं जिसको स्वेलिंग है तो वह हीटर का सामने ना बैठ है दूसरा है कि हम गुटना बदते हैं या हीप रिप्लेस्मेंट करते हैं उसमें एक प्लास्टिक का इलिमेंट भी होता है अगर डायरेक्टली रूम हीटर का सामने अगर बैट गया दो फिट क्या तीन फिट का दूर में वह प्लास्टिक वेरी हाइली इस्तमाल मत करिए वाम रखिए लेकिन हीट नहीं करना जैसे डबनोचर ने रिकमेंट किया है कि 24 और 26 डिग्री इस दर मोस्ट कमपरटबल जोन विट हीमिडिटी और जैसे डॉक साब बुकल विजेज़ता ने बताया कि हीमिडिटी कुछ मेंटेन करना हीट का कि किस तरह से अगर आपकी इस तरह की कोई जॉइंट सर्जरी हुई है या आपको टाके लगे हुए हैं आपका किसी तरह का आपरेशन है तो हर चीज के इस्तमाल का एक प्रोटोकॉल होता है एक तरीका होता है और वो शायद कमपनिया तो आपको नहीं बताएंगी लेकिन ह हमारी कोशिश है कि हम थोड़ा इस बारे में जागरूप करें क्योंकि ये सितियां थोड़ी चिंता जनक बन जाती हैं कई बार इनसान को समझ नहीं आता जब उसको तकलीफें बढ़ती हैं कि आखिर इसका इफेक्ट किस वज़े से होता है तो जरूरत की चीज़ें इस्तम के जादा इस्तमाल से अब रूम हीटर के साथ हम दो चीज़ें देख रहे हैं एक तो हीट तो जनरेट होई रही है हम अपने शरीर को वाम रखने के लिए बहुत करीब भी बैठते हैं और वहां पे हम एक तेज लाइड भी देखते हैं जो उनके कैंडल्स होते हैं उसमें तेज रौष्णी भी होती है तो क्या ये दोहरी मार है या इसके अलावा जो डिहाइडरेशन है या बाकी पहलू है वो भी बड़ी भूमी का निभाते हैं था Patriots आप अाँपोंपर आपोर्स एक थाख नंगरनी नवी और लूजरि बहुत कॉमन हैं लोग जो क्लोज ड्रूं में रहते हैं और इटर्वां रखते हैं उनके लिए आइस में इसद बहुत ज्ली और अभान एदध में और दूसरा जो केंडल बेस्ट हीटर्स हैं रेडियंट हीटर्स हैं जहां पर ओरेंज कलर का ग्लो आता है इसके कॉईल के अंदर से उन वाले हीटर्स में डिरेक्ली लुकिंग इंटु दे लाइट अल्सों कैंड जो कॉर्स काटराक्ट और इंक्रीज दे चांस उसका मोथिया बनने का चांस बढ़ा सकते हैं पर वो भी ज़्यादा ड्राइनस करते हैं प्राबब्ली जो बेस्ट फॉर्म ऑफ हीटर है वो हमारा जो ऑईल बेस्ट हीटर्स हैं जो कन्वेक्शन हीटर्स हैं वो फिर भी कुछ हद तक सही हैं पर नमी तो वो भी कम करते हैं और आँखों में शुष्ख प्रभाव है वो किस तरह का होता है हम जरा इसको और विस्तार से समझने की आगे कोशिश करेंगे जिनको मोतिया बिंद है या जिनको आखी कोई परिशानी है जिनकी सजरी हुई है उन्हें क्या इतियात रखना है इसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे डॉक्र दता मैं आ उसे पहने हुए जो हैं वो कैए इस रूम हीटर के सामने बैठते हैं कई बार हम यह भी देखते हैं कि लोग अपना भोजन भी अपनी ब्रेकवर्स्ट हो अपना लंच हो अपना डिंटर हो वो भी हीटर के सामने ही बैटके करते हैं ज़रा इस पर रौश्णी डालें कि यह क् नुकसान पहुंचाते हैं सर्कुलेट होती रहती है एक्मेस्वेर में और वो आप इन्हेल करते रहते हैं तो यह सब भी एक एडिशनल रिस्ट वेक्टर है क्योंकि आप अपने आपको गरम करने के लिए यह सब जैसे ब्लैंकेट्स हो गया है या क्विल्ट्स हो गया है या और अपने आपको अच्छे से कवर करते हैं वूलन से तो उनके अंदर भी जो रेशे है चाहे वो एनिमल रेशा हो या सिंथेटिक रेशा हो वो भी डस्ट इंवाइब करता है और वो डस्ट जो है अगर आप प्रॉपली अपना रख रखाव नहीं रखेंगे और प्रॉपर अपना केर नहीं करेंगे तो यह सब आपको डस्ट जिसको प्रॉण करता है जॉक्टर मूर्ती मैं आपके पास आना चाहूंगा अब जरा बताईए कि जिनको पहले से दिक्कतें हैं जिनकी पहले से कुछ सरजरी हुई हुई है या जिनके जॉइंट्स में पहले से परेशानी है उनको आपकी क्या एतियात होगी और जैसे मैं आप ने कहा कि आप एक प्रॉसेस करते हैं चाहे फीजियो थेरपी में या किसी तरह की एक्सराइज में जॉइंट्स को वाम रखने के लिए अब अगर हमें घर पे थोड़ा सा इसको बचाव करना है तो क्या-क्या आप्शन मौजूद है और फास तरह पे जिनको घुटने की ज़्यादा परिशानी है या ओल्ड एज में जो लोग है उनको किस तरह से वाम रखा जा सकता है अक्चली रूम हीटर तो मैंने मना किया इसलिए कि ज़्यादा टाइम नहीं रहना थोड़ा कुछ टेंपरेजर आप 24-26 degree के अंदर मेंटेन करें तो काफी होता है मुवमे यह मैंने जैसे बताया कि वह इंप्लांट यूज करते हैं उसमें शेप चेंज हो जाते है क्यूंकि उसमें एक प्लास्टिक का भी एलिमेंट होता है यह तीन चीज़ है बाकि जिसको आर्थराइटिस है उसको वाम तो रखना ही पड़ेगा उसको वाम रखने के लिए तीन पैने उसका उपर आप उलेंट चाते हैं तो पैन सकते हैं कंपल अगर ओड़ रहे हैं तो अंदर एक चदर रखना है उसके बाद कंबल ओड़ेगा जब ऑपरेशन हुआ है यह चीज रखना है वाम रखना है बट ज्यादा गरम नहीं रखना गरम रखने से इंफेक्शन हो करने में आपको बहुत फाइदा रहेगा वाम रहेगा तो स्टिफनेस कम हो जाएगा मूव्मिन्ट 3 रहेगा इसका मतलब नहीं आप उसको होट बनाइए हीटर के सामने या गीजर के सामने या गरम पानी गीजर के डायरेक्टफी इसका आपर फ्लो होने ना दियेข ecuto बिल्कुल तो बहुत अहम सला जो है वो आपको मिलती हुई और इसका बहुत ध्यान रखना है खासतों पर हम देख रहे हैं कि भारत में हड़ी से जुड़ी जो समस्याएं हैं वो लगातार बढ़ती जा रही है विटमिन डी डिफिसिंट सी जो है वो भी लोगों में बहुत तेजी से बड़ी है और अमोमन हम देख रहे हैं कि हर दूसरे तीसरे आदमी को यस तरह की तकलीफें आ रही हैं सर्दियों में वो चैलेंज और भी बढ़ जाता है कई लाकों में लंबे समय तक धूप नहीं मिलती है लोग सर्दियों में जो है वो पानी का इस्तमाल भी कम करते हैं और इस वज़े से भी कई मोर्चों पर जो है वो उनकी चुनोतियां बढ़ जाती हैं डॉक्टर दिखविजे मैं एक स्पेसिफिक सवाल के साथ आपके पास आना चाहूंगा ना सिर्फ रूम हीटर बलकि पूरी सर्दियों को अगर देखें तो खास तोर पे जिनक का मोतिया बिंद का उपरेशन हुआ है या किसी तरह की उनकी आई सर्जरी है या आजकल हम आई ड्राइनेस की समस्या बहुत बढ़ती देखते हैं और वो सर्दियों में तो और जादा इसकी समस्या बढ़ जाती है क्या सला होगी आपकी किन बातों का विशेश रूप से ख प्रदूशन बहुत ज़्यादा रहता है एक स्मॉग रहता है और यह आईज में अलर्जी इस दोनों करता है इरिटेशन करता है जिस कारण लोगों को इस सीजन में बहुत ज़्यादा आई अलर्जी और ड्राइनस फील होता है तो एक तो आप अपना एक्सपोजर इस चीज़ भी है कि बाहर दूप में बैख के दूप सेखना सरदियों में तो सीधा आप सूरज की तरफ या आस्मान की तरफ ना देखें जहां पर कि UV लाइट जो होती है यह UV लाइट और इंफ्रा रेड लाइट यह दोनों कैटरैक्ट को बढ़ा सकती हैं बढ़ावा दे सकती हैं तो ऐसा हमें सीधा नहीं देखना क्योंकि सूरज हमें वैसे मद्दम मैसूस होता है पर जो उसकी किरणे और रेज आ रही है वो तो पूरी होती होती है तो यह हमें अवाइट करना है और आखिरकार इस सीजन में हमारा फ्लूइड इंटेक कम हो जाता है हम लोग पानी क पीते हैं आम तौर में पसीना नहीं आता प्यास फिंस लगती है तो यह बी । उसको ड्राइनेस और आइस पाज अंदर सर्किलेशन है उसको रेडियूस करता है तो यह सारा केर हमें जरूर करना है इस मौसम में सर्दियों में फास तोर पे और जहां तक आपका पूछा है कि जिनका ऑपरेशन हो रखा है उनको क्या तक्रीफ हो सकती है तो उनको भी सीधा धूप किरणों की तरफ नहीं देखना है और उनको ड्राइनेस बलकी ज्यादा मैसूस होती है आम तोर पे ऑपरेशन के बाद तो उसमें लूब्रिकंट आई ड्रॉप्स भी आप इस्तमाल कर सकते हैं इसी से मेरा एक जुड़ा सवाल है कि आज कि हम देख रहे हैं कि आई ड्रॉप्स का इस्तमाल लोग बड़े धरले से कर रहे हैं और ड्राइनेस और बाकी चीजों में कई बार ऐसा होता है कि डॉक्टर ने एक बार कोई आई ड्रॉप लिग दिया और फिर दुबारा लोग बिना आई चेकब के या डॉक्टर से परामर्श के भी उसी ड्रॉप को आगे कंटिन्यू करते हैं ऐलर्जीज के केस में भी बहुत देखा गया है कि इस तरह की जो लापरवाई ये कई बार भारी पड़ जाती है तो ऐसे लोग को क्या सला होगी आपकी जाती हिए जैसे कि कोई एंटीलर्जिक हो गया घ्रॉप में ये तो यह सब आपे हिए बिना आपको नहीं इस तामारा क्योंकि के नुक्षान होते हैं Lubrication Eye Drop, जो आँखों की नमी बनाते हैं, इसमें भी दो टाइप के हैं, कुछ Prescription Based है, जो फोड़े Strong होते हैं, अलग Compound है, और कुछ Over the Counter हैं, जो सरकार ने Over the Counter करे हैं, जिसमें आप सीधा बिना Prescription के भी ले सकते हो, अगर आपको जैदा Dryness महसूस होती है, तो आप Over the Counter Drops नमभा भी इस्तिमाल कर सकते हो, खुद भी ले सकते हो, लेकिन जो Prescription Medicine है, जो डॉक्टर ने लिखके दिया है, प्लीज उसको उतने समय के ले इस्तिमाल करो, हमने देखा है, उसके दो रुप्योंग से नुकसान जैदा हो जाता है, फाइदा के अनुसान, बिल्कुल, तो ये एहम बात आप जरूर ध्यान रखिए, खास तरह पर आईड्रॉप्स के इस्तिमाल में हमने देखा कि पिछले दिनों भी बहुत शहरों में जो एलर्जी की समस्या हुई, और उन सब में एलर्जी भी अलग अलग तरह की होती है, उन सब में लोगों ने धडलले से इस्तिमाल किय बहुत सारे परिशानिया उनको सामने आई हैं और लंबे समय तक भी जब अलर्जी बनी रहती है तो उसमें भी आपको डॉक्टर से परामर्श लेना बहुत आवर्शक होता है, कई बार बिना सोचे समझे, आप मेडिकल स्टोर पर जाते हैं और कोई भी दवा या कोई भी समस्या है, उसके हिसाब से कोई ड्रॉब दे रखी है, उसका ही इस्तमाल आप दुबारा करने लगते हैं, तो ये आपके आँखों के लिए भारी पड़ सकता है, डॉक्टर दता मैं आपके पास आना चाहूंगा, रूम हीटर और बाकी पहलों को हटा दें, सर्दियों में आपके इस्तमा इस्तमा या किस तरह की इलर्जी वाली डिजीसे हैं, कई लोगों को हम देखते हैं कि लगातार छींकें भी बहुत आती हैं, डस्त इलर्जी हैं, बहुत सारी चीज़ें, उनको आपकी क्या सला होगी या जो एक लंबे मेडिकेशन पे चल रहे हैं, उनको अ इस सीजन में ज्यादा प्रॉलम्स आती हैं, ज्यादा एकसेसरवेशन होती हैं, और उनको निमोनिया का रिस्क भी बढ़ जाता है, तो आइडिली यही रिकमेंटेड है कि उनको इन्फ्रेंजा कॉर्डी वेलंड फ्लू वेक्सिन लिया जाए, दूसरा नीमो कोकल वेक्सिन और जो कॉर्डी वेक्सिन जिसमें की स्वाइन फ्लू वेक्सिन और इन्फ्रेंजा वेक्सिन कंपोनेंट होते हैं, वो एवरी यह उसका बूस्टर डोस लिया जाए, तो यह तो रेगुलर्ली रिकमेंडेड है, जो भी ऐसे क्रॉनिकली इल पेशेंट्स हैं, ताकि उनको बारल निमोनिया और प्रिटीडियल निमोनिया से प्रिवेंशन रहे। किसी तरह की कोई जादा समस्या हो, तो डॉक्टर्स के संपर्क में आपको जरूर रहना चाहिए, खुद से घर पे मेडिकेशन करने से जरा बचें, क्योंकि इस दौरान, इस सीजन में थोड़ी भी लापरवाही भारी पढ़ सकती है, आपकी सेहत के लिए नुक्सान पहु होगी या रात में अचानक टेंपरिचर डाउन हो जाता है, वहाँ पर लोग एसी का भी इस्तमाल करते हैं, ये जरा थेरी हमें समझाएए, कि बहुत जादा जिसे हमने का कि आप हीटर का इस्तमाल कर रहे हैं, तो आपके हड़ी और जॉइंट को नुक्सान पहुंच रहा ह एसी को भी लेकर इस्तमाल के बारे में इस तरह की बहुत सारी रिसर्च सामने आई है, जो लगातार आपके हड़ीों को नुक्सान पहुंचा रहे हैं, यंग्स्टर्स में भी हम देख रहे हैं कि बहुत इस तरह की दिकतें आ रही हैं, जरा इस पर रौशनी डाली है एसी का जो है एक्स्त्रीम टेंप्रेचर सिख नहीं होता है, जैसे मैंने बोला कॉंपोर्ट जोन में रहे हैं, अगर एक्स्रीम टेंप्रेचर अचल को ज्यादर थंडा लगाते हैं या ज्यादा हीट रखते हैं तो उसमें आपको नुक्सान होती है जैसे बिजे ने बताया है कि ज़्यादा हीट से आपको ड्राइनेस होती है वो सब तो प्रोग्लम होता है जिसका डाइबेटीज है स्किन की चीज़ेस है या उसको ओपन हूंड है कॉंटाक्ट डर्मटाइटीज है या उसमें भी जादा हीट अच्छा नहीं होता है रहेंगे तो आपका वह कोलेंट से बनता है स्किन का नीचे वो नहीं बनता है बाकी एक्सरसाइज नहीं होती है मुवमेंट्स रेस्टिक्ट हो जाती है स्टिफनेस होती है जॉइंट्स पर्टिकुलर्ली रुमाटर अर्थरैटिस वगरा में कि एक तो स्टिफनेस हो जाएगा जॉइंट्स मुवमेंट्स रेस्टिक्ट हो जाएगा एक्सरसाइज नहीं करेंगे मुसल अट्रपी होगा इस रहाए कि विटमिन डी आपकर जूप से जो बनता है और नहीं बनेगा इसलिए मैं आप ज्यादा एर कंडिशन में जो भी टें नहीं बैठे रहे एंजॉइ तक वेजर ना है और शरीर को शायद कई बार आदत भी डलवानी चाहिए कुछ चीजों की सर्दियां हैं वो मौसम है सर्दी का वहाँ पर आप अपने शरीर को इतना जादा बहुत जादा प्रोटेक्ट भी करेंगे तो आपके शरीर की शमता इन एक्स्ट्रीम सिचुएशन को सैने की दिरे दिरे खत्म होती जाती है और यहीं वज़ाए कि कई बार होता है कि हमें बहुत जादा सर्दी महसूस होती है चुकि आपने डॉक्टर विटमिन डी का जिक्र किया तो बड़ा मरे मन में एक सवाल था और यह हम लगतार देख इसमें या जब उनका छुटियां होती है तब क्या लंबे समय तक धूप में बैटके इसकी भरपाई हो सकती है या सप्लिमेंट इसकी भरपाई कर सकते हैं और जरा समय भी बताईए कि कब वो धूप लेने का जो सही समय है विटमिन डी का सही जो शरीर में समय जाना है जो वाटर सुलिवल है यूरीन में बाडी में निकल जाती है एक्सेशिव होने से लेकिन यह निकलता नहीं है इसलिए ब्लाइंड ली विटमिन डी लेना अच्छा नहीं होता है डॉक्टर की सला से ही विटमिन डी लेना है आपको टेस्ट रेगुलरली कर रहे होती है लुक्टर्स विटमिन डी लेट और राइट प्रिसकाइब कर देते हैं या पेशेंट अपने आप लेता है जब भी पेशेंट मेरे पास आता है तो विटमिन डी तीन साल से ले रहा है वो गलत है दूसरा है धूप से धूप से यह नहीं कि आप दोपेर को दूप में बैठ है और कोलेस्टरॉल से विटमिन डी बनती है सर्टन रेज ऑफ लाइट हमारा प्रिजिम अगर आपने बच्पन पड़े है तो इंफ्रारेट रहे से अल्ट्रा वालेट रहे तक हमरा स्पेक्ट्रम ऑफ लाइट होती है तो लोर स्पेक्ट्रम ऑफ लाइट जो है स्किन का अंदर जाके कोलेस्टरॉल को विटमिन डी बनाने में हेल्प करता है इसलिए अर्ली मॉर्निंग संराइज जो होती है जो आपका संद बाहर नहीं आया आपको लेट से रिक्रेक्ट्रेड होके आपका उपर संद्रीज गिर रहा है या शाम का वो धूप बेटर होता है कोली कल्सिफरॉल दाटेज और उसके बाद मेचर होती है आपका लिवर में पहले उसके बाद किड्नी में मेचर होती है अगर लिवर टीजिज है तो हम लोग बॉनिटर करके विटमिन डी बिलकुल तो ये बहुत जरूरी था और इस तरह की समस्याएं जो हैं वो बढ़ती जाते ही हैं शुक्रिया करेंगे डॉक्टर दिविजय, डॉक्टर विजय दता, डॉक्टर मूर्ती आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद इस चर्चा में शामिल होने के लिए और उमीद है कि हमारे जो दर्शक इस वक्त इस शो को देखना है उन सभी ने ये जानकारिया नो लोन चाहिए तो पैसा बज़ाए झाल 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 प्रश्क इस की बड़ी वज़धे है वह है रेटसी में जो क्राइसिस किसी है ये पूरा रूट डिस्टरब्ड है उसकी वज़धे से इस बात के अनुमान लगाए जा रहे हैं कि आने वाले दिनों में जो क्रूट की कीम्ते हैं उसमें और बड़ोतरी हो वा और उसको प्रस्ताव जरूर है इस मसले पर चर्चा भी हुई है सरकार के अंदर लेकिन फैसले से पहले तमाम फैक्टर्स को ध्यान में रखा जाएगा जैसा कि आपको पता है कि वर्ल माकेटिंग कंपनीज ने पिछले त्री क्वार्टर्स में काफी स्ट्रॉंग प्रॉफिट दर्ज किये हैं और साथी साथ अगर आप पेट्रोल डिजल के बिकरी की बात करें तो उन्हें काफी मुनाफ़ा भी हो रहा है पेट्रोल के बिकरी पर करीब 9-10 रुपए प्रति लिटर का फायदा और साथी साथ अब डिजल की बात करें तो 2-3 रुपए प्रति लिटर का मुनाफ़ा कंपनियों को हो रहा है लिहाजा इस बात की उमीद है और सरकार के अंदर चर्चा भी है कि इसका benefit consumer को दिया जाए लेकिन जो global स्थिती है इस वक्त खासका rate C में जो हम स्थिती देख रहे हैं उसकी वज़े से इस बात की संभवना जताई जा रही है कि crude की कीमतों में और volatility देखने को मिल सकती है पेट्रोलिय मंत्राले का भी ऐसा अनुमान है कि volatility अभी भी market में है और जो rate C crisis है वो bigger challenge के तोर पर उभर सकता है लिहाजा सरकार कोई भी फैसला लेने से पहले तमाम factors को ध्यान में रखना चाहती है और कोई भी जल्दबाजी नहीं करना चाहती है लिहाज आप सुतर हमें बता रहे हैं कि दो important factors को ध्यान में रखा जाएगा एक rate C crisis को कैसे resolve किया जाता है और दूसरा all marketing companies का Q3 results है वो की सरीके से रहता है इन दो factors को ध्यान में रखकर आने वाले दिनों में फैसला लिया जाएगा झाले जाएगा लिएगा झाल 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 मार्किट मारती में आज हमारे साथ खास मेमान होंगे सुषान भंसाली होंगे हमारे साथ CEO of Ambit Assets Management सुषान वेलकुम प्लेजर टो हावियों दो शो काफी समय के बाद आप से बात हो रही है काफी इंट्रिस्टिंग आपका एक न्यूसलेटर भी मिला क्योंकि आप मिटकाप स्मॉल काप को काटेगोरिकली कावर भी करते हैं इसकी कुछ अब्जरेशन जो अपने व्यूवर्स को भी बताया है और फिर आपका भी व्यू समनना चाहेंगे कि राली स्मॉल काप इंडेक्स में जो है एक जो मूव एक्जूबरन्स आपको मिटकाप पर स्मॉल काप स्पेस में देखने को लिए 2023 में क्या आप 2024 में थोड़ी थम सकती है थैंक्स विंका चोटो बुलाने के लिए धन्यवाद और जिसके साब से आप बता रहे थे स्मॉल कैप्स 2023 में काफी अच्छा रेली आई थी और हमने जो अनिसिस किया उसमें टिपिकली हमने देखा है कि 3-4 साल के बाद next 2-3 साल के स्मॉल कैप्स में रिटर्न काफी फ्लेट हो जाते हैं कि अगर बेसिस पर अच्छे दिखते हैं रिटर्न्स बट फिर भी दो तिन साल इंवेस्टर्स बिना पैसा कमाएं स्मॉल कैप्स में इंवेस्टर्स रहते हैं Now, history repeat करेगे या नहीं करेगे हमें नहीं पता, but हमने एक और analysis किया इस बार, कि how are the companies doing in this rally, in this cycle, और हमने देखा कि जो small-cap companies है, उन्होंने काफी deliverage किया है इस लास्ट चार साल में, right, so FY17, FY20 देखने और उसके बाद में अगर देखें, तो जो corporate balance sheets है, small-cap companies की, काफी ज्यादा delivered ह हुई है, जो net 1.4 times leverage रहती थी, इन सब small-cap companies की, nifty small-cap index की, बात करें हम अगर, तो वो घटकर, तकरीबन 0.2,0.3 पर आ गई है, which means, यह जो सारी small-cap companies है index की, वो net cash की तरफ अग्रासर हो रही है, दूसरा हमने एक और उरजान देखा, कि जो revenue growth है, small-cap companies की, जो तकरीबन 16% रही है, लास्ट चार सालों में, FI20 से FI23 के बीच हो है, वो काफी अच्छी रही है 16% पर, बट जो capex है, उन companies में, वो सिर्फ 9% रहा है, तो एक तरफ capex कम हुआ है, और दूसरी तरफ cash balance sheet में बड़ा है, या debt कम हुई है, तो यह एक, I would say, surrounding yoga कहा जाएगा जहाँ पर next एक-दो साल में हमको काफी capex दिखता है, इस segment में, और capex should lead the growth back for the next rally as such, तो जहाँ पर तकरीबन 3-4 साल के बाद, historically small capital में पैसा नहीं बने है, निवे शुकर के लिए, हमें लगता है, इस बार ये rally थोड़ी ज़्यादा चलेगी, हम चौथे साल में है rally के, शाय सुशान्त, हम उमीद भी ये करते हैं कि rally थोड़ा लंबी चले और जिनको अच्छे से wealth create करनी पड़ी है, और करना चाहते हैं, वो जरूर करें, एक चीज़ में आपकी holdings को चेक कर रहा था, आपके पास holdings में P.I.E. Industries है, Deepak Nitrate है, यानि कि मैं top 5 holdings की बात बो तो तो उसमे जो स्टोरी चनरी है, especially the chemical sector में, वो सही सेम स्टोरी चनरी है लास साथ साल से, चाहिना प्लस वाला जो स्टोरी हुआ है, जहां पे बहुत सारे इंडिन manufacturers ने captivity भी बहुत जादा बड़ाई है, उन्होंने नए products लेके आये है, global market में supply करने के लिए, एक तो यह story है, दूसा story है import substitution की, और हर टाइप के plays है, इस sector में इंडिया में अभी, जो पहले वाला है, जिसमें export काफी बढ़ रहा है, इंडिन companies का China plus one strategy में, जहां global जो innovators है, वो काफी secular करना चाहते हैं, एक country या एक geography के बरौसा नहीं रहना चाहते हैं, उसमें इंडिया ने काफी नाम कमाया है, और यह खलता रहेगा, काफी capex हो इस sector में, तो इसलिए हम उस पर bullish है, दूसरा जो import substitution वाला है, उसमें अगर हम देखेंगे, government काफी push कर रही है, एक तो manufacturing के जिससे job creation हो, और इस दूसरा import substitution जिससे, कि जो हमारी dependency है, global markets पर, और dollar पर, वो जितने हद तक कम हो सके, इतना government का support है, तो यह दौनों का mixture, especially chemical sectors में, काफी unique है, और इसलिए हम इस sector पे काफी bullish है, Okay, all right, quite interesting view, in fact, Sushant, small cap space में, in fact, आपने जो, दो-तीन reason और जो आपकी इस report में, हम find out कर पा रहे हैं, वह यह कि promoter holding भी in small cap companies में बढ़ रही है, तो कौन से ऐसे sector specially हैं, क्योंकि कहीं सारे spaces आपने, जो highlight भी है small cap sectors में, वो oligopolistic भी हैं इस nature में, यानि उनकी पास एक dominance share रहेगा, organized market में? there are companies, जहां पे promoters अपना holdings बढ़ा रहे, in fact, आज के news papers में, एक article भी है इसके उपर, जिसमें कुछ companies पे उन्होंने identify किया, जहां पे promoters अपनी holding बढ़ा ही है, और दूसरा कि जो नए IPOs आ रहे हैं, उसमें promoter ownership जादा है, और वो small cap index में add हो रही है, from our perspective, जिस sectors पे हमें अच् luggage है, specialty chemicals में कुछ products है, या फिर table wear है, ऐसी बहुत सारी sector से जो अभी बहुत चोटे हैं, और आज से 15 साल पहले बहुत ही चोटे थे, और हमें लगता है कि आज से 10 साल बाद जब इंडिया 10 trillion dollar economic की तरफ अग्रसर हो रहा होगा in 1930s में, उसमें कुछ चोटे sector से जहां पे investors को पैसा बनाने के लिए बहुत opportunity मिलेगी, यह ऐसा हमारा मनना है. कि बजार में value ढूंडना difficult हो रहा है कि promoter खुद भी बहुत कम और बहुत चुनिंदा promoters भी अपने companies में अपना stick बढ़ा रहे हैं? बिल्कुल सही है और जैसे आप से share prices भागे हैं, normally हमने देखा है historically कि promoters अपने companies में share holding तभी बढ़ाते हैं, जब उन्हें बहुत ज्यादा value नजर आती है, जो अभी right now काफी कम sectors में और companies में हमने देखा है, last 3-6 में में, ज्यादा तर हमने देखा है कि in fact 2023 एक बड़ा साल के जब maximum block trades हुए हैं, बट उसमें अगर आप गहराई से अधियन करें, तो उसमें priority players जो हैं, उन्होंने सबसे ज़्यादा selling की है, compared to promoters, promoters I think काफी कम किया है, mostly priority players जिन्होंने जो आजकल public market में काफी active हो गये हैं, उन लोगोंने काफी block trades किये हैं, और institution investors को, mutual fund, insurance companies, या फिर even HNI इसको काफी अपना जो stake होए, वो बेचा है, सुशान्त मैं small cap जो universe है, और आपके जो small companies के portfolio हैं, उनकी earnings पर जानना चाहता हूँ, आपकी खुद की इससे में, जो portfolio is small cap, उसकी earnings growth किस तरह की नजार आती है, और versus that, वो क्या valuation blended पर पो portfolio अभी इससे मिल रहा है? So, जो earning growth है हमारे portfolios की, वो करीबन 19 से 23% का हमारा weighted average आ रहा है हमारे portfolios में, earning growth for FI 25 and FI 26, और ये small cap companies जो हमारे portfolios में at least 1.1, 1.2 times back पे मिल रही है, which means, कि अगर earning growth 20% है, तो वो 22 से 23 time P ratio पे हमें, आज के prices पे ये हमारा ratio देखेंगा। Okay, सुशान तादवाइस, overall Q3 के numbers से क्या expectation हुझे, domestic cycle से जुड़े वे sectors हैं, वो अच्छा कर सकते हैं, banks and finance में, आपने HDFC bank के भी आज numbers हमने देखे ही, कैसी expectation होनी चे Q3 से, कौन से sectors हैं, जो positively surprise कर सकते हैं और negatively surprise कर सकते हैं? So, last two quarters से जो हम trend देख रहे हैं, उसमें sales growth धिमेदी में कम हो रही है, but profit growth काफी अच्छे आ रही है, because of margin expansion, 2023 में, जो first half में commodity prices बड़े थे, वो second half में काफी distillate हुए है, इस वाज़े से margin expansion काफी आ रहा है, across the sectors, और उसमें profitability, तक्रीबन जो Q2 के levels हैं, उसी की हमको लग रही है, but sales growth काफी sectors में हमने downtrend देखा है, और इसी को हम watch करेंगे, in territory results, कि कौन सी companies है, जो अभी भी sales growth momentum continue कर पा रही है, अभी तक तो सिर्फ कुछ चुनिंदा IT और banks के results आये, जहाँ पे हमें at least IT में जो results आये हैं, उसमें investors I think काफी downtrend देख रहे थे, उतने बुरे results नहीं आये, तो काफी from investor confidence perspective, काफी ठीक results आये हैं, और इसी विएसा हमने देखा हैं कि IT sector में काफी खरीदारी भी हुई investors की, going forward in Q3, जो राश्टर दक sector से जहाँ पे results आयेंगे, हम keenly watch करेंगे manufacturing में, domestic side में consumption related, दिवाली इस बार Q2 में थी, जिसमें पिछले साल Q2 में थी दिवाली, तो वो एक काफी फरक पड़ता है कि दिवाली पे sales कैसी रहीं in sectors में, हम keenly watch करेंगे, हमारे channel check suggest कर रहे हैं कि दिवाली की जो sales थी, वो इतनी बढ़या नहीं थी प्रिशले साल के मुकाबले, तो थोड़ा हमें reflection दिखेगा उसका, but because of change in quarter, it will be very difficult, I think the way हम उसको analyze करेंगे, कि Q2 और Q3 को मिला कर हम हमारे company's के results को देखेंगे, because of the shift in festival. Sushant, आपने ये बात कही कि पिछले दो quarters में हमने देखा कि revenue growth उत्ती तेज नहीं रही, in fact, कुछ company's में देखी और कहीं तो flat growth भी थी, अगर हम आगे जाते हुए, देखते हैं कि जो China-US का slowdown है, global slowdown का थोड़ा असार हमारे economy भी होता है, हमने पिछले quarter 7.6% किया, अगर वो 166 तक आजाता है या 7 के करीब आता है, तो कहीं न कहीं revenue growth का issue आ सकता है corporate India के लिए, आपको ये risk लगता है बड़ा? कि जो दो quarter से हमको दिख रहा है तो अगर revenue growth की चली गई, तो जो margin expansion profit अभी भी दिख रहा है, वो एक या दो quarter में काफी नीचे आ जाएगा, और यही सबसे बड़ी risk लग रही है हमको, जिस पर हम keenly watch कर रहे हैं और differentiate करें कि कौन सी company अभी भी sales momentum बढ़ा पा रही है, तो हम लोग उसी में invested रहें, क्योंकि normally sales growth ही profit growth में follow करेगी. All right, सुशांत, बहुत बहुत शुक्रिया आप समय देने के लिए, और यह सारे insights हमाने साथ share करने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया आपका. Power reforms और power को लेकर कहीं सारी खबरे भी आती हैं, 18-9 स्वदेश से exclusive बाचीत की केंद्रिय उर्जया मंत्री आर्केस सिंग ने एक खास जलक आपको दिखाते हैं, power demand को लेकर, supply को लेकर, और यह भी बात की जा रहे हैं कि यह देश में बिजली की आगे कमी ने होगी, यह सारी important बाते हैं, power exchange की coupling के लेकर क्या provision हो सकते हैं, इन सब पर आएए, खास conversation सुनाते हैं आपको. हमारे साथ Union Power Minister R.K. Singh है, सब इती नाव सोदेश को समय देने के लिए आपका शुक्रिया, power sector के achievements लिए हम बात करते हैं, तो पिछले नौ साल में कई बड़े reforms हुए हैं और एक complete transformation हम देख रहे हैं, तकि मेरा सवाल यह है कि जिस तरीके से economic activities बढ़ रही है, उस लिहाज से जो power की demand है, जो reforms measures लिए गए हैं, आपको लगता है, यह sufficient है और अब हम, आपने देखे, आपने सही कहा कि हम लोगों ने एक transformation ला दिया है, उरजा की छेतर में, बिजली की छेतर में, बिल्कुल आमूल पड़ी, you know, transformation हम लोगों ने ला दिया है, पहले हम लोग की यहाँ, जो हम लोग का जो power sector था, उसके क्या खासियत थी, shortage, अब यह बताइए, कि एक समय था 2012 होगर में, जहां पर की shortage होती थी 10%, बल्कि जबकि हम लोग की सरकार आई, 2014 में, उस समय shortage था करीब सारे 4%, सारे 4% बहुत होता है, हम लोगों ने इस वो समाप्त कर दिया, हम लोगों ने कुल भी ला करके, तको लगता है कि इस नौ वर्सों में करीब करीब एक लाख असी हजार मेगवाट, हमने उत्पादन शम्ता बढ़ाई है, जिसमें से करीब नबे हजार मेगवाट तो हमारा थर्मल है, करीब 107,000 मेगवाट हमारा जो हमने उत्पादन शम्ता जोड़ा है करिम 977,000 मेगवाट हमने उत्पादन शम्ता 213,000 मेगवाट है और ये 2014 में उत्पादज शम्ता थी करीम एक लाग 30,000 मेगवड इतना हमने उत्पादज शम्ता जोड़ा है कि अब हम बिजली दिर्यात कर सकते हैं उत्रा ही नहीं उत्पादज शम्ता जोड़ना एक बात है जो कि हमने किया अकर ही रहे इसके अलावे आप जो कह रहे हैं कि एक चीज़ बैं बता दू ये जो गरोथ रेट आया है बिना पावर का सबाब हो इन रही कियोंकि बिजली के बिना कोई फैक्री कि नहीं लग सकती jest बीजिनी के बीना कोई एकनॉमिक एक्टिमिटाइबिटी होसकते लिफisiónफ नहीं चलता है रो ऊसनी नहीं होती है एर-क opportunities कुछ नहीं चलता है and then later नहीं चलता तो हम लोगों ने बीजिनी कि आप उर्तिकी यतना हमने उत्पादर मीगान के लिए हमने करीब करीब दो लाख सर्केट किलुमिटर एक लाख दन्वे तेरानवे हजार सर्केट किलुमिटर हमने ट्रांस्मिशन नहीं जो रहा है पहले 2014 में हम लोगी सरकार आई थी तो देश के एक कोने से से दूसरे पूने तक सिर्फ 36000 मेगावाट आप मिजली सताчивं कर सकते था आज आप एक पूने से स दूसरे कोने तक flowing एक लाख 16000 मेगावाट सफंद कर सकते हैं क्यों क्यों हमने ये उतपादन ये क्या नाव है transmission system को बढ़ाया है यतना तो पूरे देश को एक grid से हमने जो रहा है यह without electricity electricity is the business जो है वो आंगूल यह क्या नाव है infrastructure है अगले कुछ महीने में हम लोकसवा चुनाओं में जाएंगे देश में चुनाओं हो रहे होंगे उसके बावजूद भी मैं एक question पुछता हूँ कि साल दो हजार चौबिस में हम किस तरह के नए reforms के उमीद कर सकते हैं power sector में power sector को तो जैसे कि हमने खान हम लों बदल दिया है पहले तो एक तो deficit था आज हम उसको surplus हो गए हम export करते हैं पूरे देश को ए ग्रेड में जोड दिया जो हमारी बित्रन वैबस्ता थी उसमें हमने परिवरतन ला दिया हम करीब करीब तीन हजार नए नए सबस्टेशन बनाए करीब 4000 सबस्टेशन का हमने उतक्रमन किया सारे आठ लाग सर्किट किलुएटर में एक्सी लाइन ल्टी लाइन जोड़े करीब करीब साथ सारे साथ लाग ड्या लगा यह सब हमने किया अब इस सब का कारण इस सब के कारण क्या हुआ है कि उत्पादन शब्ता बरहाने ट्रांस्मिशन बरहाने डिस्ट्विशन को मजबूत करने के फ़ल स्वरूप ग्रामी छेत्र में बिजली कुपलवता थी सारे 12 घंटे सब्सक्राइब ग्रामी छेत्र में बिजली कुपलवता है 22 घंटे शहरी छेत्र में बिजली कुपलवता हो गई है सारे 23 घंट तेस दसमनलब 8 घंट आई जो की होती थी करीब करीब ऑसातन यह उनेश बीस घंटा थी हम लोग के सरकार आने के पले 18-19 घंटा यह थी आप ज जनरेटर के धुआ से आंक से पानी आया था आपको आज जनरेटर देखने को नहीं मिलेगा हम लोगों ने वेवस्ता हमारी चर्वरा गई यहां घाटा था यह एटी एज सी लॉस को कहते हैं बिजलीवता उस 27 दस्वला 5 प्रतिसात था 2014 उसको घटा करके हम 15 प्रतिसात पर भुकतान ही करवाया अब जो बकाया है वो पचास जार करोड़ तक आ गई है क्या इन रिफॉर्म्स के बलपे हैं हम अगर उमीद करें तो अगर मोधी सरकार सत्ता में फिर से वापिस लोटती है तो उसमें पावर सेक्टर के योगदान किस तरह कराएगा बिल्कुल बहुत बेजर कंट्लिवुशन एक तो हमने करीम करीम दो करोर दम्मे लाग घरों को बिजली से जो रहा बिजली की आपूरती अब बिजली एक ऐसी चीज हो गई है कि पूरे देश का एक नक्सा आपको देखना चाहिए था कि 2000 हमने हर घर को हर गाउं और हर घर को जोड़ दिया हम लगता है कि 2021 मесяं तक जोड़ दिया है उसके पहले का भारत का फटो देखते रात में और उसके बाद फिर आप भारत का फुटो देखते रात में अधा बिलकुल अलग है भारत नहीं एक चमप गया और यह यह जंता का मन में गया है मार्केट कपलिंग का प्रस्ताव है उस पर क्या अपडेट है यह कंसल्टेशन पूरा हो गया अब निर्दे लोग लेगे तो निर्दे हो जागा मैप माई इंडिया का मैनेश्मेंट है जो हमारे साथ आजुड़ रहा है मैप माई इंडिया एक ऐसी इंजिनियरिंग कंपनी है जो मैप डेटा टेलिमाटिक सर्विस आसो और जी आए से याई तक्नीकों पर काम करती है कंपनी की स्थापना के अगर हम बात करें 1995 में हुई थ है कि देश में डिजिटल क्रांती लाने में कंपनी का बड़ा योगदान है और मैप माई इंडिया ने अपने तीसर तिमाही के नतीजे भी जारी किये हैं और कॉपिट कनेक्शन में चलिए रूबरू होते हैं हमारे आज के मैमान से मैप माई इंडिया के सी और एडी रोहि की गई है कंजूमर टैक और डिजिटल ट्रांस्वर्मेशन को लेकर यह बताए अब आगे इस ग्रोथ को अग्रसर रखने के पीछे किस तरह की डिमांड ड्राइव आपको भरती वे दिखाई दे रही है मिल्कुल धन्यवाद कविता जी मुझे अपने शोव पर बुलाने के लिए रिजल्ट्स अच्छे रहे कि उत्री में जो हमारा ओपन ओडर पुक स्ट्रॉंग है उसको अच्छे से हमने एक्जेक्यूट किया तो रिजल्ट्स सामने आए दोनों एए अन्म साइड में ऑट् पीएस बेस डिजिटाइजेशन वो भी अच्छे से हो रहा है या कंज्यूमर टेक कंपनी जैसे लाज एकॉमर्स हो चाहे डी टू सी ब्रैंड्स या इंटर्प्राइज जैसे फिंटेक पेमेंट्स लॉजिस्टिक्स इवन गवर्मेंट जो अपने डिजिटिल ट्रांस्फ के साथ तो इसलिए क्यू 3 भी अच्छा गया और हम जो क्यू 4 में भी एक्साइटेड है और जो लॉंग टर्म हमारे एक्साइट्मेंट है चार से पांच साल में बताया कि हम हजार क्रोर के माइलस्टोन को क्रॉस करेंगे उस डिरेक्शन में हम लोग काम कर रहे हैं चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल मुझे आपसे पूछना है कि जिस तरह से ओवरॉल मार्जिन बैठता हुआ दिखाई दे रहा है यहां पर थोड़ा सा चालिस परसंट के नीचे जाता हुआ लेकिन इसके पीछे भी वजह है मार्किटिंग कॉस्ट जो की बढ़ हमारा जो Q3 का EBITDA मार्जन था वो 42 परसंट था और जो 9-month year-to-date मार्जन है वो 43 परसंट पर है तो काफी स्ट्रॉंग है हमने प्लान किया था हम लोगोंने कि 40 परसंट से जाधा रखेंगे और उस तरह से ग्रोथ को और प्रॉटिबिल्टी को बैलन्स करेंगे तो एक साइ ग्रोथ हमारा Q3 में 36-38 परसंट हुआ है रेविन्यू में और EBITDA ओवरॉल 40 परसंट से 42-43 परसंट पर है तो हम काफी उससे खुश है हम भी चाहते हैं कि और ब्रैंड अवेर्नेस हो कंपनी के बारे में उससे और B2B बिजनेस को फाइदा होगा साथ ही साथ जो B2C का हमारा बिजनेस बहुत अच्छे से शुरू हो गया है लास्ट 6-9 मैने में बहुत सारे लोग, मिलियन्स अफ लोग मैं कहूंगा जो कि मैफल्स आप से जुड़े हैं और कहरें कि ये तो गूगल मैप से भी जादा बेटर है और भारतिय स्वदेशी प्राड़क्ट है तो उसके भी आप डाउनलोड के लिए उसके भी brand awareness के लिए हम अपना marketing efforts भी कर रहे हो जैसे हमारे products जो internet connected है और use होंगे तो communication cloud के भी cost बढ़ेंगे हाला कि हमारे पास engineering strength है जो कि हम उसको काफी optimize भी कर सकते है तो ये सब जो cost होगा वो हमारे control में है calibrated cost है जैसे हम अपना growth और profitability का plan बनाते है उससे साबसे हम इन एरियाज में invest करते हैं अपने business के लिए रोखर रुर्मा बहुत बहुत धन्यवाद आपने समय निकाला इतने विस्तार से हमसे बातचीत की कंपनी की आने वाली तिम्हाईयों में क्या योजना है तुमाम details हमारे साथ साचा की धन्यवाद कर दो हम से अपने वाली तुमा इन एक वाली तुमारी ओर्मारी तुमारी बगले फिस्तार दोर्मारी शार्डश थार्स से बातचीत की वाली तुमाली की अन्यवाद झाल झाल